Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे और मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूँ। सो दोस्तों चलिए आज दिन की शुरुआत एक पॉजिटिव एनर्जी से करते हैं। लंबी सांस लो, यस लंबी सांस लो और कहो, पूरे दिल से कहो, हर वर्ड में पूरी पावर, आपकी ताकत होनी चाहिए। अब पूरे दिल से कहो, जो भी हुआ अच्छा हुआ और जो भी होगा बहुत अच्छा होगा। आए हम कुछ इस ज़िंदगी में अच्छा करना है। तो इस बार idt में 80 पार, उसके नीचे आपको बिल्कुल भी सोचना नहीं है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे <clears throat> जहाँ तक देखा जाए आज हमारा जीएसटी का फर्स्ट सेशन है। आ, कुछ बातें आपको बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले तो आपको ये बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आ, यस अगर किसी ने ऑलरेडी कस्टम देख लिया होगा तो वो जीएसटी से अब शुरुआत कर ही रहा है, या फिर मैं ये भी कहना चाहूँगा कि आप जीएसटी से शुरुआत कर सकते हो और कस्टम्स बाद में भी कर सकते हो। जीएसटी का और कस्टम्स का कोई लेना देना नहीं है, दोनों भी अलग-अलग एक्ट है और दोनों Indirect Taxes में आते हैं, इसलिए जहाँ तक देखा जाए या हम एक सब्जेक्ट में पढ़ रहे हैं, लेकिन यस आप जीएसटी से भी स्टार्ट कर सकते हो और उसके बाद में कस्टम्स कर सकते हो। जैसे मैंने इंट्रोडक्शन टॉपिक में आपको कहा था कि जीएसटी जो है यहाँ पे 80 मार्क्स का है यहाँ सीए के सिलेबस में, और 15 मार्क्स का कस्टम्स है और 5 मार्क्स का फॉरेन ट्रेड पॉलिसी है। लेकिन आप सीएमए या सीएस कर रहे हो तो लगभग इतना ही ओके वेटेज आपको दिया गया है। जहाँ तक देखा जाए तो अगर आप देखोगे तो कस्टम्स हो सकता है 5 मार्क्स का एक्स्ट्रा वेटेज आपको हो। जो बच्चे सीएमए या सीएस कर रहे हैं उनके लिए सिलेबस वेटेज जो है ओके ये मैं सेपरेटली आपको एक आपके इंट्रोडक्शन वीडियो में बता दूंगा। चलिए अब बात कर रहे हैं यहाँ पे <clears throat> यस बेटा, सो यहाँ पे आ, कुछ टेक्निकल रीज़न की वजह से इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो गया था, तो वापस आ, हम स्टार्ट कर रहे हैं, लेक्चर रुक गया था। तो चलिए बेटा यहाँ पे मैं फिर से बता दूँ, जीएसटी आपको 80 मार्क्स का है और जीएसटी जो है आपने इंटर लेवल पे पढ़ा है, इसलिए इसको समझना भी आसान है। तो चलिए हम अब हमारे डिस्कशन की शुरुआत करेंगे और सेशन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। <clears throat> हाँ, अब बात करते हैं नोट्स से रिलेटेड। अगर आप यहाँ पे आपको नोट्स पहुँच गई होगी तो अच्छी बात है, नहीं तो मैंने लॉगिन में आपको जो है रेगुलर नोट्स का पीडीएफ भी दिया हुआ है। तो दोस्तों हम जो है पूरे डिस्कशन में यहाँ पे चार नोट्स यूज़ करेंगे at a time at a time आपको बेयर एक्ट बेयर एक्ट की कॉपी दी है पीडीएफ कॉपी दी है। बेयर एक्ट कैसे होता है ये रीड करना मैं आपको सिखाऊँगा। ओके तो बेयर एक्ट कैसे होता है ये रीड करना मैं आपको सिखाऊँगा। उसके पहले प्रोविजन बेयर एक्ट से पढ़ेंगे यहाँ पे, उसके बाद में इस बेयर एक्ट को बहुत सिंप्लीफाई वे में अपने रेगुलर नोट्स में लिया है मैंने। तो रेगुलर नोट्स में आपको मेनली तो रेगुलर नोट्स जो हमारा स्टडी मैट होगा रेगुलर नोट्स ही पढ़ना है, और ये रेगुलर नोट्स जो है इसमें सिंप्लीफाइड वे में मैंने करके दिया हुआ है, तो उस पर यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे। फिर आपको चार्ट्स ड्रॉ करना है, तो ये जो चार्ट्स आप ड्रॉ करोगे आपकी एक नोटबुक होगी और वो चार्ट्स आपको ड्रॉ करना है कंपलसरीली। कंपलसरीली वर्ड्स को ध्यान से सुनना, नो डाउट्स ये चार्ट्स जो है चार्ट्स के हैंड रिटन कॉपीज आपको आपके लॉगिन में मिल जाएंगे, लेकिन मैं स्ट्रांगली आपको कहना चाहूँगा कि hand written copies hand written ही होते हैं, जब तक आप खुद नहीं ड्रॉ करोगे सब्जेक्ट पे ग्रिप नहीं आएगी, इसलिए चार्ट आपको खुद ड्रॉ करना है। डिस्कशन हमारा चार्ट के बेस पर यहाँ हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारा क्वेश्चन है, ओके क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन जो है ओके यहाँ पे जैसे ही हमारे टॉपिक हो गए तो लेक्चर के एंड में क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि हम जब यहाँ पे रेगुलर डिस्कशन कर रहे हैं तो तब ऐसा लगे ओके कि यार थेरी थेरी चल रही है, लेकिन आपको मज़ा आएगा जब मैं जब क्वेश्चन आपके साथ सॉल्व करूँगा और कॉन्सेप्ट की मैपिंग करके दूंगा। इसलिए यहाँ पे मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि इमीडिएट जजमेंटल मत हो जाना। ओके, इमीडिएट जजमेंटल मत हो जाना कि यार थेरी हो रही है, थोड़ा बोर हो रहा है, ओके नहीं, जैसे जैसे कंसेप्ट की डेप्थ में जाएंगे हम क्वेश्चनर सॉल्व करेंगे और सारे examination questions, RTP questions okay 2017 से मैं यहाँ कवर करूँगा। साथ में ओके हमारा जो स्टडी मैट है इंस्टीट्यूट का, उसके भी सारे क्वेश्चंस मैं कवर करूंगा, न्यू स्टडी मैट के सारे क्वेश्चंस मैं कवर करूंगा। So don't worry for that. Okay, हम बहुत अच्छे से उसको यहाँ पे कवर करेंगे, सो that कि जब मैं रेगुलर कॉन्सेप्ट आपको पढ़ा रहा हूँ तो रेगुलर कॉन्सेप्ट पढ़ाते वक्त दोस्तों यहाँ पे आपको ये बता दूं कि मैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स देके आपको क्लियर कर दूंगा। एग्जाम्पल्स तो डेफिनेटली हर कॉन्सेप्ट के पीछे रहेगी, स्टोरी लाइन हर कॉन्सेप्ट के पीछे रहेगी। जो आप यहाँ पे एग्जाम में प्रॉब्लम फेस करते हो या प्रैक्टिकल लाइफ में भी जो फेस कर, कर, करते हो या करने वाले हो, उसका भी डिस्कशन हमारा बिल्कुल रहेगा। लेकिन ओके पर्टिकुलरली एग्जाम में किस स्ट्रक्चर में क्वेश्चन पूछते हैं जिस पर हमारी क्वेश्चनर में अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी, तो क्वेश्चनर भी आपके साथ और फिजिकल कॉपी आपको दी जाएगी। नेक्स्ट आपको ये बता दूं कि अभी जो है जैसा आज हमारा पहला सेशन है, तो ये पहले सेशन में जो है क्वेश्चनर आपको जो है यहाँ पे पीडीएफ कॉपी दी जाएगी जब तक फिजिकल कॉपी नहीं आती है।
आप सभी को पता है कि यहाँ न्यू स्कीम है और न्यू स्कीम के तहत मेरी भी नोट्स का कंप्लीट रिवीजन चालू है। बहुत अच्छे से मैं उसको डिज़ाइन कर रहा हूँ, आपको कोऑपरेट करना पड़ेगा। और मैं आपको एक अच्छी बात बता दूं कि नेक्स्ट ईयर में ओके इलेक्शन आ रहा है, तो इलेक्शन आ रहा है तो ओके डरना मत, एग्जाम थोड़ी पोस्टपोन हो सकती है, तो हमारे भी सेशन ओके नॉर्मल वे में अच्छे से चलेंगे। और ओके पैनिक मत हो जाना कि अरे नोट्स नहीं आई, ये नहीं आया, सेशन जो है ओके यहाँ पे हमारे जो है नोट्स के साथ फिजिकल नोट्स नहीं है तो मैच नहीं हो रहे। देखो भाई न्यू स्कीम है तो आपको मुझे कोऑपरेट करना पड़ेगा। इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि यहाँ पे जो है क्वेश्चन अभी पीडीएफ निकाल लो, दो दो चैप्टर्स के निकाल लो, तब तक आपको फिजिकल नोट्स आ जाएगी। चलिए दोस्तों, तो अब स्टार्ट करते हैं हमारा discussion. Are you ready? Yes और नो? अगर रेडी हो तो यस कहो बेटा, चलो फटाफट। चलिए पहले चैप्टर पे आते हैं यहाँ पे, और पहला चैप्टर है basic concept of indirect taxes and constitutional levy of GST. Okay, तो यस, इस चैप्टर में थोड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हम देखेंगे। नो डाउट फाइनल लेवल पे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन पे कुछ ही ऐसे कॉन्सेप्ट है जो इंपॉर्टेंट है, बाकी तो इंटर लेवल पे आपका हो जाता है। लेकिन यस, आज जीएसटी की शुरुआत है, कुछ कॉन्सेप्ट जिन्होंने कस्टम्स कंप्लीट कर लिया होगा तो शायद रिवीजन हो सकता है, पाँच दस मिनट का रिवीजन कर लेना। आपने ऑलरेडी लिखा हुआ होगा तो भी फिर से लिख लेना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ जीएसटी से ज्वाइन होने वाला है और जीएसटी से ओके ये बेसिक कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है क्योंकि आज पहला सेशन है जीएसटी का। तो चलिए दोस्तों ओके इस कॉन्सेप्ट की शुरुआत करते हैं। यहाँ पे आ जाते हैं। नाउ टेबल ऑफ कंटेंट, इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस चैप्टर में ओके जीएसटी का इंट्रोडक्शन, कौन कौन से टैक्सेस जीएसटी में सबसे हुआ है जो आपने इंटर लेवल पे बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है। Okay, principles of GST, framework of GST introduce in India, जैसे ड्यूअल मॉडल में जीएसटी आया, GST a tax on goods और services, constitutional amendments in GST, manner of utilisation of GST, और फिर एक section okay charge of GST levy and collection of GST हम आगे उसके साथ साथ पढ़ेंगे। ओके चलिए अब थोड़ा यहाँ पे डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। आ, शुरुआत हम बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट से करेंगे। Okay, what do you mean by tax? भाई साहब बोलो, टैक्स यानी क्या? ओके, तो अगर आप देखोगे तो tax, tax this word derived from taxo, ये लैटिन वर्ड है और लैटिन वर्ड टैक्सो से टैक्स डिराइव हुआ है। ठीक है, ये एक मैंडेटरी फाइनेंशियल बर्डन है, impose, impose by legal entity, और ये गवर्नमेंट जो टैक्स इंपोज कर रहा है, आप सभी को पता है गवर्नमेंट को पैसा चाहिए, किसके लिए चाहिए? Infrastructure, education, health, military, defence या कोई भी पब्लिक एक्सपेंडिचर करना हो तो गवर्नमेंट को पैसा चाहिए और गवर्नमेंट उसके लिए टैक्सेस लगा रही है। ओके, तो what type of taxes levied in India? तो इंडिया में मोस्टली दो टाइप के taxes, direct and indirect taxes. Underline करते जाओ मेरे साथ, इंडिया में दो टाइप के टैक्सेस लेवी होते हैं और पहला डायरेक्ट होता है और दूसरा इनडायरेक्ट होता है। चलिए नाउ नेक्स्ट अगर हम बात करें तो yes, difference between direct and indirect taxes. भाई साहब ओके, आपको ये डिफरेंस तो पता ही होगा, बताइए डिफरेंसेस क्या है डायरेक्ट और Indirect Taxes में। ओके, कुछ uh, मेरे साथ इंटरेक्ट कीजिएगा। What are the differences between direct and indirect taxes, कोई बता पाएगा? चलिए uh, पहले रीड कर लेता हूँ और फिर ये कंसेप्ट को थोड़ा एलेबरेट करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। डायरेक्ट टैक्स अगर हम बात करें, it is levied on income earn activity conducted, underline the word income earn activity. तो दूसरा जो है Indirect Taxes जो है ऑन प्रोडक्ट और सर्विसेज। ओके, प्रोडक्ट और सर्विसेज, ये बहुत ही बेसिक डिस्कशन है। फाइनल लेवल पे इंस्टीट्यूट आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करेगी कि एग्जाम में इस पे क्वेश्चन है, लेकिन हमारा आज पहला सेशन है इसलिए हम इस पर डिस्कशन कर रहे हैं। तो अगर हम बात करें तो direct tax income earning activity पे लगता है और Indirect Tax प्रोडक्ट और सर्विसेज पे लगता है। Direct tax is payable by okay person directly, indirect tax is payable by person but transferable to another person and entire burden is on ultimate consumer. Okay, पूरा बर्डन अल्टीमेट कंज्यूमर पे आएगा। डन। उसके बाद में अगर हम बात करें तो नेक्स्ट, यस, यहाँ पे it is paid after the income reaches in the hands of tax payer. तो यहाँ पे गुड्स और सर्विसेज पे जहाँ पे टैक्स आता है, it is a tax collection is somewhat difficult, तो यहाँ पे रिलेटिवली इजियर। और Indirect Tax क्या होता है? ओके, बिफोर बिफोर uh, यहाँ पे रिसिप्ट ऑफ गुड्स और सर्विसेज पे ये टैक्स आपको पे करना पड़ता है। और एग्जांपल ऑफ जहाँ पे डायरेक्ट और Indirect Taxes, आप अगर ऐड करना चाहते हो तो एक डिफरेंस और ऐड कर सकते हो। Direct tax progressive in nature and indirect tax regressive in nature. चलिए एक स्टोरी लाइन में बात करते हैं तो आपको जीएसटी थोड़ा इंटरेस्टिंग होते जाएगा, Indirect Tax के रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। वैसे तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है और ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपके जो है इंटर लेवल पे अच्छे ढंग से हो गए होंगे, लेकिन एक बार वो बेसिक कॉन्सेप्ट से मैं कनेक्ट होना चाहता हूँ और डिस्कशन को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। भाई साहब, जैसे ये तो सभी को मालूम है कि Indirect Tax ये जो है payable by one person and transferable to another person, ये आपको सभी को पता है। जैसे हम अगर इनकम टैक्स की बात करें, ऑब्वियसली आपने इनकम टैक्स पढ़ा है। Income tax okay payable by person concern, मतलब जिसने अर्न किया वो टैक्स पे करेगा। लेट्स टेक एग्जांपल, जैसे आज मेरी बैच चालू हुई और आज अगर मेरी बैच चालू हुई and I earn the income okay and that is assume five lakhs, तो फाइव लैक्स पे गवर्नमेंट को मैं डायरेक्ट टैक्स पे करूंगा, ओके, और ये मैं ट्रांसफर नहीं कर सकता। जो भी मेरा टैक्स आता होगा टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट, इसका टैक्स मैं डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करूंगा और ये बर्डन ट्रांसफरेबल नहीं है। चलिए, ये आपको पता है, ओके, इसमें कुछ नया नहीं है, इसलिए हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि सर पढ़ा हुआ है, पता है, आगे बढ़ो। हाँ, पर मेरा एक स्पेसिफिक क्वेश्चन आपसे है और ये क्वेश्चन फिर से मैं पुट कर रहा हूँ क्योंकि इंटर लेवल पे आपके फैकल्टी ने पुट तो किया ही होगा और आपको क्लैरिफाई किया ही होगा, लेकिन नहीं भी क्लियर क्लैरिफाई किया हो तो मैं क्वेश्चन आपसे पूछना चाहता हूँ, थोड़ा आपकी थिंकिंग प्रोसेस को खुरदना चाहता हूँ कि आप ओके सोचते क्या हो। एक स्टोरी लाइन आपको बताता हूँ। समझ लो ये बंदे का बिजनेस है, ओके, ये बंदे का हम लेके चलते बिजनेस है, ओके, और बिजनेस में इसका टर्नओवर जो हुआ है, ओके, तो ये बंदे का जो टर्नओवर हुआ है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में अगर हम देखें तो ये जो है बिजनेस है, बिजनेस कैरी कर रहा है, और ये जो है यहाँ पे सेल कर रहा है। किसको सेल कर रहा है भाई? ये सेल कर रहा है कस्टमर को। वैल्यू है, ओके, एग्जांपल लेते हैं ट्वेंटी लैक्स। अब वैल्यू जो ट्वेंटी लैक्स है यहाँ पे, ओके, ट्वेंटी लैक्स कस्टमर को उसने सेल किया, ट्वेंटी लैक्स पे यहाँ पे जीएसटी लगा। ओके, सुन रहे ध्यान से, Indirect Tax, और Indirect Tax कौन सा? जीएसटी। तो ट्वेंटी लैक्स पे जीएसटी लगा और जीएसटी एट द रेट एटीन परसेंट ले लेते हैं। तो जीएसटी एट द रेट एटीन परसेंट यानी ट्वेंटी लैक्स, ओके, यानी थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड, थ्री पॉइंट सिक्स लैक्स हम जीएसटी ले लेते हैं, ठीक है। तो थ्री पॉइंट सिक्स लैक्स अगर हम जीएसटी लेंगे तो कॉन्सेप्ट क्या है बेटा, आपने जीएसटी लगाया और ये जीएसटी गवर्नमेंट को यहाँ पे पे करना है, Indirect Tax है। ओके, तो जीएसटी हमने पे कर दिया, ओके, और जीएसटी थ्री पॉइंट सिक्स लैक्स हमने पे कर दिया। ऑब्वियसली आप जीएसटी में रजिस्ट्रेशन ले चुके हो, आपका जीएसटी पोर्टल पे अकाउंट बन चुका है और आप जो है जीएसटी आर वन थ्री बी फाइल कर रहे हो। ये तो कॉन्सेप्ट्स आपने ऑफिस में किए होंगे और आप जीएसटी आर वन ओके थ्री बी वगैरह फाइल कर रहे हो। चलिए थ्री पॉइंट सिक्स लैक्स आप गवर्नमेंट को दे रहे हो। क्वेश्चन यहाँ पे भी नहीं, ये सारी चीजें आपको पता है। मैं कहाँ खरीदना चाहता हूँ आपको, और वो ये कॉन्सेप्ट को देखिएगा, वो ये कि आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बन रहा है। अब ये जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आपका बन रहा है जिसमें आपने सेल्स बताना है, ओके, सेल्स बताना है। अब इवेंट्स क्या हुए? इवेंट्स यहाँ पे हुए कि आपने गवर्नमेंट को जीएसटी दिया और वो जीएसटी का बर्डन पास ऑन हुआ। किसको पास ऑन हुआ? कस्टमर को। ओके, Indirect Tax है, बर्डन इज ट्रांसफरेबल, इसमें कोई नई बात नहीं है। ओके, बर्डन अगर ये भी बिजनेसमैन होगा तो आगे बर्डन पास ऑन होगा। Entire burden is on ultimate consumer. Okay, जो अल्टीमेट कंज्यूमर है उसके ऊपर पूरा बर्डन आता है जीएसटी का। इसमें कोई डाउट नहीं, डाउट होगा तो जितने भी स्टूडेंट मेरे साथ कनेक्टेड है एनडी लिखो। एनडी मतलब नो डाउट, प्लीज लिखो, मुझे आपका इंटरेक्शन चाहिए। तो मैं ये सब्जेक्ट इतना अच्छा बना दूंगा ना, इतना अच्छा बना दूंगा कि आप भी यहाँ पे सोचोगे कि नहीं, आप भी आप ये सोचने लगोगे, हाँ आप भी आप ये सोचो सोचने लगोगे कि यार मजा आ गया। ऑफिस में अपने बॉस के साथ डिस्कस करोगे कि जीएसटी ऐसा होता है। मेरे पे पूरा विश्वास रखो, सिर्फ आपका इंटरेक्शन होना जरूरी है इसमें। यहां तक तो आपको कोई डाउट नहीं है। तो अब यहां पे मुझे ये बताइए, सेल्स कितने से रिकॉर्ड करोगे आप? ओके, आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में सेल्स कितने से रिकॉर्ड करोगे? ट्वेंटी लैक्स या ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्स लैक्स? ये बेसिक एंट्री मैं जो आपकी इंटर लेवल की है वो बेसिक एंट्री आपसे डिस्कस करना चाहूंगा। बताइए सेल्स कितने से रिकॉर्ड करोगे आप?
ओके, ऑब्वियस है बेटा, सेल्स में 20 लाख से ही रिकॉर्ड करूंगा, सेल्स में 20 लाख से ही रिकॉर्ड करूंगा। एंट्री आपको बता दूं, और ये आपको सब पता है, एंट्री जो है आपका सेल्स अकाउंट यहाँ पे जैसे debtors account debit to sales account to GST payable account, आपका जो भी जीएसटी पेएबल है 3.6 यहाँ पे जाएगा, नेट वैल्यू पे आपकी सेल्स रिकॉर्ड हो जाएगी। फिर जो है आपकी परचेसेस रहेगी, आपकी परचेसेस रहेगी जो भी परचेसेस है। ओके, उसके बाद में आपका ग्रॉस प्रॉफिट आएगा। ओके, ग्रॉस प्रॉफिट में से आपके एक्सपेंसेस, रेवेन्यू एक्सपेंसेस रहेंगे और आपका नेट प्रॉफिट इस बिजनेस से आ गया। और 20 लैक्स में आपका नेट प्रॉफिट समझ लो 5 लैक्स है, 5 लैक्स है। और ये 5 लैक्स पे आपको इनकम टैक्स भी लगता है, ये 5 लैक्स पे आपको इनकम टैक्स भी लगता है। ओके, ये 5 लैक्स पे इनकम टैक्स भी लगता है। पीजीबीपी में अगर आपको याद होगा तो पीजीबीपी में profit and gain from business और प्रोफेशन आपको इनकम टैक्स भी लगता है। तो भाई ओके भाई साहब आपसे एक सवाल पूछना है, आपके माइंड को थोड़ा खुरदना है। ओके, और वो क्या, जब ये 20 लैक्स पे मैं ऑलरेडी गवर्नमेंट को 3.6 लैक्स जीएसटी दे चुका हूं, ओके 3.6 लैक्स गवर्नमेंट को जीएसटी दे चुका हूं 20 लैक्स पे, तो मेरा सवाल क्या है, मेरा सवाल आपसे ये है कि वो 20 लैक्स पे जीएसटी देने के बाद उस 20 लैक्स का ही प्रॉफिट बचा है 5 लैक्स और वो उस पे मैं इनकम टैक्स भी दे रहा हूं, तो आपको नहीं लगता है ये डबल टैक्सेशन हो रहा है? ओके, गवर्नमेंट ने 20 लैक्स पे जीएसटी लिया, मैंने गवर्नमेंट को जीएसटी दिया और उसी 20 लैक्स का प्रॉफिट बचा 5 लैक्स और वो 5 लैक्स पे मैं गवर्नमेंट को यहाँ पे इनकम टैक्स भी दे रहा हूं। Don't you think it's a double taxation? क्या लगता है आपको? सर बहुत ही बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं, चलो बेसिक से शुरुआत करते हैं। गलत क्या है, गलत क्या है? आज का पहला सेशन है, ओपन रहो, बेसिक से शुरुआत करते हैं, फिर लेते लेके जाता हूँ आपको एडवांस लेवल पे। और मैं आपको बता दूं, आप जीएसटी फाइनल में मेरे साथ एडवांस लेवल का पढ़ने बैठ रहे हो। अगर किसी को ये डाउट होगा सर जीएसटी में गुड्स की डेफिनेशन क्या है, सर्विस की डेफिनेशन क्या है, तो भाई साहब आपने इंटर में बहुत अच्छे से कर लिया है। अब आप हमें एडवांस लेवल पे डिस्कस करना है जीएसटी। ओके, आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर यहां पे ये होगा कि सर ओके दोनों टैक्सेस अलग है, ये डबल टैक्सेशन नहीं है। ओके, Indirect Taxes में बर्डन पास ऑन हो रहा है, तो डायरेक्ट टैक्सेस में बर्डन पास ऑन नहीं हो रहा है। डायरेक्ट टैक्सेस में हम टैक्स पे कर रहे हैं, तो ऐसे सिचुएशन में बर्डन वहां कहां पास ऑन हो रहा है सर, इसलिए डबल टैक्सेशन नहीं है। चलिए, अगर आप यहां पे देखते हो कि इसमें बर्डन पास ऑन हो रहा है और यहाँ पे पे कर रहा है, पर्सन के परसेप्शन से देख रहे हो तो बिल्कुल डबल टैक्सेशन नहीं है, पर ट्रांजेक्शन के परसेप्शन से देखा तो गवर्नमेंट ने दो बार टैक्स लिया है। गवर्नमेंट ने दो बार, अगर ट्रांजेक्शन को ध्यान में रखते हुए देखा तो गवर्नमेंट ने दो बार टैक्स लिया। क्यों? यानी गवर्नमेंट ने चलो बर्डन कोई भी ले, पब्लिक ले रही है यार, सेलर ले, बायर ले, कोई भी ले, पब्लिक ले रही है, और उस ट्रांजेक्शन पे गवर्नमेंट दो बार टैक्स कलेक्ट कर रही ना, अगर हम स्ट्रेट फॉरवर्ड बिना कोई ओके धारणा से जो आपने पहले पढ़ी है, अगर कुछ ना सोचे, एक लेमैन एंगल से सोचे, तो डेफिनेटली गवर्नमेंट यहाँ पे डबल टैक्सेशन जो है कर रही है। ओके, ये 20 लाख के ट्रांजैक्शन पे लिया, उसी ट्रांजैक्शन का प्रॉफिट बचा, उस पर इनकम टैक्स लिया। वो बात अलग है कि एक डायरेक्ट टैक्स है, दूसरा Indirect Tax है, वो, वो टोटली चीजें अलग है, पर वो ट्रांजैक्शन पे डबल टैक्स तो गवर्नमेंट ने लिया, लिया है, क्योंकि उसी ट्रांजैक्शन का 5 लाख है तो गवर्नमेंट तो लूट रही है, ऐसा आपको फील आ सकता है। चलिए मैं आपको थोड़ी हिस्ट्री बताना चाहता हूं और दोनों टैक्स के ऑब्जेक्ट बताना चाहता हूं। जब दोनों टैक्स के ऑब्जेक्ट आपके सामने आ जाएंगे तो आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि गवर्नमेंट का डबल टैक्सेशन है। सर गवर्नमेंट का क्या, क्या यहाँ पे इस स्टोरी लाइन से जो आपने स्टोरी बताई, इस स्टोरी लाइन से डायरेक्ट और Indirect Tax का हिस्ट्री क्या था बताता हूं। इनकम टैक्स तो बहुत बाद में आया, अगर ओरिजिनली देखा जाए तो पहले Indirect Tax डेवलप हुआ जिसे बिजनेस टैक्स कहा जाता है। आज भी जीएसटी बिजनेस में लगता है। अगर आप सेक्शन 7 सप्लाई अगर डेफिनेशन आपको याद होगी तो सप्लाई ये कहता है whatever the okay sale transfer barter made in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस होना चाहिए तो ये जीएसटी लगता है। पर्सनल ट्रांजैक्शन पे जीएसटी नहीं लगता है। तो no doubt okay indirect tax mostly business tax होते हैं जो प्रोडक्ट और सर्विसेज पे लगते हैं। तो ऐसे केस में जब बिजनेस इंडिया में डेवलप हो रहे थे तब Indirect Tax डेवलप हुआ। पहला उसका ओके फिंगरप्रिंट्स रखे गए, अ, Indirect Tax के। अ, स्पेशली एक एग्जांपल आपको कस्टम्स का लेता हूं कि जब कोई अदर टेरिटरी से, अ, ये किंगडम में आता था, अ, मतलब समझ लो पहले मोनार्की सिस्टम था, मोनार्की सिस्टम में कोई अदर किंगडम से ये किंगडम में आ रहा है तो उसको हमारे किंगडम में बिजनेस के करने के लिए, सुनना, हमारे किंगडम में बिजनेस करने के लिए जो है यहाँ पे कुछ टैक्स गवर्नमेंट को, यानी एक कस्टमरी प्रैक्टिस थी कि हमारे किंगडम में बिजनेस करना है तो कुछ गिफ्ट देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। वो बिजनेस करने के लिए टैक्स था और ये प्रैक्टिस धीरे धीरे डेवलप हुई। और वो प्रैक्टिस जो है कि भाई आप हमारे एरिया में आ रहे हो तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, आप कुछ प्रोड्यूस कर रहे हो आपको टैक्स देना पड़ेगा, आप कुछ बना रहे हो आपको टैक्स देना पड़ेगा। और जब ये बिजनेसमैन टैक्स देते थे तो ये कॉस्ट में वो टैक्स ऐड कर देते थे एंड बर्डन पास ऑन, क्योंकि कोई भी प्रूडेंट बिजनेसमैन बिजनेस करने के लिए पैसा लग रहा है तो कॉस्ट में ऐड करेगा। और ये जो नेचर डेवलप हुआ पहले से कि भाई बर्डन पास ऑन, ओके, ये डायरेक्ट आज हम टैक्स के नाम से पढ़ते हैं कि भाई ये जो टैक्स है हम सेपरेटली लिखते हैं and this burden pass on. I hope आप ये बात को समझ पा रहे होगे। तो ये जो है कोई ऐसा नहीं हुआ कि मेडिटेशन में बैठा आके खोल दिया और कह दिया आज से बर्डन पास ऑन कर दो, entire burden is on ultimate consumer. ये कस्टमरी प्रैक्टिस थी और ये बहुत पहले से डेवलप हुई थी कि कोई भी बिजनेसमैन अगर यहाँ पे टैक्स देगा तो वो कॉस्ट में ऐड करके बर्डन पास ऑन कर देगा। ये Indirect Tax इस तरह से डेवलप हुआ। चलिए, शायद आपको पता भी हो, लेकिन हम शुरुआत यहां से करेंगे, डोंट वरी, बहुत एडवांस लेवल पे आपको लेके जाऊंगा धीरे धीरे। यहां तक तो ठीक है। चलिए अब आगे हम बात करें तो इनकम टैक्स क्यों डेवलप हुआ। इनकम टैक्स ये हुआ क्योंकि क्या हुआ यहां पे, आ, बिजनेस टैक्स जो लगते थे उसके बर्डन पब्लिक पे ट्रांसफर हो जाते थे। तो ये जो बिजनेस वाले हैं, ओके, इनके पास प्रॉफिट एक्यूमुलेट होते जा रहा था और वो जो प्रॉफिट एक्यूमुलेट होते जा रहा था तो पूरा इकोनॉमी दो पार्ट में डिवाइड हो रहा था, एक रिच क्लास और एक poor class. Okay, rich become more richer, मतलब उनके पास पैसा जमा होते जा रहा है, और पुअर बिकम मोर पुअर, और अल्टीमेटली Indirect Tax तो पब्लिक में ट्रांसफर होगा जो गुड्स और सर्विसेज परचेस करेगा। तो अब दोस्तों यहाँ पे क्या था कि इकोनॉमी में कुछ लोगों के पास पैसा इकट्ठा हो रहा है और बाकी लोगों के पास पैसा इकट्ठा नहीं हो रहा है, तो पूरा कंट्रोल कुछ लोगों के हाथ में आ रहा है। जैसे आज इंडिया में अगर हम देखें तो ये कुछ लोगों के पास बहुत सारी ओके यहाँ पे कंट्रोल आ चुका है, इकोनॉमिकल कंट्रोल। मैं बिल्कुल नाम लूंगा, अदानी है, अडानी है और बहुत सारे इंडस्ट्रियलिस्ट है, इकोनॉमिकल कंट्रोल उनके हाथ में आ रहा है धीरे धीरे। तो ऐसे केस में ओके कोई भी प्रूडेंट गवर्नमेंट क्या सोचती है कि नहीं, कुछ लोगों के हाथ में अगर पैसा जमा हो रहा है, इकट्ठा हो रहा है और वो पूरा कंट्रोल ले रहे हैं, तो ये कोई भी कंट्री के लिए सही बात नहीं है। Don't allow the accumulation of income, यहां कुछ लोगों के हाथ में बिल्कुल अलाउ मत करो। तो ऐसे केस में गवर्नमेंट ने, यानी गवर्नमेंट कहो तो या, या फिर पहली बार जब इनकम टैक्स के बारे में सोचा गया तो यहां ये पॉइंट पे सोचा गया कि भाई जिसके पास पैसा जमा आ रहा हो टैक्स लगाओ, टैक्स लगाओ, उनके इनकम पे टैक्स लगाओ और उनके तिजोरी से पैसा निकालो। I repeat, उनके तिजोरी से पैसा निकालो और पब्लिक में लाओ, और it's not transferable to any other person. मतलब इनकम टैक्स का ऑब्जेक्ट क्या है दोस्तों? इनकम टैक्स का ऑब्जेक्ट है don't allow anybody to accumulate the income. तिजोरी में आप पैसा नहीं जमा कर सकते, निकालो और पब्लिक में लाओ। तो यहां पे ये डबल टैक्सेशन नहीं है, इसका ऑब्जेक्ट अलग है। ये बिजनेस टैक्स है और इसका ऑब्जेक्ट ये है कि आपके तिजोरी में पैसा जमा हो रहा है, ओके निकालो और पब्लिक में लाओ। अदरवाइज यहां पे कुछ लोगों के हाथ में इकोनॉमिकल कंट्रोल चले जाएगा, यहां पे वो सही बात नहीं है कंट्री के लिए। तो उस वो ऑब्जेक्ट से इनकम टैक्स लाया गया। इसलिए आपके अगर आप स्लैब देखते हो तो 10%, 20%, 30% ऐसे स्लैब आपको दिखते हैं कि जैसे जैसे आपका इनकम बढ़ेगा ओके वैसे वैसे स्लैब भी बढ़ेगा। ओके पैसा बढ़ा निकालो, पैसा बढ़ा निकालो, तो ये ऑब्जेक्ट था। इसलिए ये पूरे डिस्कशन से मैं आज एक पॉइंट आपको कंक्लूड करके देना चाहता हूं। वो क्या, बहुत सी बार फाइनल लेवल पे भी स्टूडेंट को ये कंफ्यूजन होता है कि सर आ, ये ट्रांजेक्शन यहाँ पे जहां तक है जीएसटी में और ये इनकम टैक्स में, और जब दोनों एक्ट पढ़ते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं। Let's take example charitable trust. Charitable trust की इनकम इनकम टैक्स में एग्जाम्प्ट होगी, पर हो सकता है जीएसटी में एग्जाम्प्ट ना हो। इसलिए आपके इनकम टैक्स के कंसेप्ट जीएसटी में मत लगाइएगा, मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है। दोनों एक्ट के ऑब्जेक्ट टोटली अलग है। एक बिजनेस टैक्स है जो ट्रांसफरेबल है और एक का टैक्स है तिजोरी टैक्स, इनकम अर्निंग एक्टिविटी। आपकी तिजोरी में हम कुछ लिमिट से ज्यादा पैसा जमा नहीं होने देंगे, ये खतरनाक बात है, डेंजरस बात है पब्लिक के लिए। आपकी तिजोरी से पैसा निकाला जाएगा और पब्लिक में लाया जाएगा, हो सकता है आपके मेहनत का पैसा हो, हमें समझ में आती है बात, लेकिन आपके तिजोरी से पैसा निकाला जाएगा। समझा नहीं समझा? तो ये ऑब्जेक्ट होता है इनकम टैक्स का। इसलिए इनकम टैक्स में एग्जम्पशन पढ़ते हो, जीएसटी में एग्जम्पशन पढ़ते हो, दोनों के ऑब्जेक्ट बिल्कुल अलग है। हाँ, जीएसटी में एग्जम्पशन देने का तरीका ये हो सकता है कि वे जीएसटी में बिजनेस को ग्रो करने के लिए या अल्टीमेट कस्टमर को ध्यान में रखते हुए एग्जम्पशन दिए जा सकते हैं। जैसे आपने एग्जम्पशन पढ़े, एजुकेशन सेक्टर में एग्जम्पशन है, एग्रीकल्चर सेक्टर में एग्जम्पशन है, वो सेलर को देख के एग्जम्पशन नहीं दिए, सेलर की सर्विसेज लेने वाला कौन है उनको देख के एग्जम्पशन दिए है। तो ऑब्जेक्ट टोटली अलग होते हैं। इसलिए यहां पे आपके इनकम टैक्स के कंसेप्ट आपके जीएसटी के साथ, idt के साथ बिल्कुल मर्ज नहीं करना, दोनों को अलग-अलग पैरामीटर पे रहने देना। डन। दूसरी बात मैं आपको अगर ये बताऊं, यहां पे ध्यान से सुनिएगा, यहां पे जैसे हम इनकम टैक्स में बहुत कुछ स्टार्टिंग में पढ़ते हैं, assessment year, okay, financial year, assessment next year में होगा, एडवांस टैक्स दिया जाएगा। भाई सब जीएसटी में ऐसा कुछ नहीं है असेसमेंट ईयर और फाइनेंशियल ईयर, ये तो ट्रांजैक्शन बेस्ड टैक्स है भाई। ओके, ट्रांजैक्शन हुआ, pay now, assess now and pay on monthly basis, transaction based tax है। क्यों रुके? तुम्हारी वैल्यू क्लियर है, इनवॉइस क्लियर है, टैक्स क्लियर है, असेस करो, मंथली क्वार्टरली बेसिस पे पे करो, दैट्स ऑल। तो यहां पे आपको Indirect Tax में कोई असेसमेंट ईयर, फाइनेंशियल ईयर नहीं आएगा। जीएसटी में ट्रांजैक्शन बेस आपको जीएसटी असेस करना पड़ेगा। बेसिक था पर समझा होगा तो एमजेड एमजेड टाइप करो, बेसिक था। तो दोनों के ऑब्जेक्ट अलग है, बस मैं ये स्टोरी को कंक्लूड करना चाहता हूं। तो चलिए आइए नेक्स्ट, यहां पे अगर हम देखें तो, अ, एग्जाम्पल्स दिए। टैक्स कलेक्शन डायरेक्ट टैक्स का डिफिकल्ट है क्योंकि इसमें क्या होता है, एक पैसा पहले आता है फिर आपको ईयरली देना पड़ता है। तो कैसा होता है, एक बार पैसा यहाँ जेब में आ गया, दिल में पहली जो बात आई और जेब में जो बात आई वो जल्दी निकलती नहीं है। फिर ओके आप अवॉइड करते हो टैक्स को, ऑफिस में आपने काम किया होगा और ऑफिस में आपने देखना होगा कि भाई घर पे एक ही इनकम है पर रिटर्न हम सबका देते हैं, फिर अवॉइडेंस चालू हो जाता है, फिर उस पर गवर्नमेंट की ताकत लग जाती है वो अवॉइडेंस, अ, चेक करने के लिए, inspection, sir, seizure, raid. Indirect tax में टैक्स अवॉइडेंस होता है पर इतनी साइकोलॉजी नहीं है क्योंकि ट्रांसफरेबल बर्डन है। I, I, I can easily transfer from one person to another, तो मेरे पे क्या बर्डन आ रहा है, मैं तो ट्रांसफर कर दूंगा, मैं गवर्नमेंट को देता हूँ ट्रांसफर, मेरे पे बर्डन नहीं है। हाँ, जहां कंपटीशन होती है वहां टैक्स अवॉइडेंस होता ही है। चलिए, तो ये हमने देखा regarding to differences between direct और Indirect Taxes. अगर हम एग्जाम की बात करें तो एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, बस ये बेसिक डिस्कशन था और मैंने आपको बता दिया। चलो ओके, Indirect Tax में टैक्स प्लानिंग होती है दोस्तों, मैं ये मानता हूं कि Indirect Tax में टैक्स प्लानिंग होती है। ओके, और देखो मैं नीचे देख के अगर रुक रहा हूँ, इसका ये स्क्रीन है, आपके डाउट्स भी देख रहा हूँ, तो यहाँ ये मत समझना कि मैं यहाँ पढ़ने के लिए समझने के लिए ब्रेक ले रहा हूँ, मैं आपके डाउट्स देख के आपके आंसर भी साथ साथ में ओके यहाँ पे क्लियर करते जाऊंगा। चलिए नाउ टैक्स प्लानिंग होती है जहां कंपटीशन होती है। ओके, मेरे कंपटीशन में लोग ओके यहाँ पे दस कॉम्पिटिटर है, मुझे सस्ते में बेचना है, सस्ते में बेचना है तो विद बिल विदाउट बिल की प्लानिंग होती है। फिर विदाउट बिल देता हूँ सस्ते में, मेरे से गुड्स लेके जा। तो यहाँ प्लानिंग होती है विद बिल और विदाउट बिल की, मैं ये बात मानता हूँ। लेकिन ये समझ लो इतना ज्यादा टैक्स इवेजन नहीं है जितना इनकम टैक्स में, क्योंकि इनकम टैक्स डायरेक्टली पिंच करता है भाई, मैं ट्रांसफर भी नहीं कर सकता हूँ। Indirect tax I can transfer from one person to another person. I hope आपको समझ गए होगा। ठीक है, चलिए नाउ नेक्स्ट डिस्कशन पे आओ। यहाँ पे टैक्स हायरार्की, टैक्स हायरार्की तो जैसे जीएसटी लॉ हम पढ़ने वाले हैं, नो डाउट इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन पढ़ेंगे। कोई भी लॉ जब आप पढ़ते हो, और वैसे तो मेरा Indirect Tax सबसे आखिरी में पढ़ते हो, <laughs> ठीक है, Indirect Tax आखिरी में पढ़ते हो, वो भी ओके ये कर सोचते हो कि जल्दी जल्दी हो जाए, पर टेंशन मतलब आपका आने वाला अटेम्प्ट जो है इस बार इलेक्शन की वजह से आपको टाइम जरूर मिलेगा। ओके, आपको हो सकता है एक आधा महीना पोस्टपोन हो। हाँ चलिए, तो दोस्तों अगर यहाँ पे हम देखें tax hierarchy, constitution of India, तो ये कुछ पॉइंट्स आप लिख लो। आ, मैं लिखाते लिखाते आपको सारे पॉइंट्स अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। जब भी कोई एक्ट पढ़ते हो तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, उस कॉन्स्टिट्यूशन से पावर लेके आपने एक्ट बनाया, फिर एक्ट से आपने रूल्स बनाए, रूल से आपने रेगुलेशंस बनाए, नोटिफिकेशंस बनाए, ओके, और सर्कुलर्स एंड इंस्ट्रक्शन। चलिए आप लिखते जाओ और लिखते लिखते बहुत सारी बातें मैं यहाँ एक्सप्लेन करूँगा। अ, मेरे पास एक कॉपी है लिखी हुई, मैं वो लेता हूँ और उस पर से आप कॉपी कर सकते हो, लिख सकते हो। हम्म, लिखिए एक्ट, सॉरी यहाँ पे constitution of India, constitution of India में लिखिए it's a supreme law of India. लिखते जाइए, constitution of India, it's a supreme law of India, supreme law of India. All acts, all acts are emanates from Constitution of India. All acts are emanates from Constitution of India.
ठीक है, आपको ये कहो तो ये सब, आ, आ, ये बात बेसिक जो है आपको पता है कि हमारा सुप्रीम लॉ हमारा संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। इंडिया में जितने भी एक्ट जो कस्टम्स हो, जीएसटी हो, इसका सोर्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में होगा। सारे एक्ट जो बनते हैं वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया में सोर्स होगा, तो वहाँ से उसकी उपज होती है। ठीक है, अगर आप कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन पढ़ रहे हो जीएसटी लगाने की, सुनिएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन पढ़ रहे हो जीएसटी लगाने का, तो ये हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन में कहा गया उसके बियॉन्ड एक्ट नहीं जा सकता। इसलिए कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन जीएसटी की क्या है ये भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। नाउ सेकंड एक्ट लिखो, सेकंड एक्ट लिखो। First point, it is pass by parliament, it is pass by parliament और state legislature, it is pass by parliament और स्टेट लेजिस्लेचर। तो भाई एक्ट कौन बनाता है? सेंट्रल लॉ होगा तो पार्लियामेंट बनाती है, और स्टेट लॉ होगा तो यहाँ पे स्टेट लेजिस्लेचर बनाता है। It is pass by parliament या state legislature. Next, it's emanates from constitution of India, C I it emanates, इसकी उपज जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से होगी, constitution of India. Next very important point, अच्छा पॉइंट है, if there is a contradiction in provision of constitution of India, if there is a contradiction in provision of constitution of India and act, and act, then, then provisions of CI will prevail, then provision of CI will prevail, CI will prevail. Obvious है, अगर एक्ट या कॉन्स्टिट्यूशन में कॉन्ट्रडिक्शन हो जाए तो क्या प्रिवेल होगा? Constitution of India supreme law है हमारा, ओके, तो वो प्रिवेल होगा। उसके बाद में नेक्स्ट रूल्स लिखे, it is made by CG और एसजी। सेंट्रल लॉ होगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट लॉ होगा तो state government. It is made by CG और एसजी।
It is made by CG और एसजी। सेकेंड पॉइंट यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये इसका बेस है। It is for proper implementation of law, it is for proper implementation of law, proper implementation of law, bracket में सब पॉलिसीज, ये सब पॉलिसीज होती है। अब मैं जब जीएसटी पढ़ाऊँगा और बेयर टेक्स्ट में अगर आप देखोगे तो भाई साहब लगभग 70% सेक्शन में ये वर्ड यूज हुआ है in such a manner as prescribe. और जब भी ये वर्ड यूज होता है in such a manner as prescribe, मतलब रूल्स, यानी जीएसटी लॉ 70% रूल्स के थ्रू हैंडल होता है और रूल सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है, क्योंकि जीएसटी नया लॉ था, डेवलप हो रहा था। तो यहाँ पे आपको बताओ क्या, जब टू, मुझे याद आता है 1 जुलाई 2017 को जब जीएसटी लॉ प्रेजेंट हुआ और उसके पहले उसके व्हाइट पेपर इशू है। सर ये व्हाइट पेपर क्या होता है? जब भी कोई लॉ प्रेजेंट होता है तो ओके व्हाइट पेपर पे बेयर टेक्स्ट लिखा जाता है, ये वर्ड डेवलप हो गया व्हाइट पेपर। तो ये जब व्हाइट पेपर इशू है तो जब मैंने पहली बार जीएसटी लॉ पढ़ा था तो मैं देख रहा हर सेक्शन में लिखा है in such a manner as prescribe, in such a manner as prescribe, in such a manner as prescribe. मैंने बोला भाई ओके ये एक्ट क्यों बनाते हैं, रूल से जीएसटी चलाओ ना। 70% सेक्शन ऐसे है कि हर जगह लिखा है, आप भी लिख सकते हो यहाँ पे in such a manner as prescribe, मतलब रूल्स में जाके देखो। इसलिए जीएसटी में सेक्शन से ज्यादा रूल्स बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसलिए आप जब इनकम टैक्स पढ़ते हो या कंपनी लॉ पढ़ते हो तो उसमें क्या होता है, सेक्शन फटाफट आते हैं, तो आपको सेक्शन लर्न करना पड़ता है। सेक्शन लर्न होते तो आपको मजा भी आता है कि मजा आ गया यार, सेक्शन लर्न हो रहे हैं, ओके यहाँ पे मजा आ गया। पर भाई जीएसटी में सेक्शन हल्लू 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 आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ओके सब रूल के थ्रू है, सब रूल के थ्रू है। इसलिए पता चलेगा 10-15 लेक्चर हुए और हमारे सिर्फ 5 या 6 सेक्शंस हुए, या मुश्किल से 10 या 12 सेक्शंस हुए। इन शॉर्ट मेरे को आपको ये कहना है कि जीएसटी लॉ रूल से ज्यादा चलता है, सेक्शन से नहीं। सर जीएसटी में सेक्शन लर्न करना पड़ेगा हमें, मेरे पे छोड़ दो मैं लर्न करवा दूंगा। सर करवा दोगे आप? हाँ बिल्कुल करवा दूंगा यार, सेक्शन लर्न करवा दूंगा और सारे इंपॉर्टेंट रूल्स भी लर्न करवा दूंगा। चलो सर बिंदास, हम फ्री हो गए। ओके हम फ्री हो गए। मैं सेक्शन लर्न करवाना मेरी बात। जीएसटी में जो हमारा वेटेज है मैं आपको गारंटी देता हूं, अगर मैंने रोज कहा हुआ होमवर्क आप करोगे तो मैं आपको जितना भी वेटेज है उसका 80 टू 90% मैं आपको यहाँ पे स्कोर करवा के दे दूंगा जीएसटी में। पर मैं जो बोलता हूं वैसा करना, वैसा करना। करोगे ना? बोलो यस, प्रॉमिस करो, प्रॉमिस का पी टाइप करो, ठीक है।
In such a manner as prescribe मतलब रूल्स। क्यों? क्योंकि देखो रूल्स इसलिए होते हैं कि यहाँ पे लॉ पार्लियामेंट में पास होता है, छोटे-छोटे एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स आते हैं। अब हर एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम पे पार्लियामेंट असेंबल करना पॉसिबल नहीं हो जाता, पॉसिबल ही नहीं होता है। तो वो सिचुएशन में यहाँ पे गवर्नमेंट को ये अथॉरिटी दी है कि लॉ को ध्यान में रखते हुए आप रूल्स बनाओ। और ऑब्वियस है, अगर एक्ट और रूल्स में कॉन्ट्रडिक्शन हो जाए, एक्ट्स और रूल्स में कॉन्ट्रडिक्शन हो जाए, तो वो सिचुएशन में आपको जो है यहाँ पे रूल्स प्रिवेल हो गए। तो यस, idt में इस बार 80 पार हम जरूर लेंगे। नेक्स्ट रेगुलेशंस लिखो, it is made by CBIC. CBIC मतलब central board of indirect taxes and customs, नाम तो आपने सुना ही होगा। It is made by CBIC. And second लिखो, it is for proper administration of law. It is for proper administration of law, proper administration of law. Regulation GST में इतना नहीं है, रूल्स के थ्रू ही मैक्सिमम एडमिनिस्ट्रेशन है। हाँ, रेगुलेशन सिर्फ वो एरिया में आते हैं कि ऑफिसर के ज्यूरिडिक्शंस क्या है, कौन से ऑफिसर के पास क्या पावर रहेगी, सेंट्रल और स्टेट डिपार्टमेंट साथ में काम करता है जीएसटी में, सीजीएसटी और एसजीएसटी डिपार्टमेंट, तो सबके ज्यूरिडिक्शनल पावर्स क्या रहेगी, इससे रिलेटेड सीबीआईसी रेगुलेशंस बना सकती है। ओके, पर जीएसटी में इतने रेगुलेशंस आपको नहीं मिलेंगे, पर रेगुलेशंस बनाने की पावर यहाँ पे सीबीआईसी के पास है। उस, उसके बाद में एग्जम्पशन नोटिफिकेशन, ओके, तो नोटिफिकेशन स्पेशली एग्जम्पशन वहां लिखो, लिखो नोटिफिकेशन इशू करने का पावर। और यहाँ पे एग्जम्पशन नोटिफिकेशंस भी आते हैं, बहुत सी बार प्रोसीजरल नोटिफिकेशंस भी आते हैं, प्रोसीजर से रिलेटेड नोटिफिकेशंस आते हैं, बहुत सी बार रूल्स भी नोटिफिकेशन से ही आते हैं, रूल्स भी इशू होते हैं, नोटिफिकेशन से इशू होते हैं। तो लिखो it is issued by CG और एसजी। नोटिफिकेशन कौन इशू करता है? It is issued by CG और एसजी। नेक्स्ट लिखो, it is issued in an official gazette. It is issued in an official gazette. Next, it is normally related to exemptions or procedure. It is normally related to exemptions or procedure. तो आपको जीएसटी में नोटिफिकेशंस देखने मिलेंगे, रूल्स के नोटिफिकेशंस होते हैं, रूल्स अमेंडमेंट्स के नोटिफिकेशंस होते हैं, कोई प्रिस्क्राइब प्रोसीजर होगी तो वो नोटिफिकेशन से आते हैं। बहुत सारे एग्जम्पशन जीएसटी में नोटिफिकेशन के थ्रू है। ओके, इनकम टैक्स में तो भी सेक्शन के थ्रू एग्जम्पशन आ जाता है, पर यहाँ पे आपको नोटिफिकेशंस बहुत सारे मिल जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद में नेक्स्ट सर्कुलर्स। भाई साहब यहाँ पे ना आप सर्कुलर बहुत सारे देखोगे, हर चैप्टर में सर्कुलर ही सर्कुलर देखेंगे, और एग्जाम में सर्कुलर पे सवाल आपसे पूछा जाता है, एग्जाम में सर्कुलर पे आपके सवाल पूछा जाता है। तो आ जाते हैं भाई सर्कुलर क्या है ये भी देख लेते हैं। चलो नाउ सर्कुलर लिखो, it is a clarification और इंस्ट्रक्शन और direction issued by CBIC. It is a clarification, instruction और directions issued by CBIC. Okay, second point लिखो, it is generally issued in the area, it is generally issued in the area where law is ambiguous, where law is ambiguous. <clears throat> जैसा एग्जांपल देता हूं, ओके, यहाँ पे कि यहाँ पे टोल चार्जेस, टोल चार्जेस एग्जाम्प्ट है, आपने पढ़ा होगा एग्जाम्पशन में, टोल चार्जेस एग्जाम्प्ट है। पर अभी क्या हो रहा है पता है क्या, अगर आपके पास फास्टैग नहीं है, आपको ये पता होगा, तो फास्टैग नहीं है तो वो डबल चार्जेस लेते हैं। तो जो एक्स्ट्रा फास्टैग नहीं होने के चार्जेस है, क्या वो भी टोल चार्जेस में आएंगे, क्या वो भी एग्जम्पशन में आएंगे? अब यहाँ लॉ क्लियर नहीं है, लॉ में तो सिर्फ इतना लिखा है कि भाई toll charges exempt, but FASTag नहीं होने की वजह से जो आपको एक्स्ट्रा पेनल्टी चार्जेस लगेंगे, क्या वो टोल चार्जेस में आते हैं क्या? अगर वो टोल चार्जेस में आएंगे तो एग्जम्पशन होगा, नहीं होगा तो टैक्सेबिलिटी। अब लॉ यहाँ एम्बिग्यूअस है, अब लॉ एम्बिग्यूअस होने से खतरनाक सिचुएशन क्या बन सकती है कि सब लोग अपने हिसाब से इंटरप्रेट करेंगे। हो सकता है कोई स्टेट में कहे कि ये टोल चार्जेस से नहीं लगेगा, कोई स्टेट में ये रहे कि नहीं इस पे लगेगा, डिपार्टमेंट आप अपने हिसाब से व्यू लेगा या असेसी आप अपने हिसाब से व्यू लेगा। तो ब-, भाई साहब सब लोग अपने हिसाब से चलेंगे तो पूरा इंडिया का लॉ हम कैसे हैंडल करेंगे? ओके, इंडिया का लॉ तो हमें हैंडल करना है ना। तो ऐसे केस में जहां तक देखा जाए, to maintain the harmony in the law where there is ambiguity और नो क्लैरिटी, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे सर्कुलर सीबीआईसी इशू करती है। और ये सर्कुलर की खास बात क्या है, जैसे यहाँ उन्होंने इशू कर दिया कि फास्टैग चार्जेस जो है, फास्टैग चार्जेस पे यहाँ पे ये टोल चार्जेस माना जाएगा और उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। ऐसे नंबर ऑफ सर्कुलर्स जीएसटी में हम पढ़ने वाले हैं जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, वहां पे it is binding only on department and not on tax payer. हाँ, ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये एक्सप्लेन भी मैं कर देता हूँ। It is binding only on department and not on tax payer, not on tax payer. That is, tax payer can challenge the circular in the court. Tax payer can challenge the circular in the court. Tax payer बिल्कुल सर्कुलर चैलेंज कर सकता है। चलिए दोस्तों, अब ऐसे बहुत सारे सर्कुलर है जो जीएसटी में बिल्कुल टैक्स पेयर के फेवर में नहीं है, और इंडस्ट्री उसका रिट पिटीशन फाइल कर सकती है कोर्ट में, अपील तो नहीं कर सकती क्योंकि कोई ऑर्डर नहीं है, ये सर्कुलर है, डायरेक्शन है, जनरल डायरेक्शन है बाय सीबीआईसी, तो उसका रिट पिटीशन फाइल करना पड़ता है। और मैं ऐसी ऐसी चीजें बताऊंगा ना बॉस, ये तो स्टार्ट है, ओके, और ये आपने सब पढ़ा हुआ है, थोड़ा बहुत स्टार्टिंग स्टार्टिंग में सुबह सुबह आप क्लास कर रहे होगे तो बोरिंग भी लग रहा होगा, डोंट वरी, जीएसटी में आप थ्रिल हो जाओगे, ऐसे ऐसी केसेस हम आगे डिस्कस करेंगे। ओके, तो यहाँ पे तो ये इसमें आपको बस इतना याद रखना है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ऑलरेडी हमारा ओके बना हुआ है, जो 26 जनवरी 1950 को पास हुआ, उसके थ्रू पावर लेके एक्ट बनता है, एक्ट पार्लियामेंट बनाता है या स्टेट लेजिस्लेचर बनाता है। उसके बाद में रूल्स, रूल्स यहाँ पे गवर्नमेंट बनाती है for proper implementation of law. Regulations generally administration से रिलेटेड प्रोसीजर्स होती है जो सीबीआईसी बनाती है, ये याद रख लेना। नोटिफिकेशन, एग्जम्पशन या other procedure notification government issue करता है, और मेनली सर्कुलर जो होते हैं, ओके, सर्कुलर यहाँ पे ये सीबीआईसी इशू करता है। चलिए, ये तो बेसिक डिस्कशन था, यहाँ पे हमने यहाँ देखा कि कौन क्या इशू करता है सर्कुलर वगैरह। चलिए अब मैं थोड़ा एक डिस्कशन करना चाहूँगा, और ये चार्ट ओके मैं आपको यहाँ पे पहले एक्सप्लेन करूँगा बहुत अच्छे से, ओके, हर पॉइंट यहाँ हम डिस्कस करेंगे, फिर आपको ड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है। चलो, एडमिनिस्ट्रेशन इन इंडिया, ध्यान से देखिएगा, सॉरी, ठीक है, थोड़ा इस चार्ट को देखते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन इन इंडिया। अगर आप इस चार्ट को देखोगे तो ये चार्ट यहाँ पे हमको एक फ्लो बताता है कि पूरे इंडिया में एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होता है, क्या होता है, और यस ये बेसिक समझना हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो सेंटर, जैसे जीएसटी कस्टम हम सेंट्रल लॉ पढ़ने वाले हैं, और उसके बाद में स्टेट। दोस्तों सेंटर में मेनली तीन ऑर्गन होते हैं, ओके, कौन से तीन ऑर्गन होते हैं यहाँ पे देखिएगा। एक होता है लेजिस्लेटिव ऑर्गन, दूसरा होता है एग्जीक्यूटिव ऑर्गन, और तीसरा होता है जुडिशियल ऑर्गन। ये सेंट्रल लेवल पे होता है। लेजिस्लेटिव ऑर्गन ये लॉ मेकिंग ऑर्गन होता है, ध्यान से देखिए, लेजिस्लेटिव ऑर्गन ये लॉ मेकिंग ऑर्गन होता है। सेकंड अगर हम बात करें तो executive organ, okay, executive organ की अगर हम बात करें, जस्ट मिनट, जस्ट मिनट।
ठीक है, हाँ, अगर हम सेंट्रल लेवल पे देखें तो लेजिस्लेटिव ऑर्गन, उसके बाद में एग्जीक्यूटिव ऑर्गन और उसके बाद में जुडिशियल ऑर्गन। ठीक है, लेजिस्लेटिव ऑर्गन को लॉ मेकिंग ऑर्गन कहा जाता है, एग्जीक्यूटिव ऑर्गन को एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्गन कहा जाता है और जुडिशियल ऑर्गन को इंटरप्रेटिव ऑर्गन कहा जाता है। नाउ यहाँ अब लेजिस्लेटिव ऑर्गन जो होता है वो होता है parliament. Who is the head of parliament? भाई साहब प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है is the head of parliament, not speaker, not finance minister, not prime minister. President of India is the head of parliament. Parliament के तीन पार्ट होते हैं, Lok Sabha, Rajya Sabha and parliament committee. No doubt economical law जो है इससे रिलेटेड सारे proposals in the house of Lok Sabha होते हैं। Who are the member of Lok Sabha? Okay, they are, जिसे हम एमपी कहते हैं, द पीपल इलेक्टेड बाय यहाँ पे sorry, person elected by people of India, वो they are the member of Lok Sabha. Rajya Sabha के मेंबर्स स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, ये इलेक्शन uh, से नहीं आते। ओके, ये इनका जो सिलेक्शन होता है स्टेट गवर्नमेंट करती है और पार्लियामेंट कमिटीज होती है। नाउ ये जो लेजिस्लेटिव ऑर्गन है, पार्लियामेंट है, ये इंडिया में लॉ बनाएगी, ये तो आपको पता है, इसमें कोई नई बात नहीं है आपके लिए, ये इंडिया में लॉ बनाएगी। नेक्स्ट होता है बेटा यहाँ पे एग्जीक्यूटिव ऑर्गन। यहाँ पे एग्जीक्यूटिव ऑर्गन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्गन होता है। एग्जीक्यूटिव ऑर्गन होता है सेंट्रल गवर्नमेंट। ओके, ध्यान से देखिएगा, एग्जीक्यूटिव ऑर्गन होता है सेंट्रल गवर्नमेंट, जिसके हेड होते हैं हमारे पीएम, ओके, यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर। अब हमारे पीएम के अंडर में अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं, उसमें एक डिपार्टमेंट होता है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू, जिसके हेड होते हैं फाइनेंस मिनिस्टर। तो ये डायरेक्ट और Indirect Tax का एडमिनिस्ट्रेशन हमारे फाइनेंस मिनिस्टर यानी हमारी दीदी, इनके कंट्रोल में होता है। तो ये फाइनेंस मिनिस्टर जो है ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि पूरा ओके डायरेक्ट और Indirect Tax लॉ पूरे इंडिया में प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन करे और उसका रेवेन्यू कलेक्शन करे। मतलब क्या? मतलब लॉ यहां पास होगा, proposal in the house of parliament दिया जाएगा। वो बात अलग है कि आज जो है ओके मेजोरिटी बीजेपी के पास है, तो जहां तक देखा जाए वो लॉ पास हो जाता है, प्रपोजल यहां दिया जाएगा, finance minister in the house of parliament कहेगा आई प्रपोज, और वो सारे proposals in the house of parliament दिया जाएगा, और फिर उसका एडमिनिस्ट्रेशन करने का पावर गवर्नमेंट खुद लेगा क्योंकि मेजोरिटी उनके पास है। तो finance minister is responsible for collection and administration of law related to taxes. अब यहां पे फाइनेंस मिनिस्टर को हेल्प करने के लिए दो बोर्ड होते हैं, ये भी आपको पता ही होगा। फाइनेंस मिनिस्टर को हेल्प करने के लिए दो बोर्ड होते हैं, एक होता है सीबीडीटी और दूसरा होता है CBIC, central board of indirect taxes. Okay, CBDT का नाम आपने सुना होगा, central board of direct taxes, और दूसरा होता है central board of indirect taxes and custom, CBIC मतलब ओके यहां पे सेंट्रल बोर्ड ऑफ, यहां पे सीबीआई का मतलब होगा Central board of indirect taxes and customs, and customs. यहाँ पे central board of indirect taxes and custom, और ये जो दो बोर्ड है ये फाइनेंस मिनिस्टर को हेल्प करते हैं फॉर एडमिनिस्ट्रेशन। उसके बाद में जहाँ तक देखा जाए सीबीआईसी के अंडर फिर सारे जीएसटी के डिपार्टमेंट्स होते हैं। जो आप ऑफिस में जीएसटी डिपार्टमेंट में जाते हो सारे जीएसटी के डिपार्टमेंट सीबीआईसी के अंडर काम करते हैं। अब ये सीबीआईसी के अंडर फिर ओके यहाँ पे अलग-अलग ऑफिसेज होते हैं। प्रिंसिपल चीफ कमिश्नरेट ऑफिस, जैसे पुणे में, पुणे में प्रिंसिपल चीफ कमिश्नरेट ऑफिस दिया है, उसके नीचे चीफ कमिश्नर, उसके नीचे प्रिंसिपल कमिश्नर, यहाँ पी का मतलब प्रिंसिपल, उसके नीचे प्रिंसिपल कमिश्नरेट ऑफिस होता है, फिर कमिश्नरेट ऑफिस होता है, फिर एडिशनल कमिश्नर, फिर ज्वाइंट कमिश्नर, फिर असिस्टेंट कमिश्नर, फिर डेप्यूटी कमिश्नर, फिर इंस्पेक्टर्स और सुपरिटेंडेंट। ये सब जीएसटी के ऑफिसर की हिरार्की होती है। ओके, जैसे Pune principal chief commissionerate office है, इसके अंदर हो सकता है पाँच छह सिटी आ जाए, जैसे पुणे के पास औरंगाबाद है, नगर है, सोलापुर है, कोल्हापुर है, ये principal chief commissioner of Pune के अंडर में आएगा। उसके अंडर फिर चीफ कमिश्नरेट ऑफिस पुणे में दिया है, हो सकता है और कई दूसरे प्लेस पे दिया जाए। फिर इसमें भी जीएसटी डिपार्टमेंट के अलग-अलग ओके यहाँ पे, अ, एरिया वाइज ऑफिस होते हैं, प्रिंसिपल कमिश्नर, कमिश्नर के कोई सर्विलेंस डिपार्टमेंट होता है, कोई रिफंड डिपार्टमेंट में होता है, ओके कोई यहाँ पे chief commissionerate office investigation department में होगा, अलग-अलग डिपार्टमेंट हो गए। फिर उसके नीचे एडिशनल कमिश्नर, फिर joint commissioner area wise appoint किए जाते हैं, उसके नीचे असिस्टेंट डेप्यूटी और इंस्पेक्टर सुपरिटेंडेंट, ये फील्ड ऑफिसर होते हैं। अब भाई जो लॉ यहाँ पे पास होता है उसका इंप्लीमेंटेशन जो है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्गन करता है, जिसे हम एग्जीक्यूटिव ऑर्गन भी कहते हैं। जो आपके यहाँ इंस्पेक्शन करने आता है ना, ये लोग होते हैं जो सर्च, सीजर, स्क्रूटिनी, इनको फील्ड ऑफिसर भी कहा जाता है। जो आपके यहाँ सर्च करेंगे, सीज करेंगे, इंस्पेक्शन करेंगे, स्क्रूटिनी करेंगे, ये ऑफिसर यहाँ पे इस तरह से ओके रेवेन्यू कलेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, जिनको टारगेट्स भी मिलते हैं। तो पूरा फ्लो कैसे चलता है ओके यहां जरूर देखिएगा सेंट्रल लेवल पे, और पूरा लॉ का एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होता है। अगर पूरे लॉ का एडमिनिस्ट्रेशन देखोगे तो दिस, और पूरा एक स्टेप बाय स्टेप फ्लो बताता हूं। दिस इंस्पेक्टर और superintendent they are accountable to assistant और डेप्यूटी कमिश्नर, असिस्टेंट और deputy commissioner accountable to joint और additional commissioner, joint and additional commissioner accountable to commissioner, commissioner accountable to principal commissioner, principal commissioner accountable to principal chief commissioner, uh, chief commissioner and their principal chief commissioner. All principal chief commissioners of India accountable to CBIC, क्योंकि सब सीबीआईसी के अंडर में काम कर रहे हैं। CBIC accountable to finance minister for the revenue collection of GST. Finance minister accountable to prime minister, and now this prime minister accountable in the house of parliament. अगर जीएसटी का कलेक्शन नहीं हुआ, कम हो गया, या फिर जीएसटी जो ऑब्जेक्ट से लाया गया, तो opposition in the house of parliament सवाल पूछेगी कि आपने जीएसटी लाया, ओके ये जीएसटी नहीं, ये गब्बर सिंह टैक्स है, ये गुड्स एंड सर्विस टैक्स नहीं है, यहां आपने बिजनेसमैन वालों का परेशान कर दिया है, रेवेन्यू कलेक्शन नहीं हुआ है, prime minister in the house of parliament आइए और हमें जवाब दीजिए कि आपने कलेक्शन क्यों सही नहीं किया।
तो इस तरह से पूरी हिरार्की काम करती है कलेक्शन पे। तो डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट अकाउंटेबल होता है सीबीआईसी को, सीबीआईसी अकाउंटेबल होता है यहाँ पे finance minister, prime minister and prime minister accountable in the house of parliament, क्योंकि लॉ यहाँ पास हुआ है, इंप्लीमेंटेशन की जिम्मेदारी यहाँ पे गवर्नमेंट ने ली है। आपको ये बात समझी क्या? ओके, समझा होगा तो कहिए यस टाइप कीजिए। ओके, समझा होगा तो यस टाइप कीजिए प्लीज। अरे बोलो, समझा होगा तो यस टाइप करो फटाफट, ठीक है। तो यहाँ पे लेजिस्लेटिव ऑर्गन जो लॉ बनाता है, उसके बाद में एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन सेंट्रल गवर्नमेंट करती है, उसके नीचे डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू होता है और दो बोर्ड होते हैं, होते हैं सीबीडीटी एंड सीबीआईसी। एक ऑर्गन होता है जुडिशियल ऑर्गन, जिसे इंटरप्रिटेटिव ऑर्गन भी कहा जाता है, और ये भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है जीएसटी में, ओके, Indirect Taxes में। ये जुडिशियल ऑर्गन होता है कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट। ये बताइए इंडिया में कितने सुप्रीम कोर्ट है? <laughs> ये बताइए इंडिया में कितने सुप्रीम कोर्ट है? बहुत बेसिक सवाल है आपसे। यस बोलो। दस। भाई साहब <laughs> एक ही सुप्रीम कोर्ट है एट न्यू दिल्ली, ठीक है। तो लॉ ये कहता है decision of Supreme Court is a law unless change by parliament या लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट। एक बार फिर से मेरा स्टेटमेंट सुनना, decision given by Supreme Court is a law unless change by parliament और लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट। जब तक लोकसभा और विधानसभा उसको चेंज नहीं करती है वो लॉ होता है। उसके नीचे हाई कोर्ट्स होते हैं। हाई कोर्ट यहाँ पे स्टेट वाइज हो सकता है एक हो, या हो सकता है दो स्टेट मिला के एक हो, या हो सकता है एक स्टेट में दो हो, पर जनरली स्टेट वाइज एक होता है। कभी-कभी दो स्टेट मिला के भी एक हो सकता है, जैसे यहाँ पे ओके महाराष्ट्र गोवा एक हाई कोर्ट है, ठीक है, यहाँ पे पंजाब हरियाणा एक हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट। उसके नीचे होते हैं अपीलेट ट्रिब्यूनल्स और फिर होता है कमिश्नर अपील। ये अपीलेट ट्रिब्यूनल की हिस्ट्री समझ लो, शायद आपको किसी ने पहले शायद ही बताई होगी, आ, पर ये अपीलेट ट्रिब्यूनल की हिस्ट्री समझ लो। 1992 की बात है। पहले केसेस जो होती थी हाई कोर्ट के नीचे सिविल कोर्ट होता था और कमिश्नर अपील नहीं होता था, सिविल कोर्ट होता था। मतलब स्टेप ऐसी होती थी कि आपको अगर इनकम टैक्स में या Indirect Tax में कोई अपील फाइल करनी है तो वो अपील, पहली अपील सिविल कोर्ट के पास जाती थी, सिविल कोर्ट से हाई कोर्ट के पास जाती थी और हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट के पास जाती थी, ठीक है, इस तरह की हिरार्की थी। लेकिन सिविल कोर्ट में केसेस इतनी पेंडिंग पड़ने लगी क्योंकि सिविल कोर्ट के पास सिर्फ इकोनॉमिकल केसेस नहीं, बाकी बहुत सारी सोशल वगैरह केसेस होती है। तो ऐसे सिचुएशन में ओके सारा बर्डन सिविल कोर्ट पे आने लगा। So economical cases, civil civil cases, criminal cases वगैरह। तो यहाँ पे क्या हो जाता था, इकोनॉमिकल केस स्पेशली डीटी और idt की केस एक हियरिंग के बाद दूसरी हियरिंग एक एक दो दो साल बाद मिलती थी, इश्यूज पेंडिंग थे।
सिविल कोर्ट से बाहर निकलने को ही केस को 10 साल लग जाते थे, फिर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, तब तक रेवेन्यू गवर्नमेंट का अटका हुआ है। What about time value of money बेटा, what about time value of money? Okay, government का पैसा अटका हुआ है इसके अंदर, यहाँ असेसी भी परेशान है। तो फास्ट ट्रैक कोर्ट का प्रपोजल दिया गया 1992 में कि भाई क्यों ना इकोनॉमिकल लॉ के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाया जाए जो स्पेशली एक्ट में ही बनाए, बनाए। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ करता है फास्ट ट्रैक कोर्ट के लिए। और फिर बनाया गया अपीलेट ट्रिब्यूनल। ये जो अपीलेट ट्रिब्यूनल है पहले इनकम टैक्स में आया in the name of ITAT, income tax appellate tribunal. फिर एक एक्साइज में आया, सर्विस टैक्स में आया, एक्साइज सर्विस टैक्स कस्टम में सेस्टैट नाम से आया, C E S T A T, मतलब customs excise service tax appellate tribunal. और अभी जीएसटी में भी अपीलेट ट्रिब्यूनल पूरा बाय सेक्शन सेटअप किया गया है। इसके बेंचेस कैसे होते हैं हम अपील चैप्टर में पढ़ेंगे। और ये कहा गया कि अब इकोनॉमिकल केसेस जो है वो इकोनॉमिकल केसेस सिविल कोर्ट के पास नहीं जाएगी। ये एमसीक्यू क्वेश्चन सीएमए में एक बार पूछा गया था, यहाँ पे 2000 मेरे ख्याल से 14 या 15 में, कि क्या हम या Indirect Tax की केसेस सिविल कोर्ट के पास जा सकते हैं? नहीं, Indirect Tax की केसेस अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास ही जाएगी। ओके, और यहाँ जीएसटी में भी अपीलेट ट्रिब्यूनल क्रिएट किया है, कस्टम्स में अपीलेट ट्रिब्यूनल सेस्टैट के नाम से, जीएसटी में डायरेक्टली अपीलेट ट्रिब्यूनल के नाम से है। और छोटी केसेस को हैंडल करने के लिए, आई रिपीट, छोटी केसेस को हैंडल करने के लिए उसके नीचे और एक फिल्टर लगाया गया, कमिश्नर अपील्स। यानी अगर आपकी केसेस कुछ लिमिट तक है तो कमिश्नर अपील के पास जाएगी, कुछ लिमिट के ऊपर की अमाउंट होगी तो अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास जाएगी। अगर इनके डिसीजन से आप सेटिस्फाइड नहीं हो तो हाई कोर्ट के पास जाएंगे, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे। पर कब जाएंगे, कैसे जाएंगे, कौन से लिमिट पे जाएंगे, कौन से मैटर पे जाएंगे, ये पूरा डिस्कशन हमारा होगा in the chapter appeal. I hope आपको ये पूरा फ्लो समझ में आया होगा। और इनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ओके, जिसे हम जुडिशियल ऑर्गन, इंटरप्रिटेटिव ऑर्गन कहते हैं। वैसे आपने केसेस कब फाइल होती है, पर डिस्प्यूट कैसे क्रिएट होते हैं उसका एक बेस्ट एग्जांपल आपके साथ मैं डिस्कस करना चाहूंगा। एक मजेदार केस आपके साथ मैं लेना चाहूंगा। ओके, एक मजेदार केस आपके साथ लेना चाहूंगा। केस थी एक्साइज, एक्साइज की केस थी, पर बहुत ही मजेदार केस थी। ओके, वो हम डिस्कस करेंगे। एक्साइज का क्या केस था बताता हूँ। एक्साइज में मैं आपको बताऊं, <clears throat> ध्यान से सुना, कैलकुलेटर ऑरपैड कंपनी बना रही थी। ऑरपैड कंपनी का नाम सुना होगा आपने। ऑरपैड कंपनी कैलकुलेटर बना रही थी। एक ऐसे normal pocket calculator type calculator बन रहा था और एक कैलकुलेटर ऐसे बिग कैलकुलेटर बन रहे थे। ओके, ऐसे बिग कैलकुलेटर बन रहे थे। अब देखो, जहां तक देखा जाए तो यहां पे अगर हम बात करें तो एक्साइज में, एक्साइज में तब एक्साइज लॉ था, एक्साइज के केस ले रहा हूं। एक्साइज में टैरिफ में ये लिखा हुआ था पॉकेट कैलकुलेटर, पॉकेट कैलकुलेटर और ये पॉकेट कैलकुलेटर को रेट थे टेन परसेंट और अदर्स, अदर्स को रेट थे ट्वेंटी परसेंट। इस तरह से टैरिफ में रेट दिया हुआ था, पॉकेट कैलकुलेटर टेन परसेंट और अदर्स ट्वेंटी परसेंट। चलिए अब क्या हुआ, अब बताता हुआ ये कि ऑरपेट कंपनी ने यहाँ पे <clears throat> पॉकेट कैलकुलेटर बनाए, इस पे जो एक्साइज ड्यूटी लगाई और इनवॉइस में कस्टमर को पास ऑन की वो टेन परसेंट से की। लेकिन ये जो बड़े कैलकुलेटर्स है, समझ लो ये बड़ा कैलकुलेटर है, और ये बड़े कैलकुलेटर जो है ऑरपेट कंपनी ने इसको भी पॉकेट कैलकुलेटर में क्लासीफाई करके टेन परसेंट में क्लासीफाई करके एक्साइज ड्यूटी लगाया और वो भी बेचे दस परसेंट एक्साइज ड्यूटी लगा के। अब भाई साहब ओके, या एक्साइज डिपार्टमेंट की स्क्रूटिनी होगी और एक्साइज ड्यूटी ओके डिपार्टमेंट की स्क्रूटिनी हुई, एक्साइज डिपार्टमेंट ने सब रिकॉर्ड चेक किए, उनकी इनवॉइस फाइल चेक की और उन्होंने देखा कि ये बड़े कैलकुलेटर भी है, इन्होंने पॉकेट कैलकुलेटर टेन परसेंट एक्साइज लगाया। उन्होंने मैनेजर को पूछा क्या है, ओके इमेजिन करो सर्च चालू है कंपनी का, ये क्या है, ओके आपका बड़ा कैलकुलेटर पॉकेट कैलकुलेटर में कैसे क्लासीफाई होगा? नहीं, ये पॉकेट कैलकुलेटर क्लासीफाई नहीं हो सकता है, ये अदर्स में जाएगा और ये ट्वेंटी परसेंट में जाएगा, तो आपको एक्साइज ड्यूटी ट्वेंटी परसेंट लग जाएगी। और आपने ये जो है पिछले बहुत सालों से इसको दस परसेंट में क्लासीफाई किया हुआ है। अब एक्साइज में तब पांच साल थे कि आप लास्ट फाइव इयर्स का असेसमेंट ओपन कर सकते हो, उसके पहले का नहीं। और यहाँ पे जीएसटी में सेवेंटी टू मंथ्स है, जीएसटी में हम बाद में देखेंगे, पहले एक्साइज देख लेते हैं। तो पिछले पांच साल की केसेस ओपन की, सारे इनवॉइसेस ओपन किए और सारे इनवॉइसेस में दस परसेंट ड्यूटी बढ़ाया गया और यहाँ पे ओके ऑरपेट कंपनी पे नोटिस भेज दिया। शो कॉज, हाँ नोटिस बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, शो कॉज नोटिस जिसे कहा जाता है, प्रायर टू डिमांड, उसको दूसरा नाम डिमांड नोटिस भी होती है, मतलब डिमांड के पहले अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड। मराठी में अगर आपको पता होगा तो कारणे दाखवा, हिंदी में कारण बताओ कि हम आपके ऊपर एक्शन क्यों ना ले। तो शो कॉज नोटिस इशू कर दिया गया और वो इशू कर दिया गया ऑरपेट कंपनी पे। Show cause why not to increase your rate for big calculator at the rate twenty percent. Show cause why not to charge और demand increase duty on differential amount. लगभग पचास करोड़ का ड्यूटी इन्होंने पिछले पांच साल का निकाला और पिछले पांच साल का पचास करोड़ का ड्यूटी लगा दिया ऑरपेट कंपनी पे। शो कॉज में पूछा कि पचास करोड़ का ड्यूटी क्यों ना लगाया। Show cause why not to charge interest for the duty of last five years, दस करोड़ का इंटरेस्ट लगा दिया गया।
दस करोड़ का इंटरेस्ट लगा दिया गया। Show cause why not to charge penalty hundred percent of tax, GST में भी हंड्रेड परसेंट है, तो हंड्रेड परसेंट ऑफ एक्साइज यानी पचास करोड़ का ड्यूटी और पचास करोड़ की पेनल्टी आप पर क्यों ना लगाए, बिकॉज ऑफ फ्रॉड, आपने हमारे साथ फ्रॉड किया है। Show cause why not to confiscate your stock, जो अभी स्टॉक हमें मिल रहा है, ओके, इतना बड़ा पैसा तुम्हारे अगेंस्ट में है, ये स्टॉक हम कॉन्फिस्केट जब्त क्यों ना कर ले, लगभग यहां पे दो सौ करोड़ का स्टॉक पड़ा हुआ है, हम जब्त क्यों ना कर ले। Show cause why not to arrest you, हम आपको अरेस्ट क्यों ना करें। Show cause why not to charge confiscation fine against you. भाई साहब सिर्फ टैक्स यहां पे नहीं दिया, पूरी बारात आ गई, पूरी बारात आ गई। टैक्स था दूल्हा, ओके, टैक्स था दूल्हा, साथ साथ में interest, penalty, confiscation, confiscation fine या फिर अरेस्ट, पूरी बारात आ गई। इसलिए लोग हमें ये पूछते हैं इनकम टैक्स में या idt में कि सर लॉ तो पढ़ रहे हैं पर ये लॉ हमने फॉलो नहीं किया तो क्या होगा। वैसे तो कहो पता नहीं चला तो कुछ नहीं होगा, भगवान भी कुछ नहीं कर सकते अगर पता नहीं चला, पर जिस दिन भी पता चल गया तो गवर्नमेंट ऐसा डंडा मारेगी कि तुम्हारे डंडे से सौ लोग और डर जाएंगे। ओके, ऐसी बारात लाएगी कि दूसरा शादी करना ही भूल जाएगा। तो गवर्नमेंट जो है, ओके, दूल्हा होगा टैक्स और बाराती डांस करने वाले होंगे interest, penalty, fine, arrest, imprisonment. Okay, तो टैक्स भी गियो, इंटरेस्ट भी गियो, पेनल्टी भी गियो, गुड्स भी गियो, मैं भी गियो, मैं भी गियो। ये समझ में आया कि नहीं आया? तो सारा उड़ा के लेके जाएगी। इवन दो रिकॉर्ड हो रहा है, पर मैं ये कहना चाहूंगा <laughs> यहाँ पे फ्रॉड करना पाप नहीं है, पकड़े जाना पाप है। आप आरटीओ में जब सिग्नल तोड़ते हो, सिग्नल तोड़ना पाप नहीं है, पकड़े जाना पाप है। ओके, तो यहाँ पे ये सब स्क्रूटिनी में पता चलता है। ओके, स्क्रूटिनी में पता चलता है। सो दोस्तों, जहां तक देखा जाए पॉकेट कैलकुलेटर एंड अदर्स, तो यहाँ पे दे दिया नोटिस और पेट कंपनी के डायरेक्टर्स डर गए, ये क्या भाई, पचास हजार का टैक्स, पचास हजार की पेनल्टी, दस हजार, ओके पचास हजार नहीं, पचास करोड़ का टैक्स, ओके पचास करोड़ की पेनल्टी, दस हजार का, दस करोड़ का इंटरेस्ट, कॉन्फिस्केशन वगैरह, तो सवा सौ करोड़ का नोटिस आ गया। कंपनी ओके ऐसे डरते डरते नोटिस पकड़ रही है, अरे ये क्या हो गया, हमने तो पॉकेट कैलकुलेटर अदर तो सही कैलकुलेट किया था, ओके ये क्या हो गया। फिर वो ढूंढ रहे कि कोई एक्सपर्ट कंसल्टेंट, स्किल लेवल का नॉलेज है, भाई तूफान है एक्सपर्ट कंसल्टेंट, ऐसा कौन है। <clears throat> उनको पता चला पुणे में एक अच्छा कंसल्टेंट है, मैं मेरी बात नहीं कर रहा हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ। उनको पता चला पुणे में एक अच्छा कंसल्टेंट है, वो गए। अब एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मैं, वो गए यहाँ पे, और यहाँ जो है।
एक मिनट। ओके, तो अब जहाँ तक है आ, हम जो है बैठे ठीक है, और पेट कंपनी के डायरेक्टर है, मैं बैठा हूँ, मैंने नोटिस पढ़ी, अच्छा आपके ऊपर टैक्स भी, फिफ्टी, पेनल्टी वगैरह सब आ गया, बहुत डिफिकल्ट, बहुत डिफिकल्ट यहाँ पे। तो उन्होंने कहा सर कुछ करो यार, ओके नोटिस आया हुआ है, हमें रिप्लाई देना है इसके नोटिस का, अगर हमने इसका रिप्लाई थर्टी डेज में नहीं दिया तो डिमांड ऑर्डर दे देंगे। हाँ, अब एज अ कंसल्टेंट तो मैं ऐसे ही चलूँगा, डिफिकल्ट है, हर केस डिफिकल्ट होती है तो ही तो फीस मिलती है ना भाई। ओके, अगर इजी केस रहेगी तो फीस कहाँ से मिलेगी? कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे। मेरी फीस फाइव परसेंट होगी, जितना भी डिमांड है उसकी फीस मेरी फाइव परसेंट होगी। तो यहाँ पे <clears throat> कॉर्पोरेट कंपनी के डायरेक्टर ने कहा सर फीस का ब्लैंक चेक मैं रख रहा हूँ यहाँ पे, केस निकाल के दो बस। ओके, आपको केस निकालना है, डन। ओके, मैंने नोटिस लिया, रिकॉर्ड्स मंगवाए जो जो मुझे ज़रूरत थी, कैलकुलेटर, बड़ा कैलकुलेटर के सैंपल मंगवाए, ओके, और वो सैंपल वगैरह सब मैं देख रहा हूँ। फिर रात को सोच रहा हूँ यहाँ पे कि कैसे क्या किया जाए, कैसे प्रूव किया जाए कि यार ये अदर कैलकुलेटर जो बड़े कैलकुलेटर, ये पॉकेट कैलकुलेटर नहीं है, कैसे प्रूव किया जाए। मन में एक लड्डू फूटा, एक आइडिया आ गई, आइडिया आ गई, मन में एक लड्डू फूटा। दूसरे दिन मैंने डायरेक्टर को बुलाया, मैं तुम्हारे फैक्ट्री में आ रहा हूँ, ऑरपेट कंपनी के फैक्ट्री में गया, रियल केस है, रियल केस है, ऑरपेट कंपनी के, ओके, वहाँ पे गया फैक्ट्री में, मैंने डायरेक्टर के साथ बैठा, मैंने कहा ये बताओ कि अगर कोई एम्प्लॉय का हम ब्लेज़र सिलवाए और ब्लेज़र में बड़ा पॉकेट कर दे, बड़ा पॉकेट कर दे कि जिसमें ये जो है कैलकुलेटर जा सकता है, ऐसा बड़ा पॉकेट, ठीक है, ये कैलकुलेटर जा सकता है। तो आज ये एग्जाम्पल के लिए पहना मैंने <laughs> चलिए, तो बड़ा तो क्या होगा? तो वो कहा कि हाँ, उसने बुलाया एक एम्प्लॉय को, ए अरुण इधर आ, ओके ये तुझे कल ना मैं ब्लेजर सिलवा के दे रहा हूँ, सर जैसा करते वैसा करना। मैंने कहा देख एक ब्लेजर में बड़ा पॉकेट करना, हमारा रिप्रेजेंटेशन है चार दिन बाद, तो ऑफिसर के सामने मैं जो कहूँगा वो करना। तो वो बड़ा खुश हो गया, ओके चलो अच्छी बात है, रियल हुआ था ऐसा, अच्छी बात है। उसने ब्लेजर सिलवाया और बड़ा पॉकेट। अब मैंने ऑफिसर को रिप्रेजेंटेशन के लिए फैक्ट्री में बुलाया, या फिर मैं डिपार्टमेंट के ऑफिस में जाऊँगा, व्हाट इट में भी। मैंने कहा सर रिप्रेजेंट करना है, तो मैंने कॉल किया, सर आपने हमारे कंपनी के अगेंस्ट में केस लगाया है, नोटिस दिया हुआ है। उसने कहा हेलो हाँ विशाल सर कैसे हो? <clears throat> पहचान तो होती है ना भाई, हाँ विशाल सर कैसे हो? मैंने कहा हाँ सर बहुत बढ़िया हो। अच्छा केस आपने लिया, अरे वो केस बहुत क्लियर है यार, बड़े अदर कैलकुलेटर टेन परसेंट में कैसे हो सकते हैं, पॉकेट थोड़ी है, अदर कैलकुलेटर बिग कैलकुलेटर है उनके, ओके वो ट्वेंटी परसेंट में जाएंगे, आप क्यों केस लेते हो ऐसा, वो हार जाएगा केस। सर प्लीज़ अब क्लाइंट है सर, करना पेट पानी के लिए कुछ तो करना पड़ता है। ओके मैंने केस ले लिया, ओके मैंने केस लिया, मैंने कहा कि सर तो करना तो पड़ता है। यहाँ पे तो अब ऐसे सिचुएशन में <clears throat> यहाँ ध्यान से देखिएगा, सॉरी बेटा जस्ट मिनट, हाँ, तो मैंने कहा कि सर यहाँ पे जहाँ तक देखा जाए तो आ, सर केस तो लेना पड़ता है। अब इमेजिन करो वहाँ जो है ऑफिसर आ गया और ऑफिसर के साथ मेरा डिस्कशन चल रहा है, इधर ऑफिसर है इमेजिन करना और इधर मैं हूँ। मैंने कहा सर ये जो कैलकुलेटर है ना, ये कैलकुलेटर पॉकेट कैलकुलेटर है। इधर ऑफिसर ने कहा आ, सर ये पॉकेट कैलकुलेटर कैसे हो सकता है, ओके बड़ा कैलकुलेटर है, पॉकेट में कैसे जाएगा। मैंने कहा सर फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप पूरा टेरी पढ़ लोगे तो pocket word is not defined in the act, pocket word define ही नहीं है और सच में डिफाइन नहीं था पॉकेट वर्ड। तो ऑफिसर ने कहा yes pocket word is not defined, पर पॉकेट कैलकुलेटर मतलब छोटे कैलकुलेटर हो गए, ओके स्मॉल कैलकुलेटर हो गए। सर यहाँ पे पॉकेट वर्ड अगर डिफाइंड नहीं है, ध्यान से सुनिएगा, पॉकेट वर्ड अगर डिफाइंड नहीं है तो ये कैलकुलेटर भी यहाँ पे पॉकेट कैलकुलेटर हो सकता है, पॉकेट कैलकुलेटर हो सकता है। ऑफिसर ने कहा how Vishal sir please explain. मैंने ओके वो एम्प्लॉय को बोला है अरुण इधर आ, सर को ये बता कि ये कैलकुलेटर पॉकेट कैलकुलेटर कैसे हो सकता। अरुण ने लिया और उसने पहले से पॉकेट बड़ा करके लाया और ये पॉकेट में रॉकेट, ओके, तो उसने ये जो है यहाँ पे पॉकेट कैलकुलेटर ओके यहाँ पे डाला और कहा, और जैसे ही उसने अपने पॉकेट में ये कैलकुलेटर डाला, मैंने कहा see sir we can put this calculator in the pocket, that means it's a pocket calculator, applicable rate should be 10%, that's all. Applicable rate should be 10%. Officer ने कहा अरे विशाल सर यहाँ पे ये जो कैलकुलेटर है आपने पॉकेट पहले से ही बड़ा ओके बना के लाया उसमें डाला। मैंने कहा sir pocket word is not defined in the act. ये कहाँ लिखा हुआ है कि पॉकेट 12 बाय 12 सेंटीमीटर होना चाहिए, ये कहाँ लिखा है कि पॉकेट की साइज ये होनी चाहिए। तो जब वर्ड डिफाइंड नहीं है तो this is also pocket calculator, that's all. Officer नहीं माना, no no I am not agree with this. Okay even though pocket word is not defined but we have to take a reasonable okay यहाँ पे मीनिंग ऑफ द पॉकेट। मैंने कहा no sir, okay if this word is not defined this calculator is also pocket calculator, ये पॉकेट में जा सकता है और यहाँ पे इसका रेट 10% होगा। That means whatever the notice you have issued is completely not as per law, you have to withdraw this notice, this is my representation.
जहां तक देखा जाए वो नहीं माना, उसने ऑर्डर दे दिया कि I am not agree with your what is the representation given by you and now differential duty is payable, penalty and interest is payable, that's all. भाई साहब अब ऑर्डर आ गई, ऑर्डर आ गई, मैं इससे सेटिस्फाइड नहीं हूं। जब पॉकेट वर्ड एक्ट में ही डिफाइन नहीं था तो मैं इससे बिल्कुल सेटिस्फाइड नहीं हूं। ओके, मुझे ये ऑर्डर चैलेंज करना है, मेरे साथ इनजस्टिस हुआ है। ओके, और ये चैलेंज करने के लिए अब थर्ड ऑर्गन आता है और वो third organ judicial organ, appellate tribunal. तो मैं अपील फाइल करूंगा ट्रिब्यूनल के पास, फिर हाई कोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट। और ये आउटपैड की केस रियली सुप्रीम कोर्ट में गई। मैंने तो मेन मेन पॉइंट्स आपको बताए, बहुत सारे कंटेंशंस रखे गए थे। ओके, रियली सुप्रीम कोर्ट में गई और सुप्रीम कोर्ट में ये बात पे डिस्कशन हुआ। ओके, सुप्रीम कोर्ट में ये बात पे डिस्कशन हुआ कि ये पॉकेट कैलकुलेटर है या नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इवन दो ये पॉकेट डिफाइंड नहीं है, लेकिन as per general practice rules of interpretation of tariff अगर हम ले तो मोर स्पेसिफिक यहाँ पे स्मॉल कैलकुलेटर को ही पॉकेट बोला जाता है, बिग कैलकुलेटर को पॉकेट नहीं बोला जाता है। इसलिए यहाँ पे ये बड़ा कैलकुलेटर पॉकेट में क्लासीफाई नहीं होगा। And assessee lost that case. लेकिन असेसी का फायदा ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ये माना कि इसने फ्रॉड नहीं किया, इंटरप्रिटेशन गड़बड़ हो सकता है, इसलिए ये केस फ्रॉड की नहीं मानी जाएगी, इसलिए पेनल्टी नहीं लगेगा, सिर्फ इंटरेस्ट लगेगी, पेनल्टी नहीं लगेगा, कॉन्फिस्केशन नहीं होगा, फाइन नहीं लगेगी। हाँ, इसको टैक्स और इंटरेस्ट देना पड़ेगा। आई होप आपको ये केस समझा होगा। समझा होगा तो प्लीज बताओ, ये केस समझा होगा तो प्लीज बताओ, यस और नो। समझा होगा तो प्लीज बताओ। ओके, ये तो ये था रिगार्डिंग टू यहाँ पे the role of judicial organ. पर मैंने ये केस आपको क्यों बताया, और बहुत ही initial starting first page first lecture में आपको मैंने ये केस बताया है, क्यों? इससे आप बहुत कुछ सीखे कि कैसे लॉ का इंटरप्रिटेशन होता है, किस तरह से पॉइंट्स अपने रखने पड़ते हैं। ऐसी बहुत सारी बातें धीरे धीरे मैं आपको जीएसटी में बताते जाऊंगा। ओके, ऐसी बहुत सारी बातें हम यहाँ देखेंगे। तो जहाँ तक देखा जाए यहाँ पे ये हमने देखा एडमिनिस्ट्रेशन इन इंडिया, तीनों ऑर्गन, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये चार्ट, ओके, आपको अपने नोटबुक में बहुत सारे चार्ट्स ड्रॉ करने हैं, उसमें ये भी चार्ट आपको ड्रॉ करना है। ओके, ये भी चार्ट ड्रॉ करना है और आपके लॉगिन में ये चैप्टर होने के बाद इसका स्क्रीनशॉट का एक हैंड रिटन नोट्स बनाया जाएगा और आपके लॉगिन में भी शेयर कर दिया जाएगा। पर आप ड्रॉ करो, मैं तब तक नहीं देने वाला हूँ, आप ड्रॉ करो। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। डन। स्क्रीनशॉट के लिए आपके पास अगर आप लैपटॉप में देख रहे होगे दूसरा मोबाइल से ले लेना। ओके, अगर आपके पास मोबाइल नहीं होगा, <clears throat> अगर आपके पास मोबाइल नहीं होगा, सॉरी आप मोबाइल में देख रहे होगे तो दूसरे मोबाइल से लो, जो भी है।
चलो आ जाइए इंट्रोडक्शन टू जीएसटी। आ जाते हैं जीएसटी के थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन में। GST is a significant indirect tax reform in India. अच्छी बात है, बता दिया भाई। 2017 में एक बहुत बड़ा रिफॉर्म हुआ था that consolidates various taxes like excise duty, service tax, VAT, CST, luxury tax, entertainment tax and entry tax. ठीक है, बहुत सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस को सबस्यूम करके जीएसटी बना। GST and VAT are often used interchangeably with GST encompassing both goods and services. GST भी एक वैट बेस्ड टैक्स है, वैट एक सिस्टम है, वैल्यू एडेड टैक्स। जीएसटी भी वैट बेस्ड टैक्स है। पहली बार जीएसटी फ्रांस में ओके इंट्रोड्यूस हुआ था और 160 countries are have implemented some form of VAT और GST because it is an effective and transparent way to generate revenue. देखेंगे हम आगे। Okay, many countries have a unified GST system. Uh, unified GST system. Federal countries like Brazil, Canada और हमारा इंडिया। ओके, इंडिया में भी ड्यूअल जीएसटी सिस्टम है। ओके, ड्यूअल मतलब जीएसटी दो पार्ट में डिवाइड हुआ है, central and state. India adopted dual GST model due to its federal structure. The idea of GST in India was initiated in 2000. बाप रे, आइडिया 2000 में रखी गई थी और 2017 में जीएसटी आया। देखिए हमारी जीएसटी की इम्प्लीमेंटेशन, हमारा जीएसटी छोड़ दो, हमारे गवर्नमेंट की इम्प्लीमेंटेशन ताकत देखिए, 17 साल लग गए जीएसटी लाने को। The gain momentum in 2014 when Constitution Bill 2014 was tabled in Parliament. जब बीजेपी गवर्नमेंट आई तो मोमेंटम आया इसको, ओके, जीएसटी को। Lok Sabha passed the bill in 2015 and Rajya Sabha in 2016. After ratification by more than 50% of state, it became a constitutional amendment in 2016 and that was the 101st amendment. 2016 में ओके 101st amendment हुई, हमारा संविधान अमेंड किया गया जीएसटी लाने के लिए और फिर 2017 में जो है जीएसटी लाया गया। ओके, नाउ जो भी चीज़ मैंने यहाँ कही है स्टेप बाय स्टेप इसको मैं और डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। चलिए, ये एक फ्लो दिया है जीएसटी का, कैसे डेवलपमेंट हुआ, जेनेसिस ऑफ जीएसटी, ये तो आप कर सकते हो। अब आ जाओ आप taxes to be subsumed in GST. अगर हम जीएसटी में टैक्सेस की बात करें, कौन-कौन से टैक्सेस सबस्यूम हुए हैं?
रीड करके जाना, कुछ नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू आपको पता होना चाहिए फाइनल लेवल पे, ठीक है। सेंट्रल लेवल पे excise duty, additional duty of excise, excise duty levied under medicinal and toilet preparation, जितनी भी अलग अलग एक्साइज ड्यूटी थी, additional duties of customs, ACD, हाँ एसीडी को अब आईजीएसटी के नाम से जाना जाता है, एसीडी 37, एसीडी 39, इनको आईजीएसटी के नाम से भी जाना जाता है। Service tax, central sales tax, surcharge और सेसेस। तो ये सेंट्रल लेवल पे सारी excise duty, additional custom duty, service tax, central sales tax और सरचार्ज एंड सेस, अब ये जीएसटी में सबस्यूम हो गए, मतलब अब ये अलग से नहीं लगेंगे। हाँ आगे मैं बताऊंगा कि एक्साइज ड्यूटी कुछ लिमिटेड गुड्स पे अलग से लग सकती है। ओके, क्यों? क्योंकि एक्साइज ड्यूटी कंप्लीटली ओमिट नहीं किया, कुछ गुड्स पे आज भी एक्साइज ड्यूटी रहती है, ओके लगती है, मैं आपको बताऊंगा। तो ये जो है सेंट्रल लेवल के टैक्सेस जीएसटी में उन्होंने ऐड कर दिए। अब जीएसटी लगेगा तो ये टैक्सेस नहीं लगेंगे। और स्टेट लेवल पे state VAT, sales tax, purchase tax, entertainment tax, हाँ एंटरटेनमेंट टैक्स भी सबस्यूम किया other than those levied by local body, इसको अंडरलाइन करना, इस पे डिस्कशन हमारा होगा। Other than those levied by local body, luxury tax, entry tax, lottery betting and gambling tax, इसको भी अंडरलाइन करना, ये भी आगे हमें काम आएगा। Tax on advertisement, surcharge and cesses. तो स्टेट वालों ने भी जो जो भी टैक्सेस गुड्स और सर्विसेज के हैं, ओके, एक टैक्स छोड़ के जो लोकल बॉडी का एंटरटेनमेंट टैक्स है, बाकी सब टैक्सेस जीएसटी में सबस्यूम कर दिए। मतलब अब जीएसटी लगेगा तो ये टैक्सेस नहीं लगेंगे। ओके, और सबस्यूम करने के बाद जीएसटी जो है मेनली ड्यूअल मॉडल में लाया गया, सारे टैक्सेस सबस्यूम हो गए। अब जीएसटी जो है आपको लगेगा, और जीएसटी ड्यूअल मॉडल में लाया गया सीजीएसटी और एसजीएसटी। उसके बाद में आईजीएसटी एक कॉन्सेप्ट इंडिया ने डेवलप किया, integrated goods and service tax. IGST मतलब क्या? Integrated goods and service tax. नाम तो आपको पता ही होगा, central goods and service tax, state goods and service tax, UT union territory goods and service tax, IGST integrated goods and service tax. Okay, ये टैक्स लगाया गया। एक और टैक्स आएगा जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे, GST compensation to state cess act, जिसको हम जीएसटी सेस कहते हैं। जीएसटी आने के बाद कुछ स्टेट्स को डर था कि हमारा रेवेन्यू कम हो सकता है। क्यों? क्योंकि उसमें क्रेडिट एलिजिबिलिटी बढ़ गई थी। पहले ओके जो गुड्स के क्रेडिट जहाँ तक है सर्विस प्रोवाइडर को नहीं मिलते थे, एक्साइज और वैट के, सॉरी वैट के क्रेडिट सर्विस प्रोवाइडर को नहीं मिलते थे, या फिर ट्रेडर को एक्साइज के क्रेडिट नहीं मिलते थे, पहले ये प्रॉब्लम था। लेकिन अब जीएसटी आने के बाद लॉ यूनिफॉर्म हो गया, one nation one tax one market पे आ गया, सबके क्रेडिट्स अलाउ हो गए। तो वो केस में कुछ स्टेट को डर था कि क्रेडिट ज्यादा अलाउ होने की वजह से हमें लॉस हो सकता है। तो गवर्नमेंट ने एक डिसीजन लिया कि चलिए कुछ नोटिफाइड गुड्स पे, आई रिपीट द वर्ड, कुछ नोटिफाइड गुड्स पे एक्स्ट्रा जीएसटी लगाया जाएगा, जिसका नाम होगा GST cess, GST compensation to state cess act.
जो लग्जरी गुड्स है या पब्लिकली डोमिनेटेड गुड्स है, लग्जरी गुड्स में कार्स आती है वगैरह, जो ओके यहाँ पे 50 लाख के ऊपर की कार्स है, या फिर जहाँ तक देखा जाए लग्जरी कार समझ लो। और दूसरा उन्होंने यहाँ टोबैको, सिगरेट ऐसे कुछ गुड्स नोटिफाई किए जिसके ऊपर इन एडिशन टू जीएसटी आपको जीएसटी कंपेंसेशन सेस भी लगेगा, यानी दो टैक्स जीएसटी के लगेंगे। इससे जो पैसा रिकवर होगा वो उन स्टेट में बांटा जाएगा जो स्टेट को जीएसटी आने से लॉस हुआ। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में लॉस हुआ, अब बहुत सारे लॉस कवर हो गए। शायद हो सकता है फ्यूचर में ये जो एक्ट है, क्योंकि इनिशियली ये 5 साल के लिए लाया गया था, लेकिन अब ये जो एक्ट है, ये एक्ट जो है अब गवर्नमेंट फ्यूचर में विड्रॉ कर ले, पर अभी तो जीएसटी कंपेंसेशन सेस है ओके स्टेट को कंपेंसेट करने के लिए। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट, कौन कौन से टैक्सेस आज भी लगते हैं, मतलब जीएसटी में सबसिम नहीं हुए, मतलब, मतलब जीएसटी लगे या ना लगे ये टैक्सेस तो लगेंगे। कौन सा? प्रॉपर्टी टैक्स और स्टैम्प ड्यूटी। इमूवेबल प्रॉपर्टी पे जीएसटी नहीं आता है, तो ऐसे केस में <clears throat> यहाँ पे इमूवेबल प्रॉपर्टी गुड्स के डेफिनेशन में कवर नहीं होती है और शेड्यूल 3 में वो सप्लाई नहीं माना जाता है सेल ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। इसलिए आपके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी या प्रॉपर्टी टैक्स जैसे पहले था वैसे कंटिन्यू रहेगा। लेकिन रेंट पे तो आता है भाई, रेंट पे तो जीएसटी भी आता है, तो रेंट एग्रीमेंट जब होते हैं तो स्टैम्प ड्यूटी भी लगती है और यहाँ पे जीएसटी भी लगता है। कुछ टैक्सेस जीएसटी लगे या ना लगे उससे कोई लेना देना नहीं है, आज भी कंटिन्यू है, जीएसटी में मर्ज नहीं हुए हैं। प्रॉपर्टी टैक्स और स्टैम्प ड्यूटी, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, हाँ कुछ ऐसे गुड्स जो आज भी एक्साइज में है, एक्साइज ड्यूटी ऑन अल्कोहल जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे, basic custom duty, excise duty on petrol और डीजल, ओके तो आज भी यहाँ इसके ये कंटिन्यू है। बेसिक कस्टम ड्यूटी तो इंडिया का पार्ट बनने के चार्जेस है, इंपोर्ट के चार्जेस है, वो कैसे मर्ज हो सकती है, वो नहीं मर्ज होगी। एक्साइज ड्यूटी ऑन अल्कोहल और पेट्रोल डीजल जो आज भी एक्साइज में कंटिन्यू रखे गए, वैट में कंटिन्यू रखेंगे, जिसके बारे कंटिन्यू रखे गए, जिसके बारे में आगे बात करेंगे। तो ये टैक्सेस जीएसटी में सबसिम नहीं हुए। उसके बाद में next principle of GST. Okay, GST is destination based tax, पहला principle. Okay, GST is destination based tax, story line से समझ लो, और मैं इसको आगे और अच्छे से, मैं जो भी अभी पढ़ रहा हूँ आगे आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, डोंट वरी, मैं बैठा हूँ भाई। जीएसटी में तो हमें आउट ऑफ 80 70 लेना है, मतलब लेना है, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। 70 और कस्टम में हमें लेना है, ऐसा हम अब 80 जाने वाले हैं। तो अब यहाँ पे देखो, GST is destination based tax. अगर आपको पता होगा तो जीएसटी जो है दो इसमें डिवाइड होता है, intra state and inter state. Intra मतलब आपने स्टेट के अंदर सेल किया और इंटर मतलब आपने एक स्टेट से दूसरे स्टेट में सेल किया।
थोड़ा जो मैं कह रहा हूं कॉन्सेप्ट को कैच करना। यहाँ पे इंट्रा स्टेट मतलब आपने इनसाइड द स्टेट सेल किया, मतलब विद इन अगर आप स्टेट करते हो, मतलब ये स्टेट के डेस्टिनेशन पे सेल करते हो, तो आपने इसी स्टेट के डेस्टिनेशन पे सेल किया तो आपको सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा, ये आपको पता है। आपने यूनियन टेरिटरी में सेल किया तो सीजीएसटी और यूटीजीएसटी लगेगा। और आपने अगर इंटर स्टेट सेल किया तो आपको आईजीएसटी फुल रेट से लगेगा। तो आपको जो आईजीएसटी फुल रेट से लगेगा बेटा, तो आईजीएसटी का आप पे कर देते हो गवर्नमेंट, पर गवर्नमेंट वो आईजीएसटी को डिवाइड करती है, गवर्नमेंट वो आईजीएसटी को डिवाइड करती है और गवर्नमेंट वो सेंट्रल और स्टेट में बांटती है। आपको आईजीएसटी फुल रेट से ही पे करना पड़ता है, पर गवर्नमेंट उसको डिवाइड करती है और गवर्नमेंट ये जो डिवाइड करती है वो आईजीएसटी टोटल आपसे कलेक्ट कर लेती है और उसका आधा हिस्सा सेंट्रल रखती है और आधा हिस्सा स्टेट को देती है। अगर मैंने महाराष्ट्र से गुजरात सेल किया, सुनना ध्यान से, अगर मैंने महाराष्ट्र से गुजरात सेल किया तो क्या लगेगा? आईजीएसटी फुल रेट से लग जाएगा। आईजीएसटी, अगर जीएसटी का रेट 18% है तो मुझे पूरा 18% से आईजीएसटी देना पड़ेगा, और अगर इंट्रा होगा तो मुझे हाफ ऑफ देना पड़ता है, सीजीएसटी 9%, एसजीएसटी 9%। मैंने 18% का आईजीएसटी प्लेस ऑफ सप्लाई बता दिया गुजरात, और प्लेस ऑफ सप्लाई गुजरात बताने के बाद 18% पूरा गवर्नमेंट को पे कर दिया। अब ये आईजीएसटी मैंने गवर्नमेंट को दिया, गवर्नमेंट उसको डिवाइड करती है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है। गवर्नमेंट 50% सेंट्रल लेती है, 50% स्टेट लेता है। अब यहाँ पे वो जो 50% है वो कौन से स्टेट को देगा, क्योंकि गवर्नमेंट के सामने दो स्टेट आएंगे, महाराष्ट्र और गुजरात। तो जीएसटी डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, इसलिए वो 50% का रेवेन्यू जो है ओके सेंट्रल गवर्नमेंट गुजरात को बांटेगी जो आपका प्लेस ऑफ सप्लाई है। इसलिए प्लेस ऑफ सप्लाई लिखना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। वो गुजरात को बांटेगी वो 50% रेवेन्यू। आई क्या बात आपको समझ में? तो जहां तक देखा जाए, ध्यान से सुनिएगा, जहां तक देखा जाए यहां पे जिस डेस्टिनेशन पे आपका गुड्स जा रहा है उसको रेवेन्यू मिलता है, महाराष्ट्र को कुछ नहीं मिलता है। क्यों गुजरात को दिया गया? क्योंकि गुजरात आगे इस आईजीएसटी का क्रेडिट उसके एसजीएसटी में दे सके, क्योंकि आगे अगर सीजीएसटी एसजीएसटी लगता है इसी कंसाइनमेंट पे, क्योंकि आगे अगर बेचा जाएगा तो आईजीएसटी का क्रेडिट कंटिन्यू रह सके, इसलिए ये डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स माना जाता है। पहला पॉइंट हमने देखा। GST is a VAT, GST भी वैल्यू एडेड टैक्स सिस्टम है। वैट ये टैक्स नहीं है, ये एक सिस्टम है। GST is value added tax underline applied to a supply which includes manufacture और sale of goods and provision of service. ये भी वैट बेस्ड सिस्टम है। GST continuous chain of tax rate, GST में भी आपको आईटीसी अलाउ किए गए।
आपके हर परचेसेस का आईटीसी आपके आउटवर्ड में अलाउ किए। आप गुड्स परचेस करो या सर्विस परचेस करो, कुछ भी परचेस करो, आपके आउटपुट टैक्स में उसके क्रेडिट मिल जाते हैं। हर लेवल पे क्रेडिट मिल जाता है। Manufacturer to wholesaler, wholesaler to sorry manufacturer to distributor, distributor to wholesaler, wholesaler to retailer, retailer to retailer to ultimate consumer. Okay, हर स्टेज पे आउटपुट टैक्स लगते जाएगा और इनपुट टैक्स के क्रेडिट आपको मिलते जाएंगे। Okay, GST credit, each supplier in the supply chain, each supplier in the supply chain can claim a credit of GST paid on their purchases, offsetting against the GST they owe to goods and services they supply. जो आउटवर्ड सप्लाई करेंगे उसके ओके इनपुट सप्लाई के उनको क्रेडिट्स मिलते जाएंगे। Burden ultimately on final consumer होगा, जो भी अल्टीमेट कंज्यूमर होगा, जैसे पूरे चेन में मैन्युफैक्चरर से डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर, जीएसटी आगे पास ऑन होते जा रहा है, क्रेडिट मिलते जा रहा है, and entire burden is on ultimate consumer. और क्रेडिट देने की वजह से आपके जो कैस्केडिंग इफेक्ट है, ये कैस्केडिंग इफेक्ट इसमें कम हो जाते हैं। तो ये कुछ बेसिक प्रिंसिपल थे जीएसटी के। सर एग्जाम के हिसाब से कितना इंपॉर्टेंट है फाइनल लेवल पे नहीं पूछेंगे, ये सब इंटर के क्वेश्चंस हैं। ओके, वो explain the principles of GST and etcetera आपको नहीं पूछेंगे, लेकिन आज का हमारा पहला इंट्रो लेक्चर है, हम जो भी आपने पढ़ा उसको रिवाइज कर लेते हैं और कॉन्सेप्ट को थोड़ा एडवांस लेवल पे लेके जाते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों यहाँ पे अभी हम ब्रेक लेते हैं, आगे का डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे ब्रेक के बाद। ठीक है, चलो।
चलिए बेटा, तो आगे जीएसटी का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आ, यहाँ पे हम कहाँ पे कौन से पॉइंट पे थे, चलो देख लेते हैं। Framework of GST as introduce in India. GST India में ड्यूअल मॉडल में लाया गया। थोड़ा मैं, मैंने इस पे 2004 से ट्रैक रखा था, इसलिए उसका हिस्ट्री आपको बता देता हूँ। मुझे पता है कि 2007 के बजट में, वो बजट मैंने सुना था 2007 का, पी चिदम्बरम जो फाइनेंस मिनिस्टर थे, और उन्होंने ये कहा था कि हम जीएसटी जो लाएंगे वो नेशनल मॉडल में ला सकते हैं। नेशनल मॉडल मतलब पूरे इंडिया में जीएसटी स्प्लिट नहीं होगा सीजीएसटी और एसजीएसटी में, ओके, क्योंकि केलकर कमेटी का रिपोर्ट था कि भाई एक सिंगल मॉडल में जीएसटी लाओ और पूरा पैसा सेंट्रल कलेक्ट करेगी और पूरा पैसा सेंट्रल कलेक्ट करने, करने के बाद वो स्टेट को बांटेगी। तो एक सिंगल जीएसटी रेट टैक्स लगा दो, ओनली जीएसटी, कोई उसमें ड्यूअल नहीं, सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी नहीं, ओके, कोई ऐसा डिवाइडेशन नहीं, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं, बहुत ही simplified law, okay, only GST लगेगा। और जीएसटी के बाद जो है यहाँ पे टोटल पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करेगी और टोटल पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करने के बाद सेंट्रल और स्टेट में बांटेगी। सारे स्टेट अगेंस्ट पे चले गए, सारे स्टेट ने कहा खबरदार ऐसा किया तो, मतलब पहले पैसा सेंट्रल के पास आएगा और बाद में स्टेट को उसमें से बांटा जाएगा। नाम आए ना, हमें कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि बहुत सी बार सेंट्रल में बीजेपी होती है, स्टेट में आप होती है, स्टेट में ममता बनर्जी होती है, तृणमूल कांग्रेस होते हैं, तो पैसे सेंट्रल से पैसा आया नहीं तो करेंगे क्या, ओके, किसके अगेंस्ट में तलवार उठाएंगे। इसलिए स्टेट वालों ने कहा नहीं, टीटीएमएम करते हैं, तू तेरा मैं मेरा, जब भी ट्रांजेक्शन होगा तो हम तब के तब 50-50% में भी डिवाइड कर लेंगे, टीटीएमएम करेंगे। टीटीएमएम मतलब हम ट्रांजेक्शन पे ड्यूअल मॉडल में जीएसटी लाएंगे जिसमें सीजीएसटी और एसजीएसटी आएगा। हाँ, ये तो बात क्लियर होगी कि सीजीएसटी एसजीएसटी आएगा, लेकिन फिर जब इंटरस्टेट होगा वो केस में क्या करेंगे, तो वो केस में फिर स्टेट माना कि आईजीएसटी लगाओ, integrated goods and service tax लगाओ और पैसा सेंट्रल के पास जाने दो और बाद में सेंट्रल डेस्टिनेशन स्टेट को बांटेगी, सेंट्रल डेस्टिनेशन के स्टेट को बांटेगी।
चलिए, तो ड्यूअल मॉडल में यहाँ पे जीएसटी लाया गया। <clears throat> India follows dual GST model due to its federal structure. Okay, federal structure की वजह से dual GST model. Both central and state government levy GST on taxable supplies of goods or services within the state or union territory. यानी दोनों गवर्नमेंट एक साथ टैक्स लगाएगी। Next, this result in concurrent taxation by center and state, meaning they simultaneously they simultaneously tax goods and services. GST is applicable across India, including Union Territory of Jammu and Kashmir. Okay, Jammu and Kashmir की यूटी वगैरह होगी तो वहाँ पे भी जीएसटी लगेगा। हम यूनियन टेरिटरी पे आगे बात करेंगे। चलिए, उसके बाद में जीएसटी के टाइप्स यहाँ दिए हैं, ये तो आपको बहुत अच्छे से पता है। CGST central goods and service tax, जो सेंट्रल गवर्नमेंट रेवेन्यू कलेक्ट करती है। <clears throat> SGST levied and collected by state government. UTGST जो है तो यहाँ पे सीजीएसटी और यूटीजीएसटी तो यूनियन टेरिटरी कलेक्ट करता है। सिंपल वर्ड में आपको ये बताऊँ कि अगर ट्रांजैक्शन इंट्रा होते हैं यूटी में, चंडीगढ़, चंडीगढ़ में ट्रांजैक्शन इंट्रा होते हैं तो वहाँ एसजीएसटी नहीं लगता है, वहाँ सीजीएसटी और यूटीजीएसटी लगता है। अंडमान निकोबार इंट्रा ट्रांजैक्शन होता है तो वहाँ सीजीएसटी और यूटीजीएसटी लगता है। <clears throat> आई बात आपके समझ में? सीजीएसटी और यूटीजीएसटी लगता है। इन सिंपल वर्ड मेरा आपको ये कहना है यहाँ पे कि ट्रांजे आपका आइदर एसजीएसटी लग सकता है या यूटीजीएसटी लगता है। ओके, इंट्रास्टेट सप्लाईज होगी तो अंडरलाइन करो, सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा। इंटरस्टेट सप्लाई होगा तो आपको IGST integrated goods and service tax लगेगा, which is a sum of CGST और एसजीएसटी। बहुत बेसिक है, पता होगा आपको। जैसे जीएसटी का रेट यहाँ पे 18% अज्यूम करते हैं, तो अगर हम जीएसटी का रेट 18% का ओके करते हैं और आपका सप्लाई इंट्रा होता है तो ये 50-50% में डिवाइड हो जाता है, सीजीएसटी 9% और एसजीएसटी 9%, ऐसे 50-50% में डिवाइड हो जाता है। और अगर आप सेल इंटरस्टेट करते हो तो इंटरस्टेट में आपको लगता है IGST, and IGST is the sum of both CGST और एसजीएसटी, यानी आपको आईजीएसटी 18% से गवर्नमेंट को पे कर देना पड़ता है। आपका काम खत्म, आप गवर्नमेंट को आईजीएसटी 18% से पे कर दोगे और फिर गवर्नमेंट के पास पैसा आने के बाद गवर्नमेंट उस रेवेन्यू को सेंटर और स्टेट में डिवाइड करेगी। ओके, सेंटर वो गवर्नमेंट करेगी, वो आपका काम नहीं है। आपका काम है पूरा टैक्स आईजीएसटी गवर्नमेंट को दे देना। गवर्नमेंट उसको सेंटर और स्टेट में डिवाइड करती है, और स्टेट कौन से स्टेट को देती है, तो जो आपने पीओएस बताया, मतलब जो डेस्टिनेशन स्टेट है, क्योंकि जीएसटी डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, इसलिए आपका डेस्टिनेशन स्टेट जो है अगर गुजरात होगा तो वो रेवेन्यू गुजरात गवर्नमेंट को दिया जाएगा। I hope you understood. Okay, yes और नो तो बोलिए यस सर, समझ में आया। ये था intra state supply. Okay, next legislative framework. Okay, ये देख लेते हैं।
There is a single legislation CGST for levying central goods and service tax. जहां तक हम देखें तो पूरे इंडिया में एक ही जो है जीएसटी एक्ट पास हुआ है जिसका नाम है सीजीएसटी, जो पूरे इंडिया के लिए है। हाँ, अब union territory without legislature Andaman Nicobar island, Lakshadweep, Dadra Nagar Haveli, जो यूटीज है, ओके, वहां पे यूटीजीएसटी एक्ट पास हुआ है। जो स्टेट है वहां एसजीएसटी एक्ट पास हुआ है। ओके, जो स्टेट है वहां SGST, state and union territory with their own legislature, जहां ओके विधानसभा है, including Delhi, Jammu and Kashmir and Pondicherry. मैं इसके बारे में थोड़ा आगे बात करूंगा, इसके बारे में थोड़ा आगे बात करूंगा, including Delhi, Jammu and Kashmir and Pondicherry. तो जहां तक देखा जाए तो यहाँ एसजीएसटी लॉ यहाँ अप्लीकेबल रहेगा। अब अगर हम स्ट्रक्चर देखें, अगर हम यहाँ पे स्ट्रक्चर देखें, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, तो आ, हम्म, इंडिया का अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो सारी यूटीज है, यूनियन टेरिटरी है, सारी यूटी है, ध्यान से सुनना। और ये चार्ट अगर आपको नोटबुक में ड्रॉ करना है तो मेरे साथ ड्रॉ कर लेना। इंडिया का स्ट्रक्चर देखें तो सारी यूनियन टेरिटरी है, सारी टेरिटरी यूनाइटेड है। जैसे महाराष्ट्र पहले किसी कोई किंग का होगा, इसमें बहुत बहुत सारे किंग हो गए, एमपी में, यूपी में बहुत सारे किंग थे, सबको यूनाइट किया गया और एक टेरिटरी बनाई गई जिसका नाम रखा गया इंडिया, भारत। ओके, सारी यूनियन टेरिटरी है। लेकिन जो यूनियन टेरिटरी में स्टेट लेजिस्लेचर है, ध्यान सुनना, जो यूनियन टेरिटरी में स्टेट लेजिस्लेचर है यानी विधानसभा, विधानसभा, उसे नाम दिया गया है स्टेट, उसे नाम दिया गया है स्टेट, ठीक है। तो जो सारी यूटीज है जहां स्टेट लेजिस्लेचर है तो उसे नाम दिया गया है स्टेट। उसके बाद में कुछ ऐसी यूटी है, ओके, कुछ ऐसी यूटी है जहां नो स्टेट लेजिस्लेचर, जहां no state legislature, state legislature नहीं है, विधानसभा नहीं है, तो इसे जस्ट कहा जाता है यूटी, इसे जस्ट कहा जाता है यूटी, क्योंकि स्टेट लेजिस्लेचर ही नहीं। फिर इसका एडमिनिस्ट्रेशन किसके पास होता है? इसका एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट इन यूटीज को हैंडल करती है। और तीसरा जो है, ओके, ऐसे यूनियन टेरिटरी है जो कंबाइन है, बोथ है, पावर बोथ चलती है, मतलब UT cum state legislature, okay, UT cum state legislature, जिसमें दोनों पावर चलती है। ओके, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम देखें तो दिल्ली, दिल्ली में कंबाइन है, उसके बाद में पुडुचेरी यानी पौंडीचेरी, ओके, पुडुचेरी, ओके, और जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर, ओके। तो जहां तक देखा जाए ये तीन ऐसे यूटीज है जहां कंबाइन चलता है, यूटी पर स्टेट लेजिस्लेचर दोनों का पावर है, ओके। और ऐसे पांच यूटीज है, ओके, पांच यूटीज है वहां मैंने दिया है, ओके। ऐसे फाइव यूटीज दिया गया, कौन से फाइव यूटीज है? और 28 स्टेट्स है जहां विधानसभा है। फाइव यूटी में दिया गया है अंडमान निकोबार आइलैंड वन, ओके, यूटी देखो अंडमान निकोबार आइलैंड वन, लक्षद्वीप टू, लद्दाख थ्री, ओके, दादरा नगर हवेली फोर, यहाँ पे दादरा नगर हवेली दमन एंड दीव एंड चंडीगढ़ फाइव। ये पांच ऐसे ओके टेरिटरी है जो ओनली यूटी है और सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में है। तो पांच यूनिट, आज अगर पूरा स्ट्रक्चर देखा जाए तो 28 स्टेट्स है, पांच यूटीज है और ऐसे तीन स्टेट्स है जहां यूटी कम स्टेट लेजिस्लेचर दोनों का कंबाइंड पावर है। तो जहां यूटी कम स्टेट लेजिस्लेचर है इसको जीएसटी लॉ में, अंडर जीएसटी लॉ, ओके, इसे स्टेट ही माना जाएगा। It is treated as state, इसे it is treated as state, इसे स्टेट ही माना जाएगा। मतलब जीएसटी लॉ में उसे यूटी नहीं बोला जाएगा, इसलिए दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू एंड कश्मीर इसे स्टेट माना जा रहा है। इससे ओके हमें क्या सीखने मिला, अगर स्टेट में 28 स्टेट में इंट्रा सप्लाई होता है, इंट्रा स्टेट सप्लाई होता है, तो वो सिचुएशन में जहां तक है आपको सीजीएसटी और एसजीएसटी ये दो टैक्स लगते हैं इंट्रा पे, अगर स्टेट के अंदर होते हैं तो। नाउ यूटी, पांच यूटी है जहां इंट्रा सप्लाई होता है, जहां इंट्रा स्टेट सप्लाई अगर होता है तो सीजीएसटी और यूटीजीएसटी लगता है, सीजीएसटी और यूटीजीएसटी लगता है 50-50%, वहां एसजीएसटी नहीं लगेगा। जैसे चंडीगढ़ के अंदर ट्रांजेक्शन होता है या अंडमान निकोबार के अंदर ट्रांजेक्शन होता है तो सीजीएसटी और यूटीजीएसटी लगेगा 50-50%। लेकिन तीन ऐसी यूनियन टेरिटरी जहां स्टेट लेजिस्लेचर भी है, विधानसभा भी है, तो यहां पे जो लगेगा वेरी इंपॉर्टेंट, और यहां पे सीजीएसटी लगेगा और एसजीएसटी लगेगा। यहाँ पे सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा, यहाँ यूटी नहीं लगेगा, यहाँ सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा। ये पॉइंट समझ में आया क्या आपको? अगर ये पॉइंट समझ में आया तो वो कहिए यस सर ये समझ में आ गया। ओके यूटी टाइप करो फटाफट, समझ में आ गया होगा तो। डन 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 डन। चलो <clears throat> अब आते हैं यहाँ पे स्टेट लेजिस्लेचर। ओके ये जो हमने यहाँ पे देखा, <clears throat> अब इससे क्या हुआ कि सीजीएसटी एक्ट पूरे इंडिया के लिए एक ही है, सीजीएसटी एक्ट पूरे इंडिया के लिए एक ही है, लेकिन बाकी एसजीएसटी 28 है, यूटीजीएसटी फाइव, फाइव है और वापस एसजीएसटी थ्री, मतलब 28 प्लस थ्री यानी 31 एसजीएसटी एक्ट है और 5 यूजीएसटी है।
लेकिन मैं आपको कह दूं कि सीजीएसटी एक्ट और एसजीएसटी एक्ट का वर्ड टू वर्ड सेम है, इसलिए आपको स्टेट वाइज एसजीएसटी और यूटीजीएसटी नहीं पढ़ना है, आपको सेंट्रल लॉ ही पढ़ना है और वो सेंट्रल लॉ सीजीएसटी ही पढ़ना है, क्योंकि वैसा का वैसा इन्होंने एसजीएसटी और यूटीजीएसटी सारे स्टेट के और यूनियन टेरिटरी के बनाए हुए हैं। ओके, वो सिर्फ क्यों? क्योंकि फेडरल स्ट्रक्चर इसलिए बनाने पड़ते हैं स्टेट में, otherwise okay word to word दोनों का सेम है, इसलिए हमें सिलेबस में एसजीएसटी और आईजीएसटी ये दो एक्ट ही पढ़ने हैं, एस सीजीएसटी और आईजीएसटी ये दो एक्ट ही पढ़ने हैं। चलो बहुत बढ़िया, जहां तक देखा जाए ये हमने लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क देखा, उसके बाद में नेक्स्ट डिस्कशन पे आते हैं। नाउ कंपेंसेशन सेस, जैसे मैंने आपको बताया था कुछ स्टेट्स को अगर लॉस हुआ तो गवर्नमेंट कंपेंसेशन के थ्रू पैसा एक्स्ट्रा रिकवर करेगी और ये जीएसटी कंपेंसेशन सेस का पैसा उन स्टेट में बांटा जाएगा जिनको लॉस हुआ। तो जीएसटी कंपेंसेशन सेस देखो, GST compensation cess impose under goods and service tax law का नाम देखो, goods and service tax compensation to state cess act 2017। It applies to luxury items and demerit goods, underline luxury item और डीमेरिट गुड्स को लगेगा, like pan masala, tobacco, aerated water, motor car, motor car में specially luxury car, calculated calculated based on value of taxable supply. हाँ, ये डायरेक्ट वैल्यू पे लगता है। This cess not on tax, this cess on value, this cess on value not on tax, not like education cess, जहां आप एजुकेशन सेस ओके जीएस टैक्स पे निकालते हो, ये टैक्स पे नहीं है, डायरेक्ट वैल्यू पे है, ध्यान रखें। उसके बाद में compensation cess is applicable to both intra state and inter state supplies, aim to compensating the state for revenue loss due to GST implementation. इसका एम बहुत क्लियर है कि जीएसटी आने के बाद जो स्टेट्स को लॉस होगा उसको दिया जाएगा। वैसे तो ये पांच साल के लिए जो है इम्पोज किया था, आ, पर इसको एक्सटेंड कर दिया गया और यहाँ पे 2026 ये कहा गया था जब जीएसटी आया था कि हम 2000 जून 2022 तक ही ये टैक्स लगाएंगे, बाद में नहीं लगाएंगे। लेकिन अब गवर्नमेंट गवर्नमेंट है भाई, ओके गवर्नमेंट ने ये बढ़ा दिया और गवर्नमेंट ने कहा कि भाई नहीं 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 लगेंगे आपको और बढ़ाते नहीं इसको, हमें पैसा चाहिए ना, पैसा पैसा नहीं है हमारे पास, बिल्कुल खत्म हो गया, क्या करें, ओके तो बढ़ा दिया है, गवर्नमेंट है, कुछ कर नहीं सकते। Compensation is provided to a state for five years from the date in enforce its SGST act. अगर किसी स्टेट को नुकसान होता है तो कंपेंसेशन प्रोवाइड किया जाएगा। जीएसटी कंपेंसेशन सेस होगा, समझने लायक यहाँ पे कुछ नहीं था, सिंपल पॉइंट्स थे जो हमने यहाँ पे कवर किए। Now next discussion is very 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 important. Next discussion is very very important. Okay, इस पर एमसीक्यू क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, बी रेडी फॉर दैट. ठीक है, चलो अब नेक्स्ट डिस्कशन क्या है। GST is levied on goods and services except, underline, alcoholic liquor for human consumption, petroleum crude diesel petrol, ATF, ATF मतलब लिखना हो तो लिख देना, एविएशन टर्बाइन फ्यूल, एटीएफ मतलब aviation turbine fuel and natural gas.
ठीक है, जस्ट अ मिनट। <clears throat> चलो, सारे गुड्स और सर्विसेज पे जीएसटी लगेगा। सुनो ध्यान से, सारे गुड्स एंड सर्विसेज पे जीएसटी लगेगा, कुछ आइटम छोड़ के। Alcoholic liquor for human consumption, petroleum crude, diesel, petrol, ATF and natural gas. ये लर्न करना पड़ेगा, मैं लर्न करवा लूंगा। ओके, अल्को अब देखो आगे वो क्या कहते हैं यहाँ पे। यस दोस्तों, कोई टेक्निकल रीजन की वजह से हमारा लेक्चर इन बिटवीन बंद हो गया था। चलिए जहां हम रुके थे फिर से वहां से स्टार्ट करते हैं। तो आ जाते हैं हम यहाँ पे टोबैको एंड टोबैको प्रोडक्ट्स। तो जीएसटी में टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट्स के क्या इम्प्लीकेशन है, तो यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। पहला पॉइंट यहाँ पे, tobacco is within the purview of GST, underline. <coughs> Tobacco जो है, टोबैको जीएसटी के भी स्कोप में रहेगा और टोबैको या टोबैको प्रोडक्ट्स पे जीएसटी भी लगेगा। चलिए done. And that is GST is leviable on tobacco. However, union government has also retained the power to levy excise duty, and that is called as central excise duty. This is very important. To levy excise duty on tobacco and tobacco products manufactured in India. Resultantly, tobacco is subject to GST as well as central excise duty. सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि एक्साइज लॉ आज भी इंडिया में है, जो, जो 2017 के पहले बहुत ज़्यादा ओके मैन्युफैक्चर्ड गुड्स पे लगता था, लेकिन जब से जीएसटी आया तब से एक्साइज ड्यूटी बहुत ही लिमिटेड गुड्स पे लगती है। गिनकर 5-6 गुड्स ऐसे जिसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगती है, बाकी सारे गुड्स पे जीएसटी लगता हुआ। लेकिन <clears throat> यहाँ पे जो एक्साइज ड्यूटी है, एक्साइज ड्यूटी लगाने का पावर मैक्सिमम गुड्स पर ऑन मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन सेंट्रल गवर्नमेंट के पास था, और कुछ गुड्स पे इंडिया में अगर गुड्स मैन्युफैक्चर होते हैं तो स्टेट के पास पावर था एक्साइज ड्यूटी लगाने का। Let's take example, alcohol. Alcohol अगर इंडिया में मैन्युफैक्चर होता है तो उसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगाने का पावर जो था स्टेट के पास था, सेंट्रल के पास नहीं था। ओपीएम नार्कोटिक्स, ओपीएम नार्कोटिक्स क्या होते हैं? ओपीएम नार्कोटिक्स अगर हम बात करें तो चरस, गांजा वगैरह, यस, ये भी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में अलाउड है क्योंकि मेडिसिन में यूज होते हैं। तो ओपीएम और नार्कोटिक्स अगर मैन्युफैक्चर होते हैं तो ये जो पावर इस पर एक्साइज लगाने की स्टेट के पास थी, बाकी सारे गुड्स पे एक्साइज लगाने की पावर सेंट्रल के पास थी। नेक्स्ट पॉइंट, तो जब 2017 में जीएसटी आया तो कुछ ही गुड्स एक्साइज के स्कोप में रखे गए और सारे गुड्स शिफ्ट हो गए यहां पे जीएसटी में। अगर जीएसटी की सोर्स एंट्री आप कॉन्स्टिट्यूशन में देखते हो तो लगभग ऑल गुड्स और services are subject to GST except जिसके ऊपर मैंने बात की एक्साइज ड्यूटी लगती है।
अब आज एक्साइज ड्यूटी कौन-कौन से प्रोडक्ट पे लगती है, ये आपका क्वेश्चन हो सकता है। इसके बारे में थोड़ा हम आगे बात करेंगे। मैं स्पेशली ये जो प्रोडक्ट है टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट, इस पे मैं डिस्कशन करना चाहूंगा। सर आप इसके ऊपर डिस्कशन क्यों ले रहे हो? क्योंकि ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके ऊपर जीएसटी तो लगता ही है। अब जीएसटी लगता है मतलब क्या? अगर आज सिगरेट, सिगार्स या टोबैको पाउडर या वाटर इट में भी टोबैको मेड प्रोडक्ट्स अगर इंट्रास्टेट <coughs> सॉरी बेटा, अगर इंट्रास्टेट सेल होते हैं तो सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा, और इंटरस्टेट सेल होते हैं तो आईजीएसटी लगेगा। ध्यान देना, ओके, मेरी बात सीधी दिमाग में घुसनी चाहिए। ओके, कोई डिस्टर्बेंस नहीं, कोई यहाँ पे दूसरे थॉट्स नहीं, जो मेरे वर्ड्स है और आपका दिमाग है इसमें कोई बीच में नहीं आना चाहिए। तो जो भी बीच में आएगा मैं खत्म कर दूंगा। ओके, तो जहां तक देखा जाए <coughs> आ जाते हैं हमारे डिस्कशन पे। सॉरी बेटा, तो टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट्स जो है यहाँ पे जीएसटी तो लगता ही है, इंट्रास्टेट सप्लाई होता है तो सीजीएसटी और एसजीएसटी लगता है। टोबैको पे अभी रेट है 28%, मतलब 14% का सीजीएसटी लगता है और 14% का एसजीएसटी लगता है। और अगर इंटरस्टेट सप्लाई होता है टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट्स का, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे 28% का फुल जीएसटी आपको पे करना पड़ता है। चलिए तक यहां तक तो समझ गए। लेकिन टोबैको ऐसा एक प्रोडक्ट है जिसके ऊपर आज भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्साइज रिटेन किया हुआ है। मतलब जब जीएसटी आया तो इस पे डिस्कशन हुआ और सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह कह दिया कि नहीं, टोबैको प्रोडक्ट पे हम जीएसटी सेंट्रल एक्साइज कंटिन्यू रखेंगे। यानी जो मैन्युफैक्चरर, मेरे वर्ड्स को डायरेक्ट कैच करना, जो मैन्युफैक्चरर यहां पे टोबैको या टोबैको प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर्ड करेंगे उसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी कंटिन्यू रहेगी, क्योंकि एक्साइज ड्यूटी सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग पे लगती थी, ट्रेडिंग पे नहीं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आज भी टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट पे सेंट्रल एक्साइज भी लगता है और जीएसटी भी लगता है। सर ये तो बहुत हेवी टैक्सेशन हो गया। बिल्कुल बहुत हेवी टैक्सेशन हो गया। एक्साइज ड्यूटी भी हेवी है और जीएसटी भी 28% है। इसके ऊपर जीएसटी कंपेंसेशन सेस भी है, मतलब जीएसटी, जीएसटी कंपेंसेशन सेस और एक्साइज ऑन मैन्युफैक्चरिंग। भाई साहब अगर टोबैको का टैक्स बर्डन निकालूं तो अप्रोक्सीमेटली 60% का टैक्स हो जाएगा। 10 रुपए की सिगरेट अगर आप पियोगे, 10 रुपए की मिलती क्या है, एग्जाम्पल ले रहा हूं, तो उसके ऊपर 60% के आसपास सिर्फ Indirect Taxes रहेंगे मैन्युफैक्चरिंग लेवल के समझ के। I hope आपको समझ में आ गया होगा, इसलिए मैंने यहाँ पे स्पेशल डिस्कशन लिया। चलिए पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन से समझते हैं। एक फैक्ट्री है Wazir Sultan tobacco company limited, cigarettes, cigarettes बनाती है या सिगार्स बनाती है, और ये मैन्युफैक्चरर बेटा, अगर ये मैन्युफैक्चरर है, ओके, तो चलो आगे बात करते हैं। अगर ये मैन्युफैक्चरर है तो यहाँ पे इसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी भी लगेगी और जीएसटी भी लगेगा। सर मतलब कैसे, प्रैक्टिकली देख लेते हैं। समझ लो प्राइस है, कंसाइनमेंट की प्राइस है यहाँ पे 1 लाख।
कंसाइनमेंट की प्राइस है 1 लाख। एक्साइज ड्यूटी अज्यूम करते हैं, एक्साइज ड्यूटी और excise duty at the rate यहाँ पे 10% अज्यूम करते हैं। एक्साइज ड्यूटी लगेगी क्योंकि ऑन मैन्युफैक्चर प्रोडक्शन, लिखो आप भी वहां पे, अगर आपके पास नोट्स आ गई होगी तो बिल्कुल लिखो वहां पे excise duty at the rate 10% यानी 10,000 आपकी एक्साइज ड्यूटी हो जाएगी। तो आपकी टोटल प्राइस कितनी होगी, तो यहाँ पे एक्साइज के बाद आपका टोटल आ गया ओके 1,10,000। ओके, आपका टोटल आ गया 1,10,000, क्लियर। ओके, अब ये जो 1,10,000 टोटल आया इसके ऊपर क्या लगेगा बेटा, तो अगर हम बात करें तो इसके ऊपर जो है यहाँ पे सीजीएसटी, समझ लो ये इंट्रा स्टेट है, सीजीएसटी और एसजीएसटी एट द रेट 14% और ये भी एट द रेट 14% इसके ऊपर लगाया जाएगा। मतलब 1,10,000 का 14% अगर आप निकालते हो, 28% का रेट यहाँ पे टोबैको पे लगता है, तो 1,10,000 इंटू 14% अगर आप निकालोगे तो 15,400 और ये भी 15,400। ओके, इस तरह से इसके ऊपर एक्साइज भी लगेगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इसके ऊपर एक्साइज भी लगेगा और साथ साथ में जीएसटी भी लगेगा। ये पॉइंट आपके समझ में आया क्या? यस और नो प्लीज बताइए। चलो, ये तो था मैन्युफैक्चरिंग स्टेज पे। अगर हम आप बात करें, सब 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 मुझे रिस्पॉन्स देंगे प्लीज, सब मुझे रिस्पॉन्स देंगे। आगे अगर हम देखें होलसेलर, होलसेलर अगर रिटेलर को सेल कर रहा है, भाई साहब ये ट्रेडर है, ओके। और एक बात अभी दिमाग में फिट कर लो, एक्साइज ड्यूटी मैन्युफैक्चरिंग पे लगती है, सेलिंग पे, ट्रेडिंग पे नहीं लगती है। तो अब ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे अगर ये, ये ट्रेडर या होलसेलर जिसने ये गुड्स खरीदा है वो आगे बेच रहा है, वो आगे बेच रहा है तो सिर्फ जीएसटी लगेगा। सर इस पे अब एक्साइज नहीं लगेगी क्या? अब एक्साइज नहीं लगेगी इसके ऊपर। क्यों? क्योंकि excise only at the stage of production और मैन्युफैक्चरर। पर अब जब ये आगे बेच रहा है तो इस पे जीएसटी लग जाएगा, जीएसटी लग जाएगा। समझ लो ये प्राइस है और प्राइस यहाँ पे 2 लाख रुपीज में ये सेल कर रहा है, तो एक्साइज नहीं, सिर्फ क्या लगेगा, C GST at the rate 14% और S GST at the rate 14% अगर हम ले तो 28,000 और 28,000 इसके ऊपर जीएसटी आएगा। अब आपका एक सवाल आ सकता है, सर ये बताइए, सवाल मैं आपके मैं पुट कर रहा हूं, ओके, आपका ध्यान नहीं होगा तो इससे बड़ी बेवकूफी नहीं होगी। ये सवाल जो मैं यहाँ पे पुट कर रहा हूँ, ओके, आपके कॉल ऑप्शन में भी होने चाहिए। मैंने पुट ऑप्शन तो रखा लेकिन आपके कॉल ऑप्शन में भी होना चाहिए, आपके दिमाग में ये सवाल आना ही चाहिए। आते हो तो आप सही ट्रैक पे हो। तो दोस्तों ओके, अब आपका एक सवाल हो सकता है क्या सर ये जो होलसेलर है इसके आउटपुट पे जीएसटी लगा हुआ है, ठीक है, तो क्या ये उसके इनपुट के जीएसटी के आईटीसी यानी क्रेडिट ले सकता है क्या? आईटीसी इंटर लेवल पे आपका हो गया होगा, बड़ा बेसिक कंसेप्ट है। तो ऐसे सिचुएशन में वो क्या उसके क्रेडिट ले सकता है क्या? बिल्कुल ले सकता है, लेकिन सिर्फ वो जीएसटी के ही क्रेडिट ले सकता है। अगर हम बात करें तो इसका ही आईटीसी मिलेगा, ओके, इनपुट टैक्स क्रेडिट सिर्फ इसका ही मिलेगा, ओके, वो ओके, एक्साइज के क्रेडिट नहीं ले सकता, क्योंकि excise is not a GST and not a input tax eligible for output tax GST. तो आई ओके, यहाँ पे एक्साइज के नो आईटीसी, एक्साइज का उसको आईटीसी नहीं मिलेगा, लेकिन जीएसटी का ही आईटीसी मिलेगा। अब आपका एक सवाल हो सकता है और, और वो क्या सवाल हो सकता है, सर ये बताइए क्या जीएसटी कैलकुलेट करने के लिए एक्साइज हम ऐड करते हैं? बिल्कुल ऐड करते हैं। अगर थोड़ा बहुत बेसिक आपको याद होगा तो सेक्शन 15 जीएसटी का आता है, valuation, value of supply. Section 15 2 A कहता है कि इंडिया के सारे टैक्सेस एक्सेप्ट जीएसटी, ओके, कभी थोड़ा सा याद होगा तो इंडिया के सारे टैक्सेस एक्सेप्ट जीएसटी, ओके, वो वैल्यू में ऐड हो गए। मतलब आप जब जीएसटी की वैल्यू डिटरमाइन करोगे तो वो वैल्यू डिटरमाइन करते वक्त एक्साइज भी उसमें ऐड किया जाएगा, और वो एक्साइज ऐड किया जाएगा उसके ऊपर जीएसटी लगेगा, मतलब ये टैक्स ऑन टैक्स होगा। और सिर्फ एक्साइज नहीं, सारे टैक्सेस ऐड होते हैं एज पर सेक्शन 15 2 ए, इसलिए ये भी ऐड किया जाएगा। ओके, तो इस तरह से यहाँ पे जहां तक देखा जाए हमने सारे एस्पेक्ट्स इसके कवर कर लिए। अगर आपका कोई डाउट होगा तो डेफिनेटली मैं एंटरटेन करूंगा। आपको एक मिनट का टाइम देता हूं आपका डाउट पूछने के लिए। चलिए बताओ, आपके कोई डाउट हो गया तो बताओ प्लीज। चलिए एक सवाल आ सकता है कि सर इसके ऊपर जीएसटी कंपेंसेशन सेस भी लग सकता है क्या? ओके, तो यस, जीएसटी कंपेंसेशन सेस भी लग सकता है। अब यार आप फाइनल लेवल पे हो, ओके, थोड़ा मैच्योरिटी से चलना, ये मत पूछना 1 लाख कहाँ से आया, 2 लाख कहाँ से आया। ये मैंने यह प्राइस अज्यूम की और ये आपको पता है कि अगर मुझे क्रेडिट नहीं मिलता है तो शायद वो प्राइस में एक्साइज भी ऐड हो गया होगा, मार्जिन भी आया होगा। तो प्लीज़ कॉन्सेप्ट को समझो। ओके, अगर आपका ये सवाल होगा 1 लाख कहाँ से आया और 2 लाख कहाँ से आया, तो फिर तो मेरे को बहुत बेसिक जाना पड़ेगा, वापस इंटर लेवल पे जाके आपको पढ़ाना पड़ेगा। चलिए, तो यहाँ पे ये एग्जाम्पल बेस प्राइस ले रहा हूँ, वो 2 लाख कहाँ से आया वो प्राइस अज्यूम किया। चलिए ये कॉन्सेप्ट हमारा यहाँ खत्म हुआ। सेकंड, ये भी एक स्पेशल डिस्कशन बड़ा इंपॉर्टेंट है, alcoholic liquor for human consumption. मैं थोड़ा पहले इसकी हिस्ट्री बता देता हूं। यहां पे अल्कोहल पे एक्साइज लगाने का पावर स्टेट के पास था, सेंट्रल के पास नहीं था। हाँ, बाकी सारे गुड्स इंडिया में अगर मैन्युफैक्चर हो गए तो सारे गुड्स पे एक्साइज लगाने का पावर सेंट्रल के पास था।
लेकिन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ अल्कोहल स्टेट के पास था। और ये तो आपको पता ही है या थोड़ा बहुत नॉलेज होगा कि अगर इंडिया में सेल ट्रांजैक्शन होते थे तो उसके ऊपर वैट भी लगता था, उसके ऊपर क्या वैट भी लगता था। तो यहाँ पे ये डिस्कशन में लेना चाहूंगा। पहला सवाल, क्या alcoholic liquor for human consumption GST के स्कोप में है? नहीं, it is out of the realm of GST, ये जीएसटी के स्कोप में नहीं है। ये आर्टिकल 366 क्लॉज 12 में आगे मैं बता दूंगा, क्लियरली कहा गया अल्कोहल ये प्रोडक्ट जीएसटी में नहीं आएगा। ओके, जीएसटी में नहीं आएगा, बाकी सारे प्रोडक्ट पर जीएसटी लग सकता है। ये क्यों नहीं आया अल्कोहल जीएसटी में? क्योंकि यहां पे आपको एक बात बता दूं कि यहां पे स्टेट गवर्नमेंट बिल्कुल भी रेडी नहीं थी, क्योंकि अल्कोहल पे एक्साइज का रेवेन्यू स्टेट गवर्नमेंट को बहुत ज्यादा था और अगर वो जीएसटी में मर्ज हो जाए अल्कोहल और उसके ऊपर जीएसटी लग जाए तो रेवेन्यू सेंट्रल और स्टेट दोनों में बढ़ जाता था। तो सारे स्टेट बड़े चालाक थे, इसकी स्टोरी बहुत बढ़िया है। सारे स्टेट बड़े चालाक थे, वो कह, उन्होंने जब भी जीएसटी का डिस्कशन स्टार्ट हुआ, ओके मुझे पता है जीएसटी काउंसिल मीटिंग में, तो काउंसिल तो बाद में होता, जीएसटी कमेटी जो बनी थी उसमें बहुत सारे स्टेट्स के मेंबर्स थे, उन्होंने बहुत क्लियर कहा था कि जीएसटी सारे गुड्स और सर्विस पे लाएंगे, दोनों मिलके चलाएंगे, लेकिन अल्कोहल नहीं आएगा। ओके, यहां स्टेट वालों का कहना था कि अल्कोहल हमारा था, हमारा है और हमारा ही रहेगा, हमारा ही रहेगा, हम ही उसका, हम ही पिएंगे, मतलब हम ही टैक्स लेंगे अल्कोहल का। इस बात पे आखिरी तक सारी स्टेट गवर्नमेंट अड़ गई कि अल्कोहल जीएसटी में नहीं आएगा और अल्टीमेटली अग्रीड हो गया कि यस अल्कोहल जीएसटी में नहीं लाएंगे, जो उसके ऊपर एग्जिस्टिंग टैक्सेस है जीएसटी आने के पहले वही एग्जिस्टिंग टैक्सेस कंटिन्यू रहेंगे। अब आपका सवाल आ सकता है कि सर जीएसटी आने के पहले एग्जिस्टिंग टैक्सेस कौन से थे? थोड़ा बहुत आपको नॉलेज होगा तो एक्साइज ऑन मैन्युफैक्चरिंग था और वैट था, that is called as sales tax, बचपन में कभी सुना होगा सेल्स टैक्स जिसको हम वैट बोलते थे, ऑन सेल और परचेस ऑफ गुड्स। तो <clears throat> जहां तक देखा जाए तो यस, यहां, यहां हमने ओके, ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये outside the realm of GST, मतलब जीएसटी के स्कोप में नहीं रहेगा। The manufacture और production of alcoholic liquor continue to be subject to state excise duty on interstate intrastate sale, okay, of same is subject to CST और वैट। ओके, मैन्युफैक्चरिंग पे एक्साइज कंटिन्यू रहेगा और उसके सेल पे, सुनना, उसके सेल पे यहां पे वैट जो पुराना सेल्स टैक्स था वो भी कंटिन्यू रहेगा, या CST central sales tax in case of interstate sale वो कंटिन्यू रहेगा। पहले दो सेल्स टैक्स लगते थे, अगर इंट्रा सेल, इंट्रास्टेट सेल हो रहा तो वैट लगता था और इंटरस्टेट सेल हो रहा है तो सीएसटी लगता था, वो आज भी कंटिन्यू रहेंगे। Okay, on alcoholic liquor for human consumption.
आई होप ये पॉइंट समझा होगा। तो जैसे हमने बात की टोबैको की, टोबैको में वो जीएसटी में भी है और एक्साइज में भी है। ओके, कंफ्यूजन हो सकता है धीरे धीरे जैसे मैं डिस्कशन आगे बढ़ाऊंगा, पर भाई साहब मेरे पे ट्रस्ट रखना, कंफ्यूजन आपका क्लियर कर दूंगा। तो वहां कैस्केडिंग इफेक्ट होते हैं टोबैको में। सर क्यों कैस्केडिंग इफेक्ट, ये तो गलत है ना भाई साहब। किसको टोबैको से प्यार है बता दो। मेरे अभी आप जो क्लास अटेंड कर रहे हो आपको प्यार है, बताओ क्या घर पे तुम्हारे ओके सिगरेट फूकते हो क्या? ओके, जिसको टोबैको से प्यार है वो कैस्केडिंग इफेक्ट के साथ प्यार करे। ओके, हमें गवर्नमेंट कहती है ओके करे प्यार, पर कैस्केडिंग इफेक्ट के साथ प्यार करे, हमें कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आया क्या आपको? लेकिन लेकिन जहां तक है, हाँ, जिसको अल्कोहल से प्यार है इसमें भी कैस्केडिंग इफेक्ट है, इसमें भी क्रेडिट नहीं मिलते एक्साइज और वैट में। ओके, जिसको अल्कोहल से प्यार है वो अल्कोहल से कैस्केडिंग इफेक्ट के साथ प्यार करे। समझ में आया क्या? तो ये था alcoholic liquor for human consumption. Next second देखेंगे opium, Indian hemp, other narcotics drugs and narcotics, मतलब चरस गांजा वगैरह ये जो है भाई साहब इसका क्या टैक्स इम्प्लीकेशन है? ये ऐसे गुड्स है कि गवर्नमेंट एक्स्ट्रा रेवेन्यू चाहेगी, मतलब चाहेगी, चाहे कुछ भी हो जाए, गवर्नमेंट को एक्स्ट्रा रेवेन्यू चाहिए मतलब चाहिए। चलिए, तो opium, Indian hemp and other narcotic drugs and narcotics are within the purview of GST, are within the purview of GST. भाई साहब जीएसटी के स्कोप में लाना मतलब ओके सेंट्रल और स्टेट में आधा आधा होना। ओके, सेंट्रल कहेगा 50 मेरा, ओके, और स्टेट कहेगा 50 मेरा। तो ऐसे केस में इसको ओपियम नारकोटिक्स जो इंडिया में लाइसेंस में प्रोड्यूस होते हैं और इसके लाइसेंस स्टेट गवर्नमेंट से लेने पड़ते हैं, तो जो प्रोड्यूस हो गए उसके ऊपर दोनों गवर्नमेंट जीएसटी में लाके अपना अपना रेवेन्यू लेगी। लेकिन ये जो है okay, state government also have retained the power to levy excise duty on such production manufacture in India. State government ने क्या कहा, देख भाई ओ सेंट्रल वाले इधर आ, तूने टोबैको पे एक्स्ट्रा एक्साइज लिया, GS in addition to GST excise का रेवेन्यू टोबैको पे तू रख रहा है, टोबैको पे सेंट्रल लगता है, तो फिर ओपियम नारकोटिक्स हमें दे दे, हम भी इसके ऊपर एक्स्ट्रा लेते हैं, पर वो स्टेट एक्साइज में लेंगे। तो भाई टोबैको तेरा, ओके तू टोबैको खा, मैं ओके यहाँ पे ओपियम नारकोटिक्स लेता हूं। इन शॉर्ट सिंपल वर्ड में ओके यहाँ पे सेंट्रल नहीं स्टेट एक्साइज को कंटिन्यू किया गया, मतलब इसके ऊपर जीएसटी भी लगेगा और स्टेट एक्साइज भी लगेगी। वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, ये हमने देखा स्टेट और एक्साइज, जीएसटी भी रखा गया और स्टेट एक्साइज भी रखा गया। चलिए आई होप आपको ये पॉइंट समझा होगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट आते हैं।
Petroleum crude, diesel, petrol, ATF, natural gas. अब इसके बारे में हम आगे आर्टिकल 246 में बात, 246 ए में बात करेंगे। अभी इसी मैं थोड़ा बैकग्राउंड डिस्कशन ले लेता हूं, लेकिन आर्टिकल 246 ए में बात करेंगे। उसके बाद में इससे रिलेटेड हम आगे सेक्शन 9 में भी बात करेंगे। अब देखो क्या था, पेट्रोल एंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, मेरे वर्ड्स को बराबर कैच करना। Petrol and petroleum products like petroleum crude, diesel, petrol, ATF, ATF मतलब एविएशन टरबाइन फ्यूल, जो एविएशन के लिए स्पेशल फ्यूल होता है, और नेचुरल गैस। ये पांच ऐसे आइटम्स हैं जो जीएसटी के बारे, जीएसटी के इसमें लाने का सोच रहे हैं। ओके, अभी तक सोचा नहीं है, पर ये जीएसटी में आ सकता है। लेकिन जब 2017 में जीएसटी आया तब सारी state government including central government, इन्होंने कहा कि फिलहाल इसके ऊपर जीएसटी नहीं लगाते हैं। ये जो एग्जिस्टिंग हमारे टैक्सेस है 2017 के एग्जिस्टिंग टैक्सेस, मतलब उसके पहले के, उसके पहले के कौन से टैक्सेस है दोस्तों? उसके पहले के एक्साइज, वैट या सीएसटी, एक्साइज, वैट और सीएसटी, ये जो टैक्सेस है ये प्रोडक्ट पे फिलहाल वही कंटिन्यू रखते हैं। भाई ये डिसीजन क्यों रखा गया कि इसको अब अभी जीएसटी में नहीं लाएंगे, ओके, इसको पुराने टैक्सेस में ही रखेंगे फिलहाल तो। क्यों? क्यों? क्योंकि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जो था पुराने टैक्सेस में एक्साइज और वैट इसके ऊपर जो लगते थे उसमें क्रेडिट नहीं मिलते थे। क्रेडिट नहीं मतलब कैस्केडिंग इफेक्ट और डबल टैक्सेशन से गवर्नमेंट को रेवेन्यू बहुत मिलता था और उसमें क्रेडिट नहीं था। ओके, क्योंकि आईटीसी की पुराने इसमें कुछ नेगेटिव लिस्ट थी, अभी भी हम नेगेटिव लिस्ट देखेंगे जीएसटी में, पर पुराने एक्साइज और वैट की नेगेटिव लिस्ट थी, कुछ गुड्स के क्रेडिट्स अलाउड नहीं थे जिसमें पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स भी थे। तो अब ये गुड्स के क्रेडिट्स अलाउड नहीं है, ध्यान सुनना, ये गुड्स के क्रेडिट अलाउड नहीं थे, कैस्केडिंग इफेक्ट की वजह से गवर्नमेंट को अच्छा खासा रेवेन्यू था। और पेट्रोलियम प्रोडक्ट, अब लोग कहते हैं, अगर आपको ये स्टोरी पता है तो लोग कहते हैं कि अगर सारे टैक्सेस हटा दो पेट्रोल के तो पेट्रोल यहाँ पे 50 टू 60 पर लीटर हमें अवेलेबल हो सकता है। और ये इशू बीच में राहुल गांधी जी ने भी उठाया था। राहुल गांधी ने ये इशू उठाया था कि अगर सेंट्रल और स्टेट मान जाए और टैक्सेस सब्सटेंशियली कम कर दे, कैस्केडिंग इफेक्ट हटा दे, तो पेट्रोल 60 टू 70 रुपीज पर लीटर में आ सकता है। ठीक है, पर यहां ना सेंट्रल माना ना सारे स्टेट्स माने कि नहीं पेट्रोल जैसा है वैसा चलने दो, हमें रेवेन्यू चाहिए। लेकिन ये ऐसे गुड्स है जिसके बारे में ये कहा गया था कि इसको जीएसटी में लाएंगे। जीएसटी से, जीएसटी में लाने से फर्क क्या पड़ने वाला है? जीएसटी में लाने से इमीडिएटली इसका रेवेन्यू डिवाइड हो जाएगा सेंट्रल और स्टेट में, साथ साथ में इसके क्रेडिट अगर मिलने लग गए परचेसेस, यानी अगर कोई पेट्रोल परचेस करेगा और बाद में सेल करेगा तो इसके क्रेडिट अगर मिलने लगे तो कैस्केडिंग इफेक्ट खत्म हो जाएगा, यानी पेट्रोल की प्राइसेस अराउंड 40 टू 50% से कम हो सकती है because of avoidance of cascading effect.
Okay, because of avoidance of cascading effect. तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए यहां पे पेट्रोल और डीजल का डिसीजन अभी तक नहीं लिया गया कि इसको जीएसटी में लाए या ना लाए, पर डेफिनेटली मैं आपको कह देता हूं कि अगर पेट्रोल और डीजल जीएसटी में आ गया तो इसके prices because of credit ITC इसके प्राइजेस मिनिमम से मिनिमम थर्टी परसेंट से कम हो सकती है। पर नहीं लाया गया तो जस्ट अभी मैं आपको ये बता रहा हूं, यहां पढ़ते हैं पॉइंट्स। एट प्रेजेंट, मैंने इसलिए वर्ड स्टार्ट किया at present, petroleum crude, diesel, petrol, ATF and natural gas are not leviable to GST. इसके ऊपर जीएसटी नहीं है। इसका मतलब ये मत समझना कि इसके ऊपर टैक्स नहीं है, इसके ऊपर जो पुराने टैक्सेस है वही कंटिन्यू किया है। GST will be levied, okay, GST will be levied on this product from the date to be notified on the recommendation of GST Council. But there is a levy of central excise duty on manufacture or production of petroleum crude, diesel, petrol. हाँ, ये जो है सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी इस गुड्स पे लगेगी एंड उसके बाद में सीएसटी और वैट इंटरस्टेट और इंट्रास्टेट सेल, ओके, इसके ऊपर लगेगा। मतलब इनके ऊपर जो एग्जिस्टिंग टैक्सेस है अंडरलाइन करना, इसके ऊपर जो एग्जिस्टिंग टैक्सेस है सेंट्रल एक्साइज, वैट और सीएसटी, ये टैक्सेस कंटिन्यू रहेंगे। अगर आपका सवाल होगा कि sir what do you mean by cascading effect, <laughs> actually देखा जाए तो ये बहुत बेसिक इंटर का कॉमर्स इंडस्ट्री का बेसिक सवाल है। कैस्केडिंग इफेक्ट यानी क्या? टैक्स ऑन टैक्स। लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको ये सवाल आए भी तो भी मत डरना, मैं बैठा हूँ। आगे मैं आपको क्रेडिट मैकेनिज्म अभी थोड़ी देर बाद आईटीसी के क्रेडिट मैकेनिज्म पढ़ाऊंगा कि क्रेडिट एलिजिबिलिटी कैसी होती है। ओके, ठीक है, ठीक है। तो क्रेडिट मैकेनिज्म क्यों लाया गया उसका बेसिक मैं बताऊंगा, तब हम बात करेंगे अबाउट कैस्केडिंग इफेक्ट। चलिए, तो कैस्केडिंग इफेक्ट का सिंपल मीनिंग होता है टैक्स ऑन टैक्स, पर मैं आपको बता दूंगा अगर आपको नहीं भी पता होगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे एंटरटेनमेंट टैक्स, अब इसके बारे में बात करते हैं। जीएसटी आने के पहले एंटरटेनमेंट टैक्स, एंटरटेनमेंट टैक्स ये जो था, ये जैसे एग्जांपल ले लो मूवी, ओके, मूवी के केस में एंटरटेनमेंट टैक्स लगता था। कोई अम्यूजमेंट पार्क है, कोई थिएटर परफॉर्मेंस है, तो उसके ऊपर एंटरटेनमेंट टैक्स लगते थे। एंटरटेनमेंट टैक्स लगाने की पावर दो लोगों के पास थी, स्टेट गवर्नमेंट के पास भी थी, स्टेट गवर्नमेंट के पास भी थी एंड लोकल बॉडी के पास भी थी। लोकल बॉडी मतलब local authority, municipal corporation etcetera, ठीक है। तो स्टेट गवर्नमेंट जो एंटरटेनमेंट टैक्स लगाता लगाता था, levied by levied by state government और यहाँ पे लेविड बाय लोकल बॉडी। तो स्टेट गवर्नमेंट जो एंटरटेनमेंट टैक्स लगा रहा है यहाँ पे, ये एंटरटेनमेंट टैक्स, या सुनिएगा, ये एंटरटेनमेंट टैक्स जीएसटी में सबस्यूम हो गया, जीएसटी में subsume in GST, subsume in GST, ऐसा लिख लेता हूं, सबस्यूम इन जीएसटी मतलब क्या, यानी जो स्टेट गवर्नमेंट एंटरटेनमेंट टैक्स लगा रही है वो यहाँ पे जीएसटी में सबस्यूम हो गया, मतलब जीएसटी आने के बाद स्टेट गवर्नमेंट अब एंटरटेनमेंट टैक्स नहीं, अलग से नहीं लगा सकती, क्योंकि उसके ऊपर जीएसटी लग रहा है, एंटरटेनमेंट एक्टिविटी पे जीएसटी लग रहा है। अगर एंटरटेनमेंट एक्टिविटी पे जीएसटी लग रहा है तो यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट अलग से उसके ऊपर टैक्स नहीं लगा सकती। ओके, ये हमने देखा। लेकिन लेवी बाय लोकल बॉडी, अगर लोकल बॉडी यहाँ पे, अ, अ, जो लगा रही है एंटरटेनमेंट टैक्स, क्योंकि दोनों लगाता था, तो लोकल बॉडी वाला एंटरटेनमेंट टैक्स सबस्यूम नहीं हुआ। Okay, it is not subsume in GST, it is not subsume, subsume in GST, therefore, therefore it is, it is still payable, still payable in addition to GST, in addition to GST, यानी जीएसटी तो लगेगा ही, प्लस ये भी टैक्सेस आपको लगाए जाएंगे। यानी हो सकता है आपके स्टेट में आप मूवी देखने जा रहे हो तो मूवी टिकट पे एंटरटेनमेंट टैक्स और जीएसटी दोनों भी आपको टिकट में दिखे। ओके, इवन तो हम मानते हैं कि जीएसटी आने के बाद सारे टैक्सेस जो गुड्स और सर्विसेज के हैं वो सबसीम होके अब वन नेशन वन टैक्स पे हम आ गए, लेकिन कुछ taxes in addition to GST आज भी चालू है। जैसे कुछ स्टेट में हो सकता है एंटरटेनमेंट टैक्स लग रहा हो, कुछ स्टेट तुम्हारी लोकल बॉडी, क्योंकि ये डिसीजन टोटली लोकल बॉडी का है। जैसे Pune, Pune municipal corporation entertainment tax लगा रही है, पर हो सकता है आपके डिस्ट्रिक्ट में नहीं लग रहा होगा। ये डिसीजन टोटली लोकल बॉडी के पास दिया है, लेकिन आपको देखने मिल सकता है okay in addition to GST local body का एंटरटेनमेंट टैक्स। तो ये था रिगार्डिंग टू एंटरटेनमेंट टैक्स जो मैंने यहाँ पे दिया है, ठीक है। तो entertainment tax levied by local body not subsuming in GST, it is payable in addition to GST. लेकिन entertainment tax levied by state government तो it is subsumed in क्या, जीएसटी, वो जीएसटी में सबस्यूम हो गया है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम देखें तो real estate, real estate sector has been kept out of ambit of GST because GST will not be levied on sale और purchase of immovable property. भाई साहब जीएसटी गुड्स और सर्विसेज पे आता है, तो इमूवेबल प्रॉपर्टी होगी तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आता है। तो ये कुछ अब यहाँ पे हमने सिनारियो लिए। नाउ अब एक चार्ट जो है मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, ठीक है। और ये चार्ट जो है ध्यान से सुनिएगा, ये चार्ट जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके इसमें कोई भी कंफ्यूजन हुआ तो वो केस में ये चार्ट आपको डेफिनेटली बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन इस पे आ सकते हैं कि अलग-अलग केस में हमारी टैक्स लाइबिलिटी आज करंट सिचुएशन में जो जीएसटी आने के बाद कैसी है फॉर सम स्पेसिफिक गुड्स। चलिए मैं आपको एक बार बता दूं, 2017 के पहले, 2017 के पहले Indirect Taxes कैसे लगते थे। ओके, Indirect Taxes 2017 के पहले अगर कोई इंडिया में गुड्स का मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, गुड्स का मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है मैन्युफैक्चरर पे, ओके हो रहा है, तो इसके ऊपर सेंट्रल एक्साइज लगता था, लगभग बहुत सारे गुड्स पे सेंट्रल एक्साइज लगता था, और कुछ गिने चुने चुनिंदा गुड्स पे स्टेट एक्साइज लगता था, स्टेट एक्साइज भी लगता था, जैसे अल्कोहलिक लिकर हो गया, ओपी में हो गया, नारकोटिक्स हो गया। एग्जाम्पल अगर हम देखें तो अल्कोहल, नारकोटिक्स एक्सेट्रा, इसके ऊपर स्टेट एक्साइज लगता था, बाकी सारे गुड्स पे सेंट्रल एक्साइज लगता था। और सेंट्रल एक्साइज ये रेवेन्यू सेंट्रल का था, ये रेवेन्यू सेंट्रल का था, और स्टेट एक्साइज ये रेवेन्यू स्टेट का था। डन। और उसके बाद में यहाँ पे ये तो मैन्युफैक्चरिंग पे लगता था। अगर आप सेल कर रहे हो, अगर आप गुड्स को मैन्युफैक्चर करके सेल कर रहे हो या ट्रेडर सेल कर रहा है, तो वो केस में अगर आपका इंट्रास्टेट सप्लाई होता है, इंट्रास्टेट सेल होता है, तो लगता था वैट, वैट। और उसके बाद में अगर वही आपका इंटरस्टेट सेल होता है, इंटरस्टेट सेल होता है तो लगता था सीएसटी, सेंट्रल सेल्स टैक्स आपके ऊपर लगता था। भाई साहब समझे आप? तो सर क्या ऐसा होता था कि एक मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चरिंग करके सेल भी कर रहा है तो उसके ऊपर दोनों टैक्स लगते थे, एक्साइज भी लगता था क्योंकि एक्साइज मैन्युफैक्चरिंग पे था, और जब वो सेल कर रहा है तो उसके ऊपर यहाँ पे वैट या सीएसटी लग रहा है, दोनों टैक्स लगते थे। इसलिए तो जीएसटी आया क्योंकि लोग परेशान थे, ये क्या लगा के रखा है, एक्साइज भी, वैट भी, सीएसटी भी, डबल टैक्सेशन। हाँ, लेकिन अगर आप ट्रेडर हो तो ट्रेडर पे, ट्रेडर मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर रहा, ट्रेडर सिर्फ सेल कर रहा है, तो वो सिचुएशन में जहां तक देखा है तो वैट या सीएसटी ही लगता था। अगर आप सर्विस प्रोवाइडर हो तो सर्विस टैक्स लगता था। आई होप आपको ये स्ट्रक्चर पुराना शॉर्ट में समझ में आया होगा। नाउ फिर 1 जुलाई 2017 को कहा गया कि सारे गुड्स जीएसटी में लाओ और सेंट्रल और स्टेट आप अपने टैक्सेस, छोटे बड़े जो भी टैक्सेस हो गए सब मर्ज कर दो सिंगल जीएसटी में।
ठीक है, सब रेडी हो गए। ओके, अगर आपने लिस्ट देखी होगी दो, दो पेज पहले, तो सेंट्रल वालों ने सेंट्रल के टैक्सेस मर्ज कर दिए, स्टेट वालों ने सारे स्टेट के टैक्सेस मर्ज कर दिए। लेकिन कुछ गुड्स ऐसे हैं जो आज करंट सिचुएशन में जिनका एक पैर, कुछ गुड्स ऐसे हैं जिनका एक पैर ओके आज नए पीढ़ी में और एक पैर पुराने पीढ़ी में है, जिसमें टोबैको प्रोडक्ट, टोबैको का एक पैर नए पीढ़ी में है और एक पैर पुराने पीढ़ी में है। ठीक है, दूसरी बात यहाँ पे ओपियम नारकोटिक्स, जिसके ऊपर एक्साइज भी लगेगा, जीएसटी भी लगेगा। कुछ गुड्स ओल्ड पीढ़ी वाले, ट्रेडिशन है, ओल्ड स्कूल है। <laughs> ओके, कुछ गुड्स है पुराने थॉट के, नहीं ओके हम एक्साइज भी और वैट में ही चलेंगे। अल्कोहल, अल्कोहल वो उसमें वो जीएसटी के नए पीढ़ी में आए नहीं। ओके, तो जहां तक देखा जाए अब यहां पे जो हमने डिस्कस किया उसको बाइफरकेट कैसे करें, ये चार्ट में देखते हैं। चलिए ये चार्ट मैं आपको एक बार समझा देता हूं। Taxability on goods in special cases, title बहुत अच्छे से मैंने डिजाइन किया है। Taxability on goods in special cases, पहला goods totally out of the levy of GST. मतलब ओके सर एक लाइन में बताओ कि ऐसे कौन से गुड्स हैं जिसके ऊपर जीएसटी आता ही नहीं है, वो बहुत पुराने ओल्ड थॉट मेंटालिटी के हैं जिसके ऊपर जीएसटी आता ही नहीं है। तो वो जहां तक देखा जाए तो अब ये तो यहां पे जो जीएसटी में आता ही नहीं है, तो यस मैं बता दूंगा। पहला है ओके, यानी they are subject to excise on manufacturing, VAT और सीएसटी ऑन सेल। पहला है petroleum product, petroleum crude, high speed diesel, motor spirit. Motor spirit मतलब या मतलब पहले में सॉरी ये टाइटल है पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो है, ओके ये टाइटल है कि पेट्रोलियम में पांच ऐसे प्रोडक्ट है, petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, motor spirit यानी पेट्रोल, ओके मोटर चलाने की स्पिरिट, ठीक है, मोटर स्पिरिट यानी petrol, ATF aviation turbine fuel, natural gas, ये जीएसटी में अभी बिल्कुल भी नहीं है। मैन्युफैक्चरिंग पे सेंट्रल एक्साइज लगता है और सेल पे इंट्रा होगा तो वैट लगता है, इंटर होगा तो सीएसटी लगता है। Second, alcoholic liquor for human consumption, alcoholic liquor for human consumption होगा तो ये बिल्कुल जीएसटी में नहीं है। जहां तक देखा जाए मैन्युफैक्चर होगा तो स्टेट एक्साइज लगता है, सेल होगा तो वैट एंड सीएसटी लगता है। ओके, आई होप थोड़ी क्लैरिटी आपको आ गई होगी कि ये ये लिस्ट ही लर्न कर लेना। ये छह गुड्स अभी फिलहाल एक जीएसटी में बिल्कुल भी नहीं है। Now second, good subject to excise and GST, जिसका एक पैर नए पीढ़ी में है और एक पैर पुराने पीढ़ी में है, ऐसे कौन से गुड्स है? Tobacco and tobacco product. Okay, इसके मैन्युफैक्चर पे आज भी एक्साइज लगता है सेंट्रल, और वो सेंट्रल एक्साइज लगता है, और उसके सेल पे या सप्लाई पे इंट्रा होगा तो सीजीएसटी एसजीएसटी लगता है और इंटर होगा तो आईजीएसटी लगता है।
नाउ नेक्स्ट, जहां तक देखा जाए यहाँ पे नो वैट और सीएसटी। और एक लॉजिक आपको बता दूं, अगर आपको जीएसटी लग रहा है, जीएसटी लग रहा है तो फिर वैट और सीएसटी नहीं लगते हैं। वैट और सीएसटी वहीं लगेंगे जहां जीएसटी नहीं है, जहां जीएसटी नहीं है। तो हाँ, एक्साइज और जीएसटी का कॉम्बिनेशन आ सकता है, एक्साइज और जीएसटी का कॉम्बिनेशन आ सकता है, पर वैट और सीएसटी यहां नहीं लगेंगे क्योंकि उनके सेल या सप्लाई पे हम जीएसटी लगा रहे हैं। और किसी जीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी। दूसरा है ओपियम, नारकोटिक्स एक्सेट्रा। अगेन ये जो है इसका एक पैर नए पीढ़ी में है, मतलब इसके सेल या सप्लाई पे सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी लगेगा और इसके मैन्युफैक्चरिंग पे स्टेट एक्साइज लगेगा। ओके, इंटर लेवल पे मैं इतना, क्योंकि इंटर लेवल पे इस पे क्वेश्चन आते हैं तो मैं कम से कम ये जो चीज़ें, सारी चीज़ें, आप तो नए नए फाउंडेशन से आते हो तो इंटर लेवल पे ओके ये कहाँ से आपको समझ में आता है, तो ये अगर आपने मेरा क्लास किया होगा तो यहाँ हमने बहुत डिस्कस किया इसके ऊपर। ओके, तो जहाँ तक देखा जाए ओपियम, नारकोटिक्स एक्सेट्रा तो स्टेट एक्साइज, और सेल होगा तो सीजीएसटी और एसजीएसटी। तो ये दो कैटेगरी के गुड्स ऐसे हैं जहां टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट और दूसरा ओपियम नारकोटिक्स जो है, ओके, ये इनका एक पैर जीएसटी में है, एक पैर एक्साइज में है। नाउ थर्ड, जहां तक हम देखें तो नेक्स्ट अगर हम बात करें बाकी सारे गुड्स और सर्विसेज की बात करूं तो उसके ऊपर ओनली ओनली जीएसटी लगेगा। इंट्रा होगा तो सीजीएसटी, एसजीएसटी और इंटर स्टेट होगा तो आईजीएसटी। आई होप आपको ये चार्ट समझ में आया होगा। यस और नो? यस और नो? चलिए, ये चार्ट आपके नोटबुक में लिखना है, अभी मैं टाइम दूंगा, लिखो। और जो ओडी पीढ़ी में देख रहे हैं पॉज करके लिखो, जो ओडी पीढ़ी में देख रहे हैं वो पॉज करके लिखो। यस बेटा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये लिखते वक्त पूरा आपका अभी लर्न हो जाना चाहिए। सेकंड, यहाँ जब चार्ट लिख रहे हो तब कौन से पेज का चार्ट आप ड्रॉ कर रहे हो उसका रेफरेंस जरूर दीजिएगा। ओके, उसका रेफरेंस जरूर दीजिएगा। और मैंने भी कोशिश की है ड्रॉ चार्ट का पंच करने की, जहां जहां हमें चार्ट बनाना है वहां मैंने पूरा पंच करने की कोशिश की है। नेक्स्ट, यहां एक हिंदी में लिख लो सेकंड पॉइंट पे, और सेकंड पॉइंट पे ये हिंदी में लिख लो यहाँ पे कि जहां जीएसटी लगेगा वहां सीएसटी और वैट कभी नहीं लगेगा। एक्साइज का कॉम्बिनेशन आ सकता है और सीएसटी और वैट कभी नहीं लगेगा। तो आइदर आपको एक्साइज, वैट या सीएसटी लगेगा या जीएसटी और एक्साइज लगेगा, पर वो नहीं। और बाकी सारे गुड्स पे जीएसटी और सर्विस टैक्स तो टोटली सबस्यूम हो गया है। ओके, तो चलिए बेटा, ये हमने चार्ट देखा, यहाँ पे डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं।
अब आते हैं constitutional amendment for GST, article 246 A. अब देखो, आपने कहीं लॉ में पढ़े होगे या कस-, कस्टम में आप पढ़ोगे या पढ़ा होगा, अगर आपको याद होगा तो आर्टिकल 246 है, उसमें शेड्यूल 7 है। शेड्यूल 7 में आपके सामने तीन लिस्ट आती है। कौन सी तीन लिस्ट आती है? List 1 called as union list, list 2 called as state list और लिस्ट 3 कॉल्ड एज यहाँ पे क्या, concurrent list. List 1 union list, union list, state list और कॉन्करेंट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, ये तीन लिस्ट आती है। अब सेकंड आपको ये बता दूं कि ये आर्टिकल 246 था। जीएसटी लगाने की पावर, क्योंकि ये लिस्ट से ही पावर मिलती है आपको टैक्स लगाने की, तो जीएसटी के, जीएसटी लगाने का पावर ना लिस्ट 1 में था जब ये कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, ना लिस्ट 2 में था, ना लिस्ट 3 में था। तीनों लिस्ट में जीएसटी लगाने का पावर बिल्कुल भी नहीं था। ठीक है, तो सर क्या वैसे भी संविधान अमेंडमेंट होना ही था और हमने जीएसटी के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की 2016 में, 101st अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की with 2/3 voting in the Lok Sabha as well as Rajya Sabha. तो जब हमने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की तो इसमें लिस्ट में ऐड कर देते। भाई साहब ये लिस्ट बहुत क्लियर है, लिस्ट 1 उस पर सेंट्रल ही लॉ बनाएगा, लिस्ट 2 उसके ऊपर स्टेट ही लॉ बनाएगा, और लिस्ट 2 इस पे दोनों लॉ बनाएंगे पर अलग अलग बनाएंगे। मेरा स्टेटमेंट कैच करना, इस पे दोनों लॉ बनाएंगे पर अलग अलग बनाएंगे। तो हम किस में डाले जीएसटी की एंट्री? लिस्ट 1 में डाले तो सेंट्रल को पावर मिल जाएगी, लिस्ट 2 में डाले तो स्टेट को, और लिस्ट 3 में डाले तो दोनों फिर अलग अलग बनाएंगे। जबकि हमें जीएसटी लॉ ऐसा बनाना था कि कॉमनली दोनों चलाए, दोनों का कॉमन पोर्टल हो, जीएसटीएन कॉमन पोर्टल हो सेंट्रल और स्टेट का, और दोनों मिलकर चलाए और दोनों कॉमन पॉलिसी डिसाइड करके चलाए। इसलिए ये लिस्ट में वो पॉसिबल नहीं था, ये लिस्ट में पॉसिबल नहीं था। तो क्या किया गया, तो फिर यहाँ पे एक न्यू आर्टिकल इंट्रोड्यूस किया गया, और वो न्यू आर्टिकल इंट्रोड्यूस किया गया आर्टिकल 246 ए, okay for GST, okay for GST नया आर्टिकल, क्योंकि जब तक कॉन्स्टिट्यूशन से सोर्स नहीं मिलता हम आगे कैसे बढ़ेंगे। तो ये आर्टिकल 246 ए जो है यहाँ पे बनाया गया। अब आर्टिकल 246 ए क्या कहता है, चलिए आप मेरे साथ पढ़ोगे। Notwithstanding to anything containing in article 246 and 254, मतलब आर्टिकल 246 में कुछ भी कहा होगा वो बाजू में रखो, उसमें हमें ध्यान नहीं देना है। ओके, आर्टिकल 246 एंड 254, 254 related to other amendments of, uh, GST, उसको ध्यान में, उसको बाजू में रखकर पार्लियामेंट एंड, ओके वर्डिंग देखो, parliament and subject to clause 2 legislature of every state.
ओके, हमें ये लॉ ऐसा बनाना था कि दोनों पार्लियामेंट एंड वर्ड डालना था और and legislature of state word डालना था। मैं डांस नहीं कर रहा हूं। ओके, पार्लियामेंट वर्ड डालना था और लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट भी वर्ड डालना था। तो parliament and legislature of every state have power to make the law with respect to goods and service tax import by union और बाय सच स्टेट। दोनों मिलकर लॉ बनाएंगे। Okay, for levy of GST on all goods और सर्विसेज। इंडिया के सारे गुड्स और सर्विसेज पे टैक्स लगाने का पावर होगा, एक्सेप्ट अगर कोई एक्सेप्शन में जो मैंने अभी आपको पढ़ा है, ओके, वो एक्सेप्शन छोड़ के सारे गुड्स पे लगाने का पावर आर्टिकल 246 ए में रहेगा। सो दोस्तों, कौन सी सोर्स एंट्री है जीएसटी की? बोलो बोलो मेरे साथ जोर, जोर से बोलो, कौन सी सोर्स एंट्री है? आर्टिकल 246 है। और आर्टिकल 246 ए के तहत पावर लेके यहाँ पे ओके जीएसटी लगाया गया। समझा कि नहीं समझा? समझा होगा तो यस टाइप करो फटाफट। Now next, parliament has, हाँ ये अंडरलाइन करना, parliament has exclusive power to make a law with respect to goods and service tax, the supply of goods और services of both take in the course of interstate trade और कॉमर्स। हाँ चलिए भाई, मैंने आपको पढ़ाया कि सीजीएसटी लॉ, सीजीएसटी लॉ सेंटर बनाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी, वो तो एक ही लॉ होगा पूरे इंडिया में। एसजीएसटी लॉ ये 28 स्टेट्स प्लस थ्री, थ्री, थ्री कौन से, कोई बताएगा थ्री कौन से? वेट करूंगा आपके आंसर का, देखना चाहता हूं। यानी ऐसे 31 स्टेट्स, जीएसटी के 31 स्टेट, ओके, और यूटीजीएसटी, यूटीजीएसटी फाइव, फाइव यूटीज, ओके, तो ये जो है सीजीएसटी एक ही रहेगा, एसजीएसटी 31 लॉज एवरी स्टेट बनाएगा जो एग्जैक्टली सीजीएसटी जैसे रहेंगे, और यूटीजीएसटी ओके जो यूनियन टेरिटरी में है। भाई साहब किसी का आंसर नहीं आया, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। ये तीन मतलब वो, वो वाले, वो वाले कौन से वाले, दिल्ली वाले, पुडुचेरी वाले, ओके दिल्ली पौंडीचेरी करेक्ट, और एंड, एंड जम्मू एंड कश्मीर, ऐसे 31 स्टेट लॉज बनेंगे। ये तो ठीक है, एक जीएसटी ओके 31 स्टेट एसजीएसटी जो एग्जैक्टली सीजीएसटी जैसे रहेंगे क्योंकि साथ में मिलकर बना रहे हैं, प्रॉब्लम क्या है, और 5 यूटी जो एग्जैक्टली सीजीएसटी जैसे रहेंगे। ये तो समझ गया। ओके, एक और टैक्स है ना भाई, कौन सा टैक्स है? आईजीएसटी। आईजीएसटी मतलब integrated of central and state. Okay, IGST, ये लॉ कौन बनाएगा हमें बताइए, ये लॉ कौन बनाएगा? ओके, ये तो हम स्टेट वाइज सेंट्रल वाइज कैसे, तो फिर कॉन्स्टिट्यूशनल एंट्री में कहा गया अच्छा अगर बात आईजीएसटी यानी इंटर स्टेट की है, क्योंकि आईजीएसटी इंटर स्टेट पे लगता है भाई साहब, ओके, तो इंटर स्टेट की बात है और आईजीएसटी लॉ बनाना है तो ये पार्लियामेंट ही बनाएगा।
ओके, पार्लियामेंट ही बनाएगा और इसका रेवेन्यू पार्लियामेंट मतलब सेंट्रली बनाएगा और इसका रेवेन्यू पहले सेंट्रल कलेक्ट करेगा पूरा और बाद में वो डिस्ट्रीब्यूट करेगा। हाँ, इसलिए जब हम आईजीएसटी पे करते हैं तो पूरा दे देते हैं, बाद में सेंटर उसको डिस्ट्रीब्यूट करती है। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा। तो ऐसे सिचुएशन में अगर इंटरस्टेट की बात है तो इंटरस्टेट के लिए एक्सक्लूसिव पार्लियामेंट लॉ बनाएगा। ये तो आर्टिकल 246 ए हो गया, चलो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन हो गई, हमें पावर मिलने वाली है जीएसटी की। ओके, खुशी मनाओ, अब जीएसटी लॉ पढ़ेंगे। इमेजिन करना आप 1 जुलाई 2017 को मेरे सामने बैठे हुए हो और मैं जीएसटी का अनाउंसमेंट कर रहा हूँ और जीएसटी लॉ बनाने वाला हूँ और आपके सामने प्रेजेंट करने वाला हूँ और पूरा इंडिया इस लॉ को फॉलो करने वाला है और इसकी सोर्स एंट्री हमें आर्टिकल 246 ए से मिल रही है। ओके, समझ में आया? ओके, चलिए आगे क्या कहते हैं वो एक्सप्लेनेशन में। आगे कहते हैं the provision of this article shall in respect of goods and services tax referred in clause 5 of article 279 A take effect on the date recommended by the date recommended by goods and service tax council. सबसे पहले तो एक वर्ड समझ लेते हैं, ये काउंसिल क्या है भाई साहब? हर स्टेट की अलग गवर्नमेंट है, हर स्टेट अपना गवर्नमेंट का एग्जिस्टेंस रखता है, सेंट्रल की अलग गवर्नमेंट है, दोनों साथ में मिलकर बनाएँगे। मतलब क्या करेंगे? ओके, क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या करेंगे, दोनों साथ में मिलकर बनाएँगे, मतलब क्या करेंगे? तो एक काउंसिल बनाया जाएगा, परिषद, और वो परिषद में सेंटर के भी मेंबर होंगे और स्टेट के भी मेंबर होंगे, दोनों साथ में बैठेंगे और जीएसटी की पॉलिसी डिसाइड करेंगे, जिसके हमको कहते हैं जीएसटी काउंसिल। अगर आपने ऑफिस में काम किया होगा तो बहुत बार ये वर्ड सुना होगा, जीएसटी काउंसिल। ओके, इंटर में थोड़ा भी जीएसटी अच्छे से पढ़ा होगा, थोड़ा सा, थोड़ा सा भी अच्छे से पढ़ा होगा तो ये नाम सुना होगा जीएसटी काउंसिल। ठीक है, ये जीएसटी काउंसिल ओके, जिसमें सेंटर, सेंटर के फाइनेंस मिनिस्टर रहेंगे जो यहाँ पे चेयरपर्सन रहेंगे और vice chairman as well as member states के रहेंगे, और दोनों बैठेंगे। अब तो हर महीने में बैठते हैं, निर्मला जी हर महीने में बैठती हैं। ओके, और यहाँ पे जीएसटी अभी क्या डिसीजन लिए और जीएसटी के इतने एग्रेसिव डिसीजन ले रही है सेंटर और स्टेट। रजिस्टर, आपने ऑफिस में काम किया होगा तो रजिस्ट्रेशन के बाप रे इतना स्ट्रिक्ट बना रही है, 60-70% कैंसलेशन है रजिस्ट्रेशन का जीएसटी। क्यों? क्योंकि फ्रॉड हो रहा है। भाई साहब कुछ लोग फ्रॉड होने की वजह से पूरा देश सफर कर रहा है, पूरा देश सफर कर रहा है, ये नहीं सोचा जा रहा है। अरे अरे ऐसे ऐसी चीजें है ना जीएसटी में, आगे आगे देखो बताऊँगा आपको। तो जहाँ तक देखा जाए तो एक काउंसिल बनाया जाएगा और ये काउंसिल प्रेसिडेंट, डायरेक्ट प्रेसिडेंट के अंडर में बनाया जाएगा। ओके, और वो काउंसिल ओके यहाँ पे आर्टिकल 279 ए क्लॉज 5 में दिए गए गुड्स।
ओके, तो अभी थोड़ा आपको कौन से गुड्स आर्टिकल 279 ए फाइव में दिए, मैंने नीचे लिखा हुआ है। Article 279 A five covers the following five goods. कौन से फाइव गुड्स? पढ़ो पढ़ो एक बार, कुछ तो भी पढ़ा जैसा लगेगा, पढ़ो मेरे साथ। ओके गांव वालों पढ़ो, क्या? Petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, motor spirit मतलब petrol, natural gas, aviation turbine fuel. ये पांच ऐसे गुड्स है जिसके ऊपर जीएसटी कब से लाना है ये काउंसिल डिसाइड करेगा, मतलब सेंटर और स्टेट मिलकर डिसाइड करेंगे पेट्रोल पे कब लाएंगे जीएसटी, ओके जीएसटी के स्कोप में कब आएगा। ये जब तक काउंसिल डिसाइड नहीं करेगा तब तक ये गुड्स जीएसटी में नहीं आएंगे। और उसका इसको थोड़ा अलग ढंग से आपके सामने प्रेजेंट करता हूं। मतलब ये हुआ कि ये गुड्स पे जीएसटी आ सकता है, पर कब आएगा? जब जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा। जीएसटी में आने के फायदे क्या है? तो ये जो गुड्स अभी एक्साइज में है, ये जो गुड्स अभी यहाँ पे, अ, वैट और सीएसटी में है, उसमें उनके परचेसेस पे क्रेडिट नहीं मिलते हैं। ओके, तो इमेजिन करो पेट्रोल जब हिंदुस्तान पेट्रोलियम के फैक्ट्री से निकल रहा है तो उसके ऊपर एक्साइज वैट लग रहा है, फिर वो डिस्ट्रीब्यूटर के पास आ रहा है उसके ऊपर एक्साइज और वैट लग रहा है, फिर डिस्ट्रीब्यूटर से वो होलसेलर के पास आ रहा है, एक्साइज और वैट लग रहा है, हर स्टेज पे एक्साइज और वैट लगते जा रहा है, वो रिटेलर तक आ रहा है, एक्साइज और वैट लगते जा रहा है, और कहीं पे परचेसेस के क्रेडिट नहीं मिल रहे हैं। ओके, कोई सेटअप नहीं मिल रहा है परचेसेस का। तो भाई साहब परचेसेस के सेट ना डिस्ट्रीब्यूटर को सेटअप है, ना होलसेलर को सेटअप है, ना रिटेलर को सेटअप है, ना कंज्यूमर को सेटअप है, कहीं पे सेटअप नहीं। और हर स्टेज पे ए, ओके यहाँ पे VAT, sales tax, VAT, sales tax लगते जा रहे हैं और मैन्युफैक्चरिंग स्टेज पे एक्साइज लगते जा रहा है। तो भा-, भाई साहब इसमें इतना डबल टैक्सेशन है, इतना कैस्केडिंग इफेक्ट है और क्रेडिट है नहीं, इसलिए प्राइसेस पेट्रोल और डीजल की बहुत ज्यादा है। पर अगर ये जीएसटी के स्कोप में आ जाए तो क्रेडिट देना मैंडेटरी हो जाएगा, और क्रेडिट देना मैंडेटरी हो जाएगा मतलब मैन्युफैक्चरर से डिस्ट्रीब्यूटर ने खरीदा तो डिस्ट्रीब्यूटर को परचेस के सेट ऑफ मिल जाएंगे जीएसटी के, डिस्ट्रीब्यूटर से रिटेल होलसेलर ने खरीदा तो होलसेलर को परचेस के सेट ऑफ मिल जाएंगे। सेट ऑफ मिले तो tax only on value addition ही होगा, प्राइसेस कम हो जाएगी। आई होप आपको समझा होगा, आई होप आपको समझा होगा। इसलिए ये पांच गुड्स जो है अभी फिलहाल जीएसटी में नहीं है, पर आने चाहिए। जीएसटी काउंसिल मीटिंग में तीन बार क्वेश्चन उठाया गया और कांग्रेस ने उठाया, क्योंकि राजीव गांधी, अ, सॉरी, अ, यहाँ पे रा-, राहुल गांधी जो है, राहुल गांधी इन्होंने यहाँ पे कह दिया था कि भाई जीएसटी को जी-, अ, सो, पेट्रोलियम प्रोडक्ट को जीएसटी में लाया जाए, और कुछ स्टेट ने यह पॉइंट उठाया था जीएसटी काउंसिल में कि लाया जाए, पर, अ, सेंटर ने अपने हाथ खड़े कर दिए। सेंटर ने कह दिया सारे स्टेट अगर मानेंगे तो हम लाने को रेडी है। जो बीजेपी गवर्न स्टेट थे वो नहीं माने, कुछ कांग्रेस गवर्न स्टेट थे वो भी नहीं माने, एक दो स्टेट मान रहे थे कि लाओ इसको जीएसटी में तो प्राइसेस कम होगी।
लाओ इसको जीएसटी में तो प्राइस, ओके प्राइजेस कम होगी, लेकिन भाई साहब ये जीएसटी में नहीं आ पा रहा है, आज भी नहीं आ पा रहा है। जीएसटी को आने को अब इतने साल हो गए तभी नहीं आ पा रहा है, पता नहीं ओके वो दिन कब आएगा जब जीएसटी काउंसिल में सब लोग बैठेंगे और कहेंगे कि लाओ अब पेट्रोल लाओ, डीजल लाओ, ओके जीएसटी में लाओ सो दैट उसके प्राइसेस कम हो गए। समझा होगा? ओके तो पेट्रोल का पी टाइप करो। तो ये पाँच पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स ऐसे हैं कि जो है GST on this will be applicable from the date on which recommended by GST Council in future. अभी तो नहीं है, पर जिस दिन जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा उस दिन ये जीएसटी के स्कोप में आएगा। समझा कि नहीं समझा? समझा सर, बोलो sir, yes sir, okay done sir. चलो नेक्स्ट लेते हैं article 269 A, levy and collection of goods and service tax in the course of interstate trade और कॉमर्स। अगर आप इंटरस्टेट सप्लाई करते हो तो उसके ऊपर लेवी क्या है, तो देखो goods and service tax on supplies in the course of interstate trade और commerce shall be levied by government of India and such tax shall be, हाँ अब ये आर्टिकल ये क्लियर कर देता है कि अगर इंटरस्टेट होता है तो उसके ऊपर लेवी और कलेक्शन सेंट्रल ही करेगी, मतलब आईजीएसटी सिंपल वे में ओके आईजीएसटी की पावर आ रही है, आईजीएसटी की पावर आ रही है, इसके ऊपर लेवी एंड कलेक्शन सेंट्रल ही करेगा। Such tax shall be apportioned between union and states in such a manner as may be provided by parliament by law on recommendation of GST Council. हाँ, कलेक्शन सेंट्रल कर लेगी, लॉ भी सेंट्रल बनाएगी आईजीएसटी का, और फिर जो कलेक्शन होगा वो, वो बाद में गवर्नमेंट सेंट्रल और स्टेट में अपोर्शन करेगी, वो बाद में गवर्नमेंट सेंट्रल और स्टेट में अपोर्शन करेंगे। और अब तो ये तो जो डिसाइडेड फॉर्मूला है वो तो डायरेक्ट जीएसटी पोर्टल का अगर नाम सुना होगा तो पोर्टल में ही वो प्रोग्रामिंग बनाई हुई है। जैसे ही आईजीएसटी कलेक्ट होता है पोर्टल खुद ही उसको सेग्रीगेट करके दे देता है based on your place of supply. आपको जब आप जीएसटी आर वन फाइल करते हो, जीएसटी आर थ्री भी फाइल करते हो, तो आपको प्लेस ऑफ सप्लाई बताने पड़ते हैं। तो based on your place of supply portal खुद ही उसको बाइफरकेट कर देता है। ओके, पर आपको बाइफरकेट करने की जरूरत नहीं, आपको आईजीएसटी का पूरा पेमेंट कर देना पड़ता है। तो ये आर्टिकल बस इसलिए लाया गया क्यों, क्योंकि इसमें यह कहा गया कि आईजीएसटी का लॉ सेंट्रल बनाएगा, कलेक्शन सेंट्रल करेगा और बाद में वो अपोर्शन किया जाएगा as per the formula decided between central and state. Okay, next, for the purpose, for this clause, supply of goods or services or both in the course of import into territory of India, goods or services import into territory of India shall be deemed to be a supply of goods or services in the course of interstate trade. अब एक बच-, बच्चे ने मुझे सवाल पूछा कि सर जब हम इंपोर्ट करते हैं तो बेसिक कस्टम ड्यूटी लगती है और एसीडी थ्री सेवन जिसे आईजीएसटी कहते हैं, आईजीएसटी, तो जो जीएसटी लगता है वो सिर्फ आईजीएसटी के नाम से क्यों लगता है? जैसे एसीडी थ्री सेवन को आईजीएसटी क्यों बोला जाता है इंपोर्ट में, उसको सीजीएसटी एसजीएसटी क्यों नहीं बोलते? भाई साहब ये एक्सप्लेनेशन है। ये कहते हैं जब भी कोई गुड्स इंडिया में इंपोर्ट होगा या सर्विस इंपोर्ट होगी, सुनना, गुड्स इंपोर्ट होगा या सर्विस इंपोर्ट होगी तो वो जो है वो इंटरस्टेट ही माना जाएगा, इंटरस्टेट ही माना जाएगा और उसके ऊपर आईजीएसटी लगेगा। एक ये एंगल से बताया, इसको दूसरे एंगल से बताता हूं। इंटरस्टेट का मीनिंग बहुत लिटरल मत लेना। इंटरस्टेट मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट, वो तो आता ही है। इंटरस्टेट मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट, वो तो आता ही है। पर इंटरस्टेट का मतलब एक कंट्री से दूसरी कंट्री भी इंटरस्टेट के डेफिनेशन में कवर होगा। मतलब इन शॉर्ट इंडिया के इंपोर्ट ट्रांजैक्शन गुड्स और सर्विस के और इंडिया के एक्सपोर्ट ट्रांजैक्शन गुड्स और सर्विस के ये इंटरस्टेट कहलाए जाएंगे, इंटर कंट्री नहीं, इंटरस्टेट कहलाए जाएंगे। मतलब इंटरस्टेट के डेफिनेशन में स्टेट टू स्टेट तो आएगा ही, प्लस कंट्री टू कंट्री भी आएगा। I hope you understood. Okay, and then amount apportioned to a state under clause 1 shall not form a part of consolidated fund of India. ये भी लाइन देखो कितनी अच्छी है। जो अमाउंट आपको सुनना, जो अमाउंट आईजीएसटी का आएगा वो स्टेट को एज अ टैक्स बांटा जाएगा, कंसोलिडेटेड फंड का पार्ट नहीं माना जाएगा। कंसोलिडेटेड फंड क्या होता है कि जो सेंटर के पास पैसा आता है, फिर कहीं फ्लड आ गया उसको पैसा सेंटर ने दिया, कहीं अर्थक्वेक आ गया, कहीं पॉलिसी के लिए पैसा दिया, वो सेंटर का उपकार होता है स्टेट पे। ये उपकार नहीं है, ये स्टेट के राइट्स है। इसलिए ओके, जो भी आईजीएसटी का पैसा स्टेट को मिलेगा पोर्शन ओके, वो उपकार के तहत नहीं मिलेगा, वो राइट्स के तहत मिलेगा। आपको समझ में आया? ओके, तो ये था रिगार्डिंग टू आर्टिकल 269 ए, हमने यहाँ पे कंप्लीट किया। ओके, समझा कि नहीं समझा? यस और नो? चलो डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। आर्टिकल 269 ए हमने यहाँ कंप्लीट किया। नेक्स्ट इस पे आ जाओ आर्टिकल 366। आर्टिकल 366 इसके भी कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन ले लेते हैं, डेफिनेशंस ले लेते हैं। आर्टिकल 366 ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन डिफाइन करता है जीएसटी यानी क्या, और वो डिफाइन करता है 366 12 ए में। जब जब भी इंडिया में जीएसटी वर्ड यूज किया जाएगा, किसी भी एक्ट में जीएसटी वर्ड यूज किया जाएगा, तो उस जीएसटी का मतलब हमारे संविधान के हिसाब से क्या लिया जाएगा। ये संविधान की डेफिनेशन है। तो ये संविधान की जो डेफिनेशन है, कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशन जीएसटी की, ये देखते हैं। Means any tax on supply of goods or services or both except taxes on supply of alcoholic liquor for human consumption. सुनिए गांव वालों, जीएसटी का मतलब कोई भी टैक्स जो सारे गुड्स और सर्विसेज पे होगा या दोनों पे होगा, except alcoholic liquor for human consumption. जब भी ओके, मतलब क्या, मतलब होगा कि alcoholic liquor for human consumption को छोड़ के सारे गुड्स और सर्विसेज पे टैक्स लगाने, जीएसटी लगाने का पावर यहाँ पे गवर्नमेंट के पास है। मतलब सारे गुड्स पे जीएसटी लग सकता है। अल्कोहल कहाँ एक्सक्लूड किया है बेटा? ये यहाँ पे एक्सक्लूड। अल्कोहलिक लिकर पे जीएसटी नहीं आएगा, अल्कोहलिक लिकर पे जीएसटी नहीं आएगा। तो अब मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहता हूं और इसका जवाब जरूर दीजिएगा। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे भी जीएसटी नहीं आता है, हमारा चार्ट भी आप देख सकते हो, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे भी जीएसटी नहीं आता है। और सेकंड, यहां अल्कोहल पे भी जीएसटी नहीं आता है, पर दोनों में डिफरेंस क्या है? अल्कोहल पे भी जीएसटी नहीं आता है, पर दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों पे भी जीएसटी नहीं आता है, जो एग्जिस्टिंग टैक्सेस थे वही लगेंगे, सेंट्रल एक्साइज या स्टेट एक्साइज, वैट और सीएसटी, पर दोनों में डिफरेंस क्या है? बोलिए बोलिए बोलिए। अगर आप डिफरेंस देखते हो तो बहुत थिन लाइन डिफरेंस है। अल्कोहल पे जीएसटी नेवर आएगा, ये कॉन्स्टिट्यूशन ने बोला है, ये कॉन्स्टिट्यूशन ने बोला है। मतलब अल्कोहल पे जीएसटी लाना है तो हमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करनी पड़ेगी, आर्टिकल 366 12 ए अमेंड करना पड़ेगा, यानी हमारा संविधान अमेंड करना है। मतलब two third voting in Lok Sabha and Rajya Sabha, two third voting in Lok Sabha और राज्यसभा करनी पड़ेगी। समझा है नहीं समझा? ओके, तो अल्कोहल पे जीएसटी लगाने के लिए ताकत चाहिए। इतना स्टेट गवर्नमेंट ने अपने आप को प्रोटेक्ट किया, गवर्नमेंट ने, स्टेट गवर्नमेंट ने कहा अल्कोहल का रेवेन्यू हमारा है, मतलब हमारा है, तो ही जीएसटी ठीक है। और उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में लिखवा के लिया, लिखवा के लिया कि नहीं तो कल जाके सेंट्रल का मूड हो जाए, हो सकता है कोई डिक्टेटर आ जाए सेंटर में और वो कहते लाओ चल लाओ लाओ अल्कोहल भी लाओ जीएसटी में, हमें भी रेवेन्यू चाहिए, सीजीएसटी चाहिए उसके ऊपर। नहीं नहीं नहीं, अल्कोहल पे अगर जीएसटी लाना रहा तो संविधान को अमेंड करना पड़ेगा। लेकिन पेट्रोलियम प्रोडक्ट पे जीएसटी लाना है तो सिर्फ जीएसटी काउंसिल का रिकमेंडेशन चाहिए, सिर्फ जीएसटी काउंसिल का एक्ट, मतलब वो प्रोडक्ट अभी डीएक्टिव है, है जीएसटी भाई पर डीएक्टिव है, उसको एक्टिवेट करने के लिए सिर्फ ओके हमें जीएसटी काउंसिल का यहाँ पे मीनिंग चाहिए। ओके, तो मतलब जीएसटी काउंसिल का रिकमेंडेशन चाहिए। तो ये था डिफरेंस दोनों में। पर कंक्लूजन ये है कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट के पांच प्रोडक्ट्स और अल्कोहल ऐसे छह प्रोडक्ट्स ओके जीएसटी के स्कोप में नहीं आएंगे, जीएसटी के स्कोप में नहीं आएंगे। Next, as per article 26A, services means anything other than goods. Detail discussion हम नेक्स्ट ओके चैप्टर में करेंगे, what do you mean by service. अभी तो मीनिंग ये लेना कि सर्विस मतलब anything, anything other than goods. उसके बाद में स्टेट का मतलब क्या, तो स्टेट का मतलब मैं पढ़ा चुका हूँ। ओके, वो स्टेट जहां या वो यूनियन टेरिटरी जहां लेजिस्लेचर है, इसलिए टोटल स्टेट आपके 28 प्लस 3 यानी ऐसे 31 स्टेट्स आपके बन जाएंगे।
आपके 31 स्टेट्स यहाँ पे बन जाएंगे। चलो एक काम करो, ये जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स है ना, जो हमने ऊपर देखा पेट्रोलियम प्रोडक्ट, इसको कहा जाता है, वहां साइड में लिख दो, okay, they are also called, okay, petroleum product plus alcohol कर देना, plus alcohol, okay, they are also called, also called non taxable supply. इसके आगे मैं नॉन टैक्सेबल सप्लाई कहूंगा इसको, as non taxable supply of GST. GST के लिए वो नॉन टैक्सेबल सप्लाई कहा जाएगा। They are also called non taxable supply of GST. Done, very good. Non taxable supply of GST. Okay, चलो जीएसटी काउंसिल, भाई साहब काउंसिल जो है डायरेक्टली हमारे प्रेसिडेंट के अंडर में बनाया गया है, और 101st अमेंडमेंट जब की तो काउंसिल भी उसके साथ कॉन्स्टिट्यू, मतलब ये काउंसिल जो बनाया गया ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल इसमें ऐड किया गया। मतलब ये जनरल ऐसा नहीं कि कभी भी उड़ा दो काउंसिल को, नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू बनाया गया, कॉन्स्टिट्यूशन की पावर के थ्रू बनाया गया, और ये डायरेक्ट प्रेसिडेंट के अंडर में बनाया गया, यानी इसकी रिपोर्टिंग डायरेक्ट प्रेसिडेंट को होगी। ओके, उसके बाद में मेंबर, मेंबर में चेयरपर्सन यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर रहेंगे, बाकी, बाकी मिनिस्टर जो स्टेट्स के रहेंगे वो मेंबर रहेंगे, और वाइस चेयरपर्सन स्टेट यहाँ पे इलेक्ट करेंगे। ओके, तो ये था जीएसटी काउंसिल का स्ट्रक्चर जो यहाँ पे बनाया गया। नेक्स्ट आ जाओ, रिकमेंडेशन ऑफ जीएसटी काउंसिल। ये जीएसटी काउंसिल जो मीटिंग हर महीने में होती है, होता क्या है इसके अंदर यार, बताओ ना थोड़ा। ओके, यहाँ जीएसटी काउंसिल, एक बात कह दूं, जीएसटी के डिसीजंस अब प्योरली ना सेंट्रल के हाथ में है ना स्टेट के हाथ में, ये जीएसटी काउंसिल के हाथ में है। जब तक जीएसटी काउंसिल डिसाइड ना करे तब तक पत्ता भी नहीं हिल सकता। इसलिए जीएसटी काउंसिल के जो मंथली रिकमेंडेशंस आते हैं या जब भी मीटिंग होती है तब रिकमेंडेशंस आते हैं तो बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि जीएसटी काउंसिल के रिकमेंडेशंस आए मतलब लॉ में चेंज होने वाला है। इसलिए ओके, आज अगर बोला जाए one of the most changing and fluctuating law of India, तो जिसे कहा जाता है जीएसटी, क्योंकि वो इनकम टैक्स जैसा भी नहीं है। इनकम टैक्स तो साल में ओके प्रपोजल्स आते हैं, फाइनेंस बिल में प्रपोजल आते हैं, फिर चेंज होता है, साल में चेंज होता है। और जीएसटी जो है वो जीएसटी काउंसिल के मीटिंग पे चेंज होता है। इतना ज़्यादा चेंज होता है कि जो पढ़ाने वाला है वो भी परेशान हो जाता है। <laughs> ओके, पर मैं ऐसा वैसा सब्जेक्ट नहीं पढ़ाता हूँ, मैं जीएसटी पढ़ाता हूँ। <laughs> ठीक है, तो यहाँ पे जहाँ तक देखा जाए।
तो जीएसटी काउंसिल के मीटिंग में क्या क्या रिकमेंडेशंस आते हैं, कौन कौन से आ सकते हैं, किस टाइप के रिकमेंडेशन आ सकते हैं, पढ़ लेते हैं। Goods and Service Tax Council shall make a recommendation to union and state both. Tax to be subsumed in GST, कौन कौन से टैक्सेस सबस्यूम होने चाहिए जीएसटी में। 2017 में एक बार तो डिसाइड हो गया था कि इतने टैक्सेस सबस्यूम होने चाहिए, पर अभी भी कोई चिल्लर चिल्लर टैक्सेस चालू है, जैसा एंटरटेनमेंट टैक्स लोकल बॉडी का चालू है, उस स्टेट में कुछ छोटे छोटे टैक्सेस चालू है। अगर कल चाहे, कल जाके अगर ये डिस्कशन हो कि भाई टैक्सेस सबस्यूम करे कि नहीं करे, ओके, तो वो जीएसटी में यहाँ पे डिस्कशन हो सकता है। Okay, next, exemption in GST. GST के एग्जम्पशन जो है अब कॉमनली काउंसिल डिसाइड करेगा। पहले क्या होता था ओके, हर स्टेट अब अपने हिसाब से एग्जम्पशन डिसाइड कर रहा है, पर अब नहीं, अब जो है कौन से गुड्स पे एग्जम्पशन देना है, सर्विसेज पे एग्जम्पशन देना है, ये सब जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगा। Next, model of GST law. GST law कैसा होना चाहिए, उसकी levy, apportionment of goods and service tax levied और इंटरस्टेट ट्रेड, मतलब जीएसटी लॉ का पूरा स्ट्रक्चर, उसकी अमेंडमेंट्स, उसमें चेंजेस, उस पर डिस्कशन, उसकी पॉलिसी का स्कोप, ये सब अब जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगा। भाई साहब ये जब तक डिसाइड नहीं करेगा तब तक पत्ता भी नहीं हिलेगा अब जीएसटी का। ओके, और इंटरस्टेट ट्रेड कॉमर्स होगा तो वो केस में आईजीएसटी का अपोर्शनमेंट कैसे होगा वो भी जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगा। Threshold limit of turnover below which goods and service may be exempted from okay GST, मतलब थ्रेशोल्ड लिमिट यानी 20 लाख कुछ केस में, वैसे तो जनरल लिमिट 20 लाख है, लिखना होगा तो जनरल लिमिट 20 लाख है, 20 lakhs, but but in special cases, special cases 10 lakhs या 40 लैक्स है, 10 लैक्स है 40। थ्रेशोल्ड मतलब कितनी बेसिक लिमिट जिसके ऊपर जीएसटी नहीं लगनी चाहिए, बेसिक एग्जम्पशन, बेसिक थ्रेशोल्ड। जैसे इनकम टैक्स में आपने देखा होगा तो 2.5 लाख 3 लाख ये बेसिक एग्जम्पशंस दिए गए हैं। यहाँ पे भी जनरल थ्रेशोल्ड 20 लाख, यानी कोई भी बिजनेसमैन अगर बिजनेस कर रहा है तो 20 लाख तक जीएसटी नहीं लगेगा, वो जनरल लिमिट है। पर कुछ केसेस में 10 लाख है, कुछ केसेस में 40 लाख है। पर ये जो थ्रेशोल्ड लिमिट है ये भी कौन डिसाइड करेगा, जीएसटी काउंसिल। उसके बाद में जीएसटी रेट्स जो भी है, जैसे अभी 4 मेन ब्रांड रेट चालू है जीएसटी के, 5, 12, 18, 28, इतना तो जनरल नॉलेज आपको होगा। इतना भी अगर जनरल अवेयरनेस नहीं है तो भाई साहब वापस इंटर में जाके जीएसटी पढ़ो। तो और कुछ केस में 3% है, कुछ केस में 0.25% है, गोल्ड सिल्वर वगैरह प्रीशियस स्टोन्स डायमंड वगैरह हो गए तो अलग रेट्स है। तो ये रेट भी जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगा। दूसरा, कुछ स्पेशल रेट और rate for specified period to raise the additional resources during natural calamity. Natural calamity हो जाती है तो कोई सरचार्ज लगाना है तो काउंसिल डिसाइड करेगा। अब मैं आपको एक थोड़ा स्टोरी बताना चाहूँगा, मजा आएगा आपको।
जब कोविड आया था तो कोविड आया था और निर्मला दीदी ने ये प्रपोजल रखा था जीएसटी काउंसिल में कि जीएसटी पे कोविड सेस लगाया जाए, मतलब जीएसटी तो लगेगा ही, इन एडिशन टू दैट उसके ऊपर दो परसेंट का कोविड सेस लगाया जाए, क्योंकि कोविड में गवर्नमेंट के पास पैसा नहीं था, खर्चा हो रहा था, इकोनॉमिक कोलैप्स हो रही थी। तो वो सिचुएशन में जहाँ तक है यहाँ पे कोविड में रेवेन्यू कहाँ जनरेट करना, तो दो परसेंट का ओके यहाँ पे कोविड सेस लगाया जाए। पर ये ओके, यहाँ पे जीएसटी काउंसिल ने एक्सेप्ट नहीं किया, बहुत सारे स्टेट्स मेंबर ने एक्सेप्ट नहीं किया। न एक्सेप्ट करने का रीजन ये था कि पहले लोगों के बिजनेस नहीं हो रहे, दुकानें, शॉप, फैक्ट्रीज बंद पड़ी हुई है, उसमें से हम अगर एक्स्ट्रा बर्डन डाल दे तो लोग चिल्लाएंगे, इसलिए फिर कोविड सेस नहीं आया। पर हाँ, अगर कभी कोई स्पेशल एक्स्ट्रा टैक्स लगाना रहा, आज तो कोई एक्स्ट्रा टैक्स नहीं है जीएसटी पे, ओके, और कोई एक्स्ट्रा टैक्स लगाना रहा तो वो नेचुरल कैलेमिटी के केस में, डिसास्टर के केस में, तो जीएसटी काउंसिल ये डिसीजन ले सकता है। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे G clause, special provision with respect to state of Arunachal Pradesh, Assam, Jammu and Kashmir, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim, Tripura, Himachal Pradesh and Uttarakhand. इसको स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट भी कहा जाता है। वहां अगर जगह होगी तो लिख दो यहाँ पे साइड में special category of state, special category of state, okay, special category of state. अब ये स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट क्या रहता है? ओके, तो आपको बता दूं यहाँ पे कि आ, कुछ स्टेट्स के लिए, जैसे क्या हुआ था, जीएसटी काउंसिल में जो डिसीजन होता है वो सारे स्टेट्स को लागू होता है, ये कंपलसरी है। काउंसिल का एक बार रिजोल्यूशन पास हो गया, मेजोरिटी आ गई, तो सारे स्टेट्स को लागू होगा। तो अब ऐसे केस में कुछ स्टेट का कहना था कि नहीं यार, हमारे लिए हमारा हिली एरिया है या बैकवर्ड रीजन है, तो कुछ प्रोविजन सबको लागू होगी तो हमको थोड़ा अलग ढंग से लागू होना चाहिए। जैसे मैं आगे पढ़ा होगा थ्रेशोल्ड, थ्रेशोल्ड सबके लिए बीस लाख है, मतलब ओके, हर स्टेट गवर्नमेंट अपने स्टेट में बीस लाख का थ्रेशोल्ड रखेगी, बीस लाख तक बिजनेसमैन जीएसटी नहीं देगा, बीस लाख के एग्रीगेट टर्नओवर तक वो जीएसटी नहीं देगा। ओके, लेकिन इन स्टेट, ये जो एक कैटेगरी बनाई गई स्टेट्स की, यहाँ पे बीस लाख मतलब बड़ा बिजनेस है भाई। ओके, जैसे मिजोरम है, मेघालय हिली एरिया है, छोटे छोटे बिजनेसेस है वहाँ पे, बीस लाख तक अगर वो थ्रेशोल्ड दे दे, एग्जम्पशन दे दे, तो फिर स्टेट का तो कोई रेवेन्यू नहीं होगा, वहाँ बीस लाख बड़ा हो जाता है। तो फिर ऐसे स्टेट को स्पेशल कैटेगरी स्टेट होगा, तो फिर जीएसटी काउंसिल ये रिकमेंड कर सकता है कि भाई ये हम लिस्ट बना रहे हैं स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट की, और यहाँ पे बीस नहीं दस लाख का ही थ्रेशोल्ड रहेगा, कंपोजिशन स्कीम डेढ़ करोड़ की नहीं सेवेंटी फाइव लैक्स की रहेगी। तो जो स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट्स है, ओके, इनके लिए अलग प्रोविजन हो सकती है, इनको स्पेशल जीएसटी का बेनिफिट नहीं है, इनके लिए कुछ प्रोविजंस अलग से लागू हो सकती है। ये स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट की लिस्ट आपको लर्न करना पड़ेगा, आपको लर्न करना पड़ेगा, कभी-कभी डायरेक्ट आपसे एक्सपेक्ट करते हैं, इसलिए इसकी कोई मेमोरी टेक्निक बनाओ। ओके, जैसे यहाँ पे ओके ये अरुणाचल प्रदेश का ए ले लो, पीक आसाम का ए ले लो, जम्मू एंड कश्मीर का जे ले लो, और इससे कोई मेमोरी टेक्निक बनती है तो मेमोरी टेक्निक बना लो। पर इसका रिलेवेंस क्या है पूरे जीएसटी में? बस इतने रिलेवेंस है कि ये जो स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट है इनको अगर लगे तो कुछ प्रोविजंस अलग से लागू करनी पड़ सकती है। ओके, जो जनरल सारे स्टेट को नहीं रहेगी, इनको स्पेशल अलग से प्रोविजंस बनाए, बना के दी जाएगी बाय जीएसटी काउंसिल। और last, any other matter relating to goods and service tax as council may decide. कोई भी मैटर जीएसटी का जीएसटी काउंसिल डिसाइड कर सकता है। आई होप आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा, यस और नो। तो इस तरह से हमने देखा कि जीएसटी काउंसिल का रिकमेंडेशंस क्या-क्या होते हैं, क्या नहीं होते हैं। ओके, और ये बेसिक डिस्कशंस यहाँ हमने कंप्लीट किया। डन। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे आज का सेशन हम एंड करते हैं। कल का session is very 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 important, चाहे कुछ भी हो जाए मिस मत करना, क्योंकि जीएसटी का बेसिक फंडा मैं कल डिस्कस करने वाला हूँ। और नेक्स्ट मैं आपको ये बता दूँ कि, अ, यस, कल थोड़ा हम आईटीसी कंसेप्ट को टच करेंगे स्टार्टिंग में कि क्रेडिट मैकेनिज्म कैसा होता है, और फिर charge of GST and concept of supply, ये डिस्कशन शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों मिलता है टुमारो हमारे रेगुलर टाइम पे। Good bye to all of you.